So hey guys, Vinay this side. जैसे हम लोगों ने plinth to paramount Neetu Singh ma'am की जो बुक है उसका हमने सिनोनिम सारे कवर करे, वैसे मैं अब आपकी सीरीज मैंने स्टार्ट करी है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की। तो ये एक मैराथन होगी, अब पता नहीं ये दो घंटे की हो, तीन घंटे की हो, डेढ़ घंटे की हो, चार घंटे की हो, तो हम इसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सारे कंप्लीट करेंगे। Plinth To Paramount बुक मैंने इसलिए टारगेट करी है मेरे भाई क्योंकि ये आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपको पता है ये एक ऐसी बुक है जो बच्चे को करनी ही करनी है, ठीक है। जब मेरी इसकी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की मैराथन हो जाएगी, आपकी इडियम्स एंड फ्रेजेस की हो जाएगी, सिनोनिम्स की हो गई, एंटोनिम्स मैं करा दूंगा। जब मैं इसकी कंप्लीट वोकैब करा दूंगा उसके लिए, उसके बाद मैं आपकी ब्लैक बुक स्टार्ट करूंगा और मैं इस बुक की कंप्लीट ग्रामर की सात आठ घंटे की वीडियो भी बना के डाल दूंगा जिसमें सारे चैप्टर्स करवा दूंगा मैं आपको, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आइए देखिए। पहला हमारा आता है क्या, पहला हमारा आता है एबेटोयर। क्या मतलब होता है एबेटोयर का? एबेटोयर का मतलब होता है स्लॉटर, स्लॉटर हाउस, स्लॉटर जहां पे स्लॉट करा जाए जानवरों को, स्लॉटर हाउस मतलब कसाई खाना, S L A U G S T E R, slaughter house को बोलते हैं हम एबेटोर। ये एक वर्ड आपको और पता चल गया, इसका मतलब होता है कसाई खाना, place where animals are killed for food, ठीक है। जहाँ पे कसाई खाने में जानवरों को काट के एज अ फूड सप्लाई उनको करते हैं, ठीक है ना, जानवरों को एज अ फूड सर्व करते हैं। नेक्स्ट है एबेटर। एबेटर, एबेट मतलब क्या होता है? एबेट, एबेट मतलब होता है मठाधिकारी, मठाधीश, मतलब जो एक मोनेस्ट्री होती है, मोनेस्ट्री जहां पे सारे मॉन्क्स रहते हैं, ठीक है, जहां पे सारे एसेटिक रहते हैं लोग, सन्यासी लोग रहते हैं, तो उनका जो हेड होता है उसे हम बोलते हैं a man who is the head of a monastery और एन एबे, उसे हम बोलते हैं एबेट। जहां पे बहुत सारे मॉन्क्स रहते हैं, सन्यासी रहते हैं, उनका जो हेड होता है उनको हम एबेट कहते हैं। क्लियर है बात ये? आ जाइए। एब्रीविएशन। एब्रीविएशन का मतलब होता है यार शॉर्ट फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म में, a shortened form of a word और फ्रेज, संक्षेप में, ठीक है, ब्रीफ में किसी चीज को बताना, B R I E F, brief में। क्लियर है बात? नेक्स्ट आपका क्या, नेक्स्ट आपका आता है एब्डिगेशन। एब्डिगेशन का मतलब होता है यार कोई भी चीज को त्याग देना, सरेंडर कर देना। आपके पास कोई थ्रोन था, आप राजा थे, आपने अपने जो आपके अधिकार थे वो आपने त्याग दिए। एब्डिकेशन मतलब औपचारिक रूप से त्याग देना, टू फॉर्मली गिव अप, अपने राइट्स को आपने गिव अप कर दिया कि हाँ भाई अब मैं आगे अब ये नहीं करूंगा, ठीक है, अब मैं ये अपनी जो मेरे पद है मैं इसे त्यागता हूं, उसे कहते हैं हम एब्डिकेशन। क्लियर है बात? चलिए नेक्स्ट आ जाइए। क्या नेक्स्ट है? एब्लूशन। क्या मतलब होता है एब्लूशन का? एब्लूशन का मतलब होता है धार्मिक स्नान, ठीक है, ritual washing of the body. जैसे कि आप हरिद्वार जाते हैं, हम लोग सबने सुना होगा, हरिद्वार में जाके हम स्नान करते हैं तो हम बोलते हैं हमारे पाप धुल गए, that is ablution, ठीक है। तो आसान आसान है, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट आता है abstruse, A B S T R U S, abstruse मतलब होता है कोई भी चीज जो समझने में डिफिकल्ट हो, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड।
डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, कोई भी चीज जो इजीली समझ में नहीं आ रही, समझने में बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, उसे हम कहते हैं एब्स्ट्रस, समझने में मुश्किल, हार्ड टू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट आ जाइए एबेंडेंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लेंगे हम इसे। एबेंडेंस का क्या मतलब होता है? एबेंडेंस का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में होना, ज्यादा क्वांटिटी में होना, a quantity that is more than enough, जितना आपको चाहिए, जितना आपके लिए सफिशिएंट है उससे ज्यादा होना, ज्यादा क्वांटिटी में होना मतलब क्या होना है? एम्पल होना, A M P L E, ample मतलब ज्यादा क्वांटिटी में होना, ठीक है। एबेंडेंस का मतलब है प्रचुर मात्रा में होना। अब आप बोलो मेरे लिए इतनी चीज काफी है, बट हम आपको उससे ज्यादा दे रहे हैं, मतलब बहुत ज्यादा दे रहे हैं, मोर देन क्वांटिटी है, इसी को आप बोलेंगे एम्पल, इसी को आप बोलेंगे plentiful, P L E N T I F U L. देखो मेरे से पढ़ने का फायदा ये है कि मैं जैसे जैसे आपके एग्जाम में जो जो वर्ड पूछे गए हैं वही बता दूंगा। जैसे आपका एक पूछा गया copious, C O P I O U S, copious मतलब होता है बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत ज्यादा होना, इसे आप बोल सकते हो plethora, P L E T H O R A. ये आपके मेंस में आया था, जो भी आपका मेंस गया इंग्लिश का उसमें प्लेथोरा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए एसेंचुएट। एसेंचुएट का मतलब होता है किसी चीज को फोर्सफुली करना, जोर देना किसी चीज पे। एसेंचुएट करना मतलब फोर्स करना, जोर देना, ठीक है। गिव मोर फोर्स और इंपॉर्टेंस टू, किसी चीज पे जोर देना। एक होता है आपका एसेंचुएट, कंफ्यूज मत होना, और एक होता है आपका एटेंचुएट। स्पेलिंग देख लीजिए, इसमें है A double C E N T U A T E, इसमें है A double T E N U A T. इसका मतलब होता है रिड्यूस करना, कम करना, किसी चीज को कम करना, रिड्यूस करना। तो दोनों से कंफ्यूज मत होना, एक ही याद कर लो, ठीक है, फिर कंफ्यूजन नहीं होगी, कंफ्यूजिंग पेयर है। तो एसेंचुएट का मतलब है इस वाले का जोड़ देना, ठीक है, और एटेन्यूएट का मतलब है कम करना, किसी चीज को रिड्यूस करना। क्लियर है बात? ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को, ठीक है। आता है नेक्स्ट आपका आता है एकम्प्लाइस। क्या मतलब होता है एकम्प्लाइस का? एकम्प्लाइस का मतलब होता है सह अपराधी। जैसे कि किसी ने चोरी करी, ठीक है, तो चोरी करने से पहले रेखिक होती है ना जगह की, रेखिक करते हैं भाई, देखते हैं कौन कब आ रहा है। तो एक बंदा रेखिक कर रहा है और वो सारी इंफॉर्मेशन दे रहा है चोर को, अब वो जाके चोरी कर रहा है, ठीक है। तो भाई चोरी का हिस्सेदार तो वो बंदा भी हुआ ना। तो accomplice, helper in a wrong deed और क्राइम। इसी एकम्प्लाइस का एक नया वर्ड सीख लीजिए आप लोग, abettor, A B E double T O R, abettor, ठीक है, A B E double T O R. Abettor का मतलब भी होता है एकम्प्लाई, जो किसी चीज में, किसी गलत काम में आपका साथ दे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एक्रोनियम। एक्रोनियम का मतलब क्या होता है? Words formed from the initial letters of a name, ठीक है। देखो एक्रोनियम को आप क्या बोलोगे, जैसे मैं बोलूं अ।
जैसे कि हम बोले यहाँ पे ये देखो, जैसे हमने बोला एम बी बी एस, हम क्या कह रहे हैं एम बी बी एस, ठीक है। तो देखो इस वर्ड का कुछ और मतलब होगा, इसका कुछ और मतलब होगा, इसका कुछ और, इसका कुछ और, मतलब हर एक अक्षर का। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मैंने बोला बी बी ए, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। तो बैचलर का मैंने बी ले लिया, बिजनेस का भी बी ले लिया, एडमिनिस्ट्रेशन का भी ए ले लिया, तो बी बी ए बन गया। तो ऐसे वर्ड जिनके पहले पहले शब्दों को उठा के वर्ड बनाया जाए, word form the word form from the initial letters of a name is called acronym. Clear है मेरे भाई बात? बहुत ही मतलब आसान तरीके से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। आगे देखते हैं हम। नेक्स्ट आता है आपका एडेंडम का मतलब होता है कोई भी आप बुक बना रहे हो और लास्ट में उस बुक के पीछे जो चीजें आप ऐड कर देते हो, things added to be things to be added at the end of a book, जो आप बुक के बारे में जानकारी दे रहे हो तो लास्ट में कोई चीज ऐड कर देते हो उसे आप बोलते हैं, हम एडेंडम बोलते हैं, ठीक है मेरे भाई। एडवर्टाइजमेंट क्या मतलब होता है मेरे भाई एडवर्टाइजमेंट का? एडवर्टाइजमेंट का मतलब होता है विज्ञापन, ठीक है। जैसे आप देखते हो बहुत सारे विज्ञापन दिए जाते हैं, आप टीवी में भी चलते हैं, अखबारों में भी ऐड दी जाती है, ठीक है ना। आप पब्लिक नोटिस ऑफरिंग और आस्किंग फॉर गुड सर्विसेज etcetera. जैसे अभी हमारा VINAY KAKSHA चैनल है आप लोगों का, आप लोग फैमिली की तरह हो, ठीक है, तो आप फैमिली ही हो, तो जो हमारा चैनल है, तो अभी हमारा चैनल बहुत छोटा है, वन के है, बट हम यहाँ तक पहुंचे, हम अच्छी से अच्छी बच्चों को नॉलेज देंगे। फिर जब कभी चाहा हमें एक्सप्लोर करना हो तो हम क्या करेंगे, अपने इसकी एडवर्टाइजमेंट करेंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचे, मतलब एड। अब पब्लिक नोटिस ऑफरिंग और asking for goods and services, जैसे एक बिस्किट है तो वो एड देता है अपनी, ठीक है ना। एफोरेस्टेशन, एफोरेस्टेशन का मतलब क्या होता है? एफोरेस्टेशन का मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाना, और इसका अपोजिट क्या होगा मेरे भाई? इसका अपोजिट होगा deforestation. Deforestation, D E F O R E S T A T I O N, deforestation का मतलब होता है कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज, पेड़ों को हटाना। एफोरेस्टेशन का मतलब पेड़ लगाना, the act of forestation by planting many trees, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट आ जाइए एजेंडा। एजेंडा का मतलब क्या होता है? अब समझ लो मैंने आपको मीटिंग रखी, कोई मीटिंग रखी हमने, सारी सारे VINAY KAKSHA के मेंबर्स आ गए, तो वो बोलेंगे सर इस मीटिंग का एजेंडा क्या है, मतलब क्या है, मतलब इस मीटिंग का पर्पस क्या है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मीटिंग रखने से पहले उनको एक पेपर दे दूंगा, उसमें सारे पर्पस लिखा होगा, ठीक है ना। तो घोषणा पत्र बोल सकते हो उसको, वैसे items of business for consideration at a meeting, कि भाई इस इस चीज में ये ये पॉइंट कवर होंगे, ठीक है। एजेंडा क्या मतलब, एजेंडे का बेसिकली मतलब होता है मुद्दा क्या, पर्पस क्या। नेक्स्ट है ये एग्रेसर। एग्रेसर का मतलब होता है यार जो बहुत ज्यादा एग्रेसिव, वो बहुत जल्दी अटैक कर दे, ठीक है ना। तो आक्रमण करता, समवन हु अटैक्स फर्स्ट। इसी एग्रेसर को हम क्या बोलते हैं, इसी एग्रेसर को हम बोलते हैं बेलिकोस, जो बहुत ज्यादा झगड़ालू होती है, B E double L I C O S E, bellicose. और इसी को हम बोलते हैं जो बहुत जल्दी लड़ाई कर लेता है, लड़ाई झगड़े में ही रहता है, उसे हम बोलते हैं बेलीजेरेंट। क्या बोलते हैं, belligerent, B E double L I G E R E N T, belligerent. Clear है मेरे भाई बात? आ जाइए। एग्नोस्टिसिज्म का मतलब होता है क्या? एग्नोस्टिसिज्म का मतलब होता है जो ईश्वर के अस्तित्व पर शंका करे। देखो एक मैंने आपको बताया था, एक होता है थीस्ट।
ये कौन होता है? ये होता है आस्तिक, जो भगवान को मानता है, जो भगवान को मानता है वो होता है थीस्ट। इसी का ऊपर क्या होता है? जो भगवान को नहीं मानता, नास्तिक, इसे हम एथिस्ट बोलते हैं, वो होता है नास्तिक। अब एक भगवान को मानता है कि नहीं मानता, तो एक होता है एग्नोस्टिक, जो एग्नोस्टिसिज्म को फॉलो करता है, एग्नोस्टिज्म को फॉलो होता है। एग्नोस्टिक मतलब वो पर्सन जो जिस, जिसको डाउट है कि क्या भगवान है या नहीं है, ये नहीं कि वो मानता ही नहीं मानता, उसे डाउट है कि भगवान के एग्जिस्टेंस पर डाउट है, तो उस चीज को हम बोलते हैं एग्नोस्टिसिज्म। पर्सन होगा तो बोलेंगे एग्नोस्टिक। तो जो डाउट करे भगवान के एग्जिस्टेंस पे, एग्जिस्टेंस पे doubt, doubtful about the existence of God. Next आइए एलियन। एलियन मतलब जैसे हमारी कंट्री के जो लोग हैं, हमारे वर्ल्ड के संसार के लोग, अब दूसरी गैलेक्सी के जो लोग आएंगे वो हमारे लिए एलियन है। तो गैर नागरिक, one who belongs to different country, race और ग्रुप, तो वो आपका एलियन हो गया, ठीक है। एलिमनी, एलिमनी मतलब जैसे कि जब डाइवोर्स होता है, जब एक कपल है उनका डाइवोर्स होता है तो हस्बैंड को वाइफ को एक अमाउंट पे करना पड़ता है अलाउंस के रूप में, हर मंथ देना होता है या फिर छह महीनों में, तो वो उनके ऊपर होता है। तो allowance fixed after divorce to a wife, divorce के बाद जो वाइफ के लिए एक अलाउंस फिक्स होता है तो वो हस्बैंड द्वारा दिया जाता है, उसे हम एलिमनी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए एलिगरी। एलिगरी का मतलब होता है, आप ये देखो कि कोई स्टोरी है, ठीक है, उस स्टोरी में जो जो एक्ट्रेस वेक्ट्रेस इन्वॉल्व है, story in which ideas are symbolised as people, तो उन्होंने बहुत अच्छा कला का प्रदर्शन करा, तो उन लोगों को लोग उस आइडिया को लोग याद रखते हैं और उन लोगों को भी याद रखते हैं। जैसे थ्री इडियट्स हो गई, इतना बढ़िया प्रदर्शन था कि कैरेक्टर्स को याद रखा कि उसने वो चीज प्रेजेंट करी थी। तो story in which ideas are symbolised as people, उसे कहते हैं हम एलिगरी। एलिट्रेशन, एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है? एलिट्रेशन का मतलब होता है commencement of adjacent words with the same letter. मतलब देखो, जैसे मैं बोलूं अ बैबलिक बुक, क्या बोलूं, अ बैबलिक बुक, तो आप देखो मैंने बताया बुक के बारे में विशेषता बताई कि ये बैबलिक बुक है। पर इधर देखो बुक का भी बी यूज हो रहा है स्टार्टिंग में और बैबलिक का भी बी यूज हो रहा है। तो जब कमेंसमेंट हो, मतलब ऐसे वर्ड लिखे जाए, अनुप्रास basically commencement of adjacent word with the same letter, same letter उनके आगे वाले, और ऐसे लिखा जाए तो उसे हम एलिट्रेशन बोलते हैं। ये मैं आपको एक मतलब मेन बता रहा हूँ इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। एल्ट्रिस्ट, एल्ट्रिस्ट का मतलब होता है परोपकारी, जो दूस-, जो अपने बारे में नहीं सोचता हो वो दूसरों के बारे में सोचता हो। तो जब ये पर्सन अपने बारे में नहीं सोचता, जब मेरे भाई ये पर्सन अपने बारे में नहीं सोचता, तो मैं इस पर्सन को बोल सकता हूं कि ये पर्सन जो है, ये पर्सन आपका सेल्फ, जब अपने बारे में नहीं, सेल्फ मतलब खुद, जब अपने बारे में नहीं सोचता तो ये सेल्फलेस है। तो मतलब इसका ये तो काइंड हार्टेड है, तो इसको हम बोल सकते हैं बेनिवोलेंट है।
इसी का एक वर्ड होता है मेरे भाई, क्या इसी का एक वर्ड होता है, आप ये ध्यान रखते हैं, इसका वर्ड होता है सेमेरिटन, गुड सेमेरिटन, जो अपने बारे में नहीं दूसरों के बारे में सोचते हो, दूसरों की भलाई के बारे में सोचते हो। S A M A R I T A N, तीनों वर्ड एसएससी के एग्जाम पे आ चुके हैं। और एक वर्ड और लिख लीजिए, magnanimous, M A G N A N I M O U S. Magnanimous मतलब होता है काइंड हार्टेड पीपल, फिलैंथ्रोपिस्ट होते हैं ना, फिलैंथ्रोपिक जो दूसरों के बारे में सोचते हैं वो लोग, ठीक है। One who lives and works for the welfare of others. Next है एमेच्योर। एमेच्योर को हम बोलते हैं भाई क्या, नो सिखिया। अभी ये बच्चा है, इसे कुछ आता नहीं है, अभी ये मैच्योर नहीं है, अभी ये एमेच्योर है, गैर पेशेवर जो भी है, लैकिंग प्रोफेशनल स्किल और एक्सपर्टाइज। अभी ये एक्सपर्ट नहीं है, अभी ये लैक करता है, इसमें कमी बहुत है, अभी नो सिखिया है, ठीक है। एम्बेसडर, एम्बेसडर का मतलब होता है राजदूत, ठीक है। अब हमारे इंडिया का एम्बेसडर होता है, जैसे फॉरेन डिप्लोमेट होते हैं, तो हमारे इंडिया का एम्बेसडर होगा जो हमारी कंट्री को प्रेजेंट करेगा दूसरे देश में जाकर, तो उसे हम बोलेंगे वो एक डिप्लोमेट होता है, ठीक है। A diplomatic representative of one country in another, उसे हम एम्बेसडर कहते हैं, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट आइए एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बीडेक्स्ट्रस की स्पेलिंग याद रखना, एग्जाम में आती है, A M B I D E X T R O U S. Ambidextrous का मतलब होता है दोनों हाथों में निपुण हो। जो काम मैं अपने राइट हैंड से कर सकता हूं वही काम अगर मैं अपने लेफ्ट हैंड से कर सकता हूं, दोनों हाथों से मैं इक्वली स्किलफुल हूं, equally skillful with each hand, उससे हम बोल देंगे एम्बीडेक्स्ट्रस, ठीक है। देखो ये मैंने आपको वो बताया जो आप गूगल पे सर्च मारोगे जो उसका एक्चुअल मतलब है, बट कई टीचर्स, मैं सब टीचर अच्छा पढ़ाते हैं, बट कई टीचर्स, कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, वो सोचते हैं कि जो दोनों हाथों से लिख सकता है एक ही टाइम पर उसे एम्बीडेक्स्ट्रस कहते हैं। तो एक मुद्दा है, बट इसका मतलब देखो एग्जैक्ट ये दोनों हाथों से लिख सकते हैं उसे भी आप एम्बीडेक्स्ट्रस बोल सकते हो, मगर एम्बीडेक्स्ट्रस का एग्जैक्ट मीनिंग वो है कि जो मैं राइट हैंड से कर सकता हूँ अपनी सारी चीजें, मतलब राइट हैंड, राइट हैंड से मेरी मैं लिख सकता हूँ समझो, तो वैसे ही मैं अपने लेफ्ट हैंड से बिल्कुल अच्छे से लिख पाऊँ, तो उससे मैं कह सकता हूँ एम्बीडेक्स्ट्रस, ठीक है भाई। आ जाओ एम्बिगुअस, ठीक है। एम्बिगुअस मतलब क्या होता है? एम्बिगुअस का मतलब होता है कोई किसी एक वर्ड के, समझो किसी एक वर्ड के एक से ज्यादा मतलब है, तो आप लोग तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो आप ऐसे याद रख सकते हो, टू और मोर देन टू मीनिंग्स, और मोर देन टू मीनिंग्स, ठीक है। जैसे कि अस्पष्ट, जब किसी चीज के दो मतलब है तो वो चीज क्लियर तो होगी नहीं, तो अस्पष्ट होगी। दो अर्थों वाला, having more than one possible meaning. देखो एम्बिगुअस के दो मतलब है, एक तो मैंने आपको बता दिया, जैसे एक, एक वर्ड है वो कैप का, अब एक वर्ड के दो मतलब हो सकते हैं, ठीक है ना, तो उसे उन वर्डों को हम बोलेंगे एम्बिगुअस है। दूसरा इसका मतलब होता है कोई एक ऐसी चीज जो क्लियरली एक्सप्रेस नहीं है, clearly unexpressed, not clearly expressed.
तो उसे भी हम एम्बिगुअस कहते हैं, ठीक है। आगे आइए एमनेशिया। एमनेशिया मतलब जब आप भूल जाते हो, चीजों को भूलने लगो, ठीक है, कंप्लीट या तो आप भूल जाओ, आप मेमोरी भूल जाओ, एक तरीके की बीमारी है, या फिर आप धीरे धीरे भूलने लग जाओ, उसे हम कहते हैं amnesia. Partial total loss of memory is called amnesia. Next हमारा है एमनेस्टी। एमनेस्टी का मतलब होता है माफी। एमनेस्टी मतलब होता है माफी, जैसे कि कोई भी आपको क्षमा मिल जाए जब कोई किसी अपराध की, उसे हम बोलते हैं amnesty, general pardon of political offenders. Next है एम्फीबियन। एम्फीबियन का मतलब होता है ऐसे जानवर जो लैंड में भी रह सकते हैं और पानी में भी, उसे हम एम्फीबियन कहते हैं। Animals which live both on land and in water. Next है एम्फी थिएटर। एम्फी थिएटर का मतलब होता है अखाड़ा, ठीक है। बेसिकली क्या है, आप ये देखो रंगभूमि है, जैसे कि बोलते हैं ना कि समझ लो दो पहलवान लड़ रहे हैं, कंपटीशन चल रहा है, तो चारों तरफ से रणभूमि है जहां पे लोग बैठे हुए हैं और लोग देख रहे हैं उनका प्रदर्शन। तो a designated a designated section of seats in any part of a theatre. जैसे थिएटर है, समझ लो फिल्म ही चल रही है उनके लिए, तो जब दो बंदे लड़ रहे हैं, कंपटीशन हो रहा है, तो, तो उसे अखाड़ा रंगभूमि में रंगभूमि को हम एम्फी थिएटर कहते हैं, ठीक है। देखो ये ना रूट वर्ड है amphi, A M P H I, इस एम्फी का मतलब होता है बोथ। जैसे हमने पढ़ा एम्फीबियन तो बोथ मतलब जो बोथ लैंड में भी वाटर में भी। वैसे हमने एम्फी थिएटर तो एम्फी थिएटर भी अखाड़ा। जैसे हमने बोला एम्बीडेक्स्ट्रस तो एम्बी, एम्फी और एम्बी, ए एम बी आई, दोनों का मतलब बोथ होता है, रूट वर्ड है बेसिकली। एनाल्गेशिया, एनाल्गेशिया का मतलब जब आपको पेन होना बंद हो जाए, पेन दर्द होना आपको महसूस होना बंद हो जाए, the loss of ability to feel pain while still conscious. आप होश में हो बट कोई आपको मार रहा, आपको पेन ही नहीं हो रहा, ठीक है, दर्द की अनुभूति ना होना। नेक्स्ट है एनार्किस्ट। एनार्किस्ट वो पर्सन है जो कहता है कि कोई गवर्नमेंट है ही नहीं, मैं इस गवर्नमेंट को मानता ही नहीं हूं, अराजक, ठीक है, इस गवर्नमेंट की मैं कोई चीज नहीं मानूंगा। One who is wishes to destroy, सारी गवर्नमेंट हट जाए, to destroy established government laws and order. Anarchist, anarchy when there is no rule. अभी हम पढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट आ गया देखो यहाँ पर आगे एनार्की। एनार्की मतलब अराजकता, the absence of government in a country, जब कोई रूल ही नहीं है कंप्लीट, किसी का शासन नहीं है किसी गवर्नमेंट का कंट्री में। नेक्स्ट है आपका एनेक्डोट। बहुत आसान है, एनेक्डोट का मतलब होता है किस्सा, कोई छोटी सी स्टोरी, कोई किस्सा, कहते हैं ना कोई किस्सा सुनाओ भाई, short amusing story about some real person और इवेंट। एनिवर्सरी, शादी की एनिवर्सरी आती है, सालगिरह आती है, किसी भी चीज की एनिवर्सरी आ सकती है। अब समझ लो जब हमें कोई चैनल पूरा किए हुए एक साल हो जाए तो जब उसकी डेट आएगी तो वो एनिवर्सरी हो जाएगी। तो early return of the date of an event. Next आता है आपका एनुअल। एनुअल मतलब देखो जब वो एनिवर्सरी मतलब साल में आती है, ठीक है ना, तो एनुअल मतलब सालाना, that which happens once in a year, जो चीज साल में एक बार हो उसे हम एनुअल कहते हैं, सालाना। नेक्स्ट आता है हमारा एनोमली। क्या मतलब होता है एनोमली का? एनोमली का मतलब होता है कोई भी चीज यूजुअल नहीं है, जो रोज होती है वैसी नहीं है, अनयूजुअल है, अनयूजुअल असाधारण है, मतलब ये चीज नॉर्मल नहीं है, not normal. Basically इसका मतलब क्या होगा, not normal, कि भाई जो भी चीज नॉर्मल ना हो, not normal, उससे हम कहेंगे unusual. U N U S U A L, unusual असाधारण।
Deviation of departure from common rule और स्टैंडर्ड और व्हाट इज नॉर्मल, नॉर्मल नहीं है जो चीज, ठीक है, उससे डिपार्चर, ठीक है ना। नेक्स्ट है एनोनिमस। एनोनिमस का मतलब होता है गुमनाम। जैसे लेटर लिखता है कोई, लड़कियों को लेटर लिख देता है और कोई नीचे नाम नहीं लिखता, तो वो गुमनाम होते हैं। वैसे कुछ बुक्स लिखी जाती है बट उनका कोई ऑथर पता नहीं होता लोगों को, तो वो होती है anonymous. A book और a work of art whose author is not known, जिसका ऑथर का कुछ पता ना। नेक्स्ट आ जाइए एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट का मतलब क्या होता है मेरे भाई? एंटागोनिस्ट का मतलब होता है विरोधी, जो किसी चीज को अपोज करे, जो जो चीज किसी चीज के विरोध जाए उसे हम कहते हैं एंटागोनिस्ट। एंटा ले लो, एंटा मतलब क्या है? अपोजिट। एंटा, ये तो मेरा एंटी है, ये तो मेरा दुश्मन है, विरोधी, one that opposes other. Next है एंटीडोट। एंटीडोट का मतलब जैसे जहर फैल गया बॉडी में तो कहते हैं ना इस जहर है, इस पर्टिकुलर जहर का कोई एंटीडोट होगा, ठीक है, जहर नाशक होगा, तो उसे हम बोलते हैं medicine to cure the effect of poison is called antidote, ठीक है मेरा भाई। 39 हमने कर लिया, हम 40 अब होने वाले हैं हमारे। एफेशिया का मतलब होता है जब आप समझने की, अपनी किसी स्पीच को समझने की अपनी जो आपकी एबिलिटी है वो आप भूल जाओ, तो loss of ability to understand speech, ठीक है, किसी को समझने की, वाचा का जो बातें हो रही है उसको समझने की जो एबिलिटी है वो आप भूल गए, उससे क्या कहेंगे हम? उससे कहेंगे एफेशिया। क्या नेक्स्ट आते हैं हम एपोस्टेट। एपोस्टेट का मतलब होता है भाई आज मैं इस रिलीजन का हूँ, हिंदू का, कल का मैं मुस्लिम का हो जाऊं या मैं क्रिश्चियन का हो जाऊं, मतलब अपना रिलीजन को त्याग कर दूसरे रिलीजन को ले लूं, उसे हम बोलते हैं एपोस्टेट, धर्म त्यागी, one who abandons his religious faith. Aquatic, aqua मतलब वाटर, एक्वेटिक जो पानी में रहते हैं, जलीय, तो animals which live in water, ठीक है भाई। आर्बिट्रेटर, आर्बिट्रेटर एग्जाम में आया था, स्टार मार्क कर लेना, जो क्या करता है बीच का कॉम्प्रोमाइजर बोल लो, जो कॉम्प्रोमाइज करा देता है। इस पार्टी और इस पार्टी के बीच में लड़ाई है तो एक बंदा आ गया, वो कह रहा है रुको रुको मैं मैटर को ठीक करता हूँ, तो वो कॉम्प्रोमाइजर है, आर्बिट्रेटर है, आर्बिटर है, someone chosen to जज and decide a disputed issue. Next है एरिस्टोक्रेसी। क्रेसी का रूट वर्ड है, किस चीज का रूट वर्ड है? गवर्नमेंट का। और एरिस्टो मतलब थोड़े रिच पीपल, मतलब जो जिन लोगों का कंट्री में नाम हो ऐसे लोग। तो a government by the nobles, थोड़े अमीर लोगों द्वारा है जिनका दबदबा है उनके द्वारा, सुपीरियर लोगों के द्वारा, कुलीन तंत्र द्वारा, तो उस कुलीन तंत्र को हम बोलते हैं aristocracy, a government by the nobles. Armistice, armistice का मतलब होता है कोई इस एक एग्रीमेंट आपने साइन कर दिया जिससे जो दोनों, जैसे एक कंट्री है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में समझ लो कोई युद्ध हो रहा है और कोई कंट्री बीच में आके एक साइन करा दे एग्रीमेंट, जिससे कहते हैं सीज फायर है। ये क्या है भाई? सीज फायर है, अब कोई लड़ाई वड़ाई नहीं होगी, स्टॉप हो गया अब सब कुछ। तो cessation of warfare before a treaty is signed. ये एसेटिक, एसेटिक का मतलब होता है मॉन्क, मतलब संन्यासी, ठीक है, जिसने अपनी जो जिसने अपनी जिंदगी से संन्यास ले लिया हो और जिंदगी के बाकी प्लेजर से, one who practices self denial as a spiritual discipline, संन्यासी, एसेटिक, मॉन्क कहेंगे, और उसे हम कहेंगे hermit, H E R M I T hermit. Assassination, assassination मतलब क्या होता है? एसेसिन कर देना। एसेसिनेशन मतलब होता है कि पॉलिटिकल रीजंस की वजह से लोगों की हत्या कर देना, राजनीतिक कारण से किसी की हत्या करना है, एसेसिनेशन कर दिया। जैसा बोलते नहीं कि वो फलाना फलाना लीडर था भाई, उसकी हत्या हो गई पॉलिटिकल रीजंस की वजह से उसकी मृत्यु हुई, क्योंकि वो बहुत चर्चा में था तो उन्होंने दुश्मनी करी, राइवलरी की वजह से उनकी डेथ हो गई, ठीक है। तो राजनीतिक कारण से हत्या, किलिंग और murder for political reasons. Next आपका क्या, नेक्स्ट आता है एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी देखो, एस्ट्रोलॉजी का मतलब होता है ज्योतिष शास्त्र। जैसे कि आ, हम देखते हैं कि भाई हम बोलते हैं आज तो राहु केतु इधर है, आज चंद्रमा की दशा ये, तो science of the influence of stars की, इन्फ्लुएंस ऑफ स्टार्स किस पर, ह्यूमन अफेयर्स पर, मतलब ज्योतिष शास्त्र। जैसे हम जाते हैं, हम पढ़ाई अच्छे से नहीं कर पा रहे तो हम क्या करेंगे, पंडित के पास जाएगा, फिर वो बताएगा आपका राहु केतु ऐसे चल रहा है, तो वो ज्योतिष शास्त्र, ठीक है। नेक्स्ट आता है एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी मतलब होता है खगोल विज्ञान, science of the universe with sun, moon, stars, planets, जिसे कहेंगे खगोल विज्ञान। बेसिकली साइंस, जितने भी आप साइंस पढ़ते हो related to sun, moon, stars, planet, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका एथीस्ट। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि भाई थीस्ट बोलते हैं आस्तिक को, और जिस वर्ड के पीछे ए लग जाए, जिस वर्ड के आगे ए लग जाए, ध्यान रखना, जिस वर्ड के आगे I R लग जाए, जिस वर्ड के आगे I am हो जाए, तो वो अपोजिट मीनिंग देते हैं। जैसे थीस्ट है तो थीस्ट के आगे ए लग गया तो एथीस्ट मतलब अपोजिट, तो थीस्ट हो गया आस्तिक, ठीक है, तो एथीस्ट क्या हो जाएगा, एथीस्ट हो जाएगा नास्तिक। तो वैसे थीस्ट का मतलब आस्तिक था, इसमें ए लग गया मतलब अपोजिट, तो ये हो गया नास्तिक। A person who does not believe in the existence of God, तो ये नास्तिक हो गया, ठीक है। ऑडियंस, ऑडियंस भाई कोई कहीं पर क्या हो रहा है, मैं आप लोगों को, मैं आप, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो आप मेरी ऑडियंस हो, an assembly of listeners. Autobiography, यार देखो आत्मजीवनी मतलब मेरी बायोग्राफी, मेरी लाइफ के बारे में जब मैं ही लिखूं उसे कहेंगे ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। तो आपका क्या हो गया autobiography, the life story of a man written by himself. अगर खाली बायोग्राफी बोलता तो मेरी जो कहानी है, मेरी जीवनी किसी के और के द्वारा लिखी गई, अगर ऑटोबायोग्राफी बोलूं तो मेरे द्वारा लिखी गई। नेक्स्ट आते हैं autocracy. Cracy is for government, cracy का होता है गवर्नमेंट, ठीक है। ऑटो का मतलब होता है एक, तो गवर्नमेंट एक तंत्र, a government by one person. Cracy एक रूट वर्ड है, जैसे कि डेमोक्रेसी, तो सारे गवर्नमेंट को जाते हैं, ठीक है। अवेरिशियस, अवेरिशियस मतलब होता है लालची, ठीक है, one who is very greedy, बहुत ज्यादा जो लालची हो, ग्रीडी मतलब लालची। बैचलरहुड, यार बैचलर आज ना, अरे यार तुम ना मेरे उधर आना तो भाई मेरा तुम क्या है, बैचलर पार्टी है, मतलब शादी से पहले जो बैचलर पार्टी होता है, the state of being unmarried of a man. तो बैचलर पार्टी तो वो हो गई शादी से पहले की पार्टी, जब हम बैचलर है, जब हमारी शादी नहीं हुई। तो बैचलरहुड का मतलब होता है कुंवारापन, जो अभी हमारी एज चल रही है बिफोर मैरिज, ठीक है ना।
बैंकरप्ट और इंसॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, जैसे किसी ने कोई उधार लिया, ठीक है, और वो अपना उधार वापस नहीं दे पा रहा, वो बैंकरप्ट हो चुका है, उसका दिवालिया हो चुका है, तो इंसॉल्वेंट का मतलब ही वही है, बैंकरप्ट का मतलब ही वही है, मतलब दिवालिया, person unable to pay his debts. देखो इसे डेब्ट्स नहीं बोलते, बी साइलेंट होता है, डेट्स बोलते हैं, ठीक है ना। बे, बे का मतलब होता है खाड़ी, a part of the sea lake enclosed by a wide curve of the shore, जो उनका साइड का किनारा हो, खाड़ी हो, तो उसे क्या बोलेंगे हम, बे बोलते हैं, ठीक है ना, लेक और सी के, uh, समुद्र वगैरह के। नेक्स्ट आता है आपका क्या, बीच, वही समुद्र तट, जैसे बीच में घूमने चलो, a stretch of sand stones along the edge of the sea lake, जहाँ के आप घूम घूम सकते हो, बीच हो गया वो, जहाँ के आप अच्छा नज़ारा ले सकते हो। बेलिकोज मैंने ऑलरेडी कराया था, बेलिकोज का मतलब होता है बहुत ज्यादा लड़ाकू, बहुत ज्यादा झगड़ालू जो हो, बेसिकली इसे आप क्वारलसम भी बोल सकते हो, जो बहुत ज्यादा झगड़ालू होता है, person who is fond of fighting. Next है बेलीजरेंट। बेलीजरेंट का मतलब वही है जो झगड़ालू हो, जो हमेशा लड़ता रहे, जो हमेशा लड़ाई में ही रहे, engaged in fight, engaged in war, तो उसे कहते हैं बेलीजरेंट। नेक्स्ट है बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब होता है क्या, जो भाई लोगों की मदद करता है। जैसे मैंने आपको वर्ड बताया था एल्ट्रिस्टिक, अभी वर्ड कराया था, देख लेना, अभी पीछे जाके देखना, हमने वर्ड करा था altruistic, A L T R U I S T I C, altruistic का मतलब होता है जो लोगों की भलाई करे, मैंने करवाया अभी आपको वर्ड, ठीक है। तो इसी का एक और वर्ड लिख लो, मैंने गुड समैरिटन भी बताया था आप लोगों को, ठीक है, सेल्फलेस बताया था, जेनरस, इसे हम कहेंगे ये बंदा जेनरस है, मतलब मैंने आपको मैग्न एनिमस भी बताया था, मैग्न एनिमस, मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ मेरे भाई, ठीक है, मैग्न एनिमस। एक वर्ड और लिख लो, इसे आप बोलोगे फिलंथ्रोपिक है, ये ये मानव जाति के बारे में सोचता है, तो ये क्या हुआ, ये हो गया आपका philanthropic, P H I L A N T H R O P I C, philanthropic. Bibliophile, देखो फाइल एक रूट वर्ड होता है, ध्यान रखना, कुछ लोग फाइल कहते हैं, कुछ लोग फीलिया कहते हैं, तो मैं दोनों ही बोलता हूँ, फीलिया या फाइल, इसका मतलब होता है प्यार, लव। और कहीं पे दिख जाए आपको फीलिया और फाइल मतलब लव, और कहीं पे दिख जाए आपको फोबिया तो इसका मतलब होता है फियर, डर। फीलिया और फाइल दिख जाए तो वो तो हो गया लव, और आपको फोबिया दिख जाए, फियर दिख जाए तो फोबिया का मतलब होता है डर। तो आप खुद देखो, बिब्लियो, बिब्लियो का मतलब होता है बिब्लियोस फॉर बुक्स, किताबें, ठीक है। तो फीलिया हो गया, फाइल हो गया आपका लव, तो जो लव करता हो किससे, किताबों से, पुस्तक प्रेमी कहेंगे, one who loves collects, one who loves and collects books. देखो बिब्लियो एक रूट वर्ड है बुक्स का, और फीलिया एक रूट वर्ड है लव का, तो ऐसे याद रखना, ठीक है। क्या नेक्स्ट है हमारा बिनाइल। बिनाइल का मतलब क्या होता है, बिनाइल का मतलब होता है जो चीज दो साल में एक बार हो, बिनाइल, बिनाइल मतलब दो, तो दो साल में, जैसे एनुअल का मतलब था कि सालाना, साल में एक बार, वैसे बिनाइल का मतलब दो साल में एक बार, that which happens once in two years. Bi का मतलब क्या होगा, बाय, देखो मैं आपको रूट वर्ड्स बता देता हूँ। गैमी, गैमी कहीं पे लिखा हो तो इस गैमी रूट वर्ड का मतलब होता है मैरिज।
कहीं पर मोनो लिखा हो, मोनो, तो मोनो का मतलब होगा सिंगल, ठीक है मेरे भाई। बाय लिखा होगा, बाय, तो बाय का मतलब होता है दो। पहले रूट वर्ड लिख लो ना, फिर बताता हूँ। मैंने अभी आपको बताया बिब्लियो लिखा हो तो बिब्लियो का क्या मतलब है, बिब्लियो का मतलब है बुक्स। फोबिया का क्या मतलब है, फोबिया का मतलब है मेरे भाई फियर। और फीलिया का भी बताया था, फीलिया का मतलब है लव, ठीक है। तो ये यहाँ तक आपको ये सारा समझ में आया रूट वर्ड्स। अब देखो आगे क्या बता रहा हूं मैं आप लोगों को कि देखो गैमी का अभी मैंने बताया, गैमी ये लिखा हुआ, गैमी का मतलब है मैरिज, तो ये हो गया मैरिज। बाय का मतलब होता है दो, तो दो मैरिज प्रथा, ठीक है, कि भाई एक ऐसी वाइफ जिसने दो शादियां कर रखी हो तो उसके दो हस्बैंड हो, या एक ऐसा हस्बैंड जिसकी दो वाइफ हो, the custom of having two wives और टू हस्बैंड्स, ठीक है, दो मैरिज प्रथा मतलब जिसकी दो शादी हो रखी हो उसे बोलेंगे बायगैमी, ठीक है ना। बायगॉट, बायगॉट नेक्स्ट है। बायगॉट का मतलब होता है कट्टर, यार ये तो हमारी सुनेगा नहीं, बिल्कुल कट्टर दिमाग का, one who is filled with narrow and prejudiced and prejudiced opinion, ये तो अपना ही दिमाग से रहेगा, ये हमारी बात नहीं सुनेगा, बिल्कुल कट्टर है, ठीक है। बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल का मतलब होता है जिस जो बंदा दो भाषा बोल सकता है, one who can speak two languages, उसे हम कहते हैं बाइलिंगुअल, ठीक है। बायोग्राफी, बायोग्राफी मतलब जीवनी, मैंने अभी ये बताया था ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी मतलब वो जीवनी मेरी लाइफ के बारे में मैंने ही खुद लिखूं तो वो है ऑटोबायोग्राफी। मैं अगर खाली बायोग्राफी मतलब मेरी लाइफ के बारे में कोई और लिखे, the life history of a man written by someone else, किसी और के द्वारा लिखी गई जीवनी, ठीक है। बाइप्ड मतलब होता है दो पैर वाले, दो पैर वाले एनिमल is called biped, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा ब्लेस्फेमी। ब्लेस्फेमी का मतलब क्या होता है, B L A S P H E M E, कि भगवान के खिलाफ कुछ गलत बोलना, उनकी पवित्रता को भंग करना, कुछ गलत चीजें बोलना, तो ईश्वर के खिलाफ बोलना, स्पीकिंग इररेलेवेंट अबाउट गॉड और सेक्रेड थिंग्स, पवित्र चीजों के बारे में कुछ उल्टा बोलना, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए ब्लिस। ब्लिस का क्या मतलब होता है मेरे भाई, ब्लिस का, ब्लिस का मतलब होता है एक ऐसी स्टेट जिसमें आप बहुत ज्यादा क्या हो, खुश हो, हैप्पी हो, चरम सुख वाली स्टेज, ठीक है। तो ब्लिस को आप क्या बोल सकते हो, ब्लिस को एक नया वर्ड सीख लो, euphoria, E U P H O R I A, euphoria, क्या बोलेंगे, यूफोरिया। और आप इसे बोल सकते हो ecstasy, E C S T A S Y, ecstasy. इसका मतलब ये होता है कि ऐसी स्टेट जिसमें आप बहुत ज्यादा क्या हो, चीयरफुल हो, बहुत ज्यादा आप लोग खुश हो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए बोहेमिया। बोहेमियन मतलब, बोहेमियन मतलब होता है यार, बोहेमिया मतलब wanderer, wanderer, W A N D E R E R, जो नॉर्मल लाइफ नहीं जीता, बस वो इधर से उधर वो क्या करते रहते हैं, भ्रम करते रहते हैं, घूमते रहते हैं, ठीक है, भ्रमण करते रहते हैं। इससे आप बोल सकते हो vagabond, V A G A B O N D, vagabond, ठीक है। ये दोनों एग्जाम एसएससी के एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, डी ट्रिपल एस में भी आते रहते हैं। One who does not follow the usual norms of social life is called vagabond और वेंटरर, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाइए बुक वॉर्म और बिब्लियोफिली। क्या मतलब होता है बिब्लियोफिली? ये देखो, फिलिया मतलब लव, बिब्लियो मतलब किताब, जो किताबों से प्यार करता हो, ठीक है, ये तो ये हो गया। बुक वॉर्म, बुक मतलब किताब, वॉर्म मतलब कीड़ा, तो किताबी कीड़ा जो किताबों में पढ़ता रहता है, one who is interested in reading books and nothing else, सिर्फ किताबें ही पढ़ता है और कुछ नहीं करता। ये बूरिश, यार बूरिश का मतलब होता है गवार लोग, गवार लोग मतलब अनसिविलाइज्ड लोग। कैसे लोग? अनसिविलाइज्ड लोग, बिल्कुल गवार लोग। A person who is rough and ill mannered, बिल्कुल गवार लोगों को बोला जाता है बूरिश, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए बॉटनी। बॉटनी का मतलब क्या होता है? बॉटनी का मतलब होता है study of vegetable life, study of plants, study of vegetable life is called botany, वनस्पति विज्ञान, the science of vegetable life. Brittle, brittle मतलब होता है कोई ऐसी चीज जो बहुत जब नाजुक हो, टूट जाए, इजीली टूट जाए, जिसे आप बोल सकते हो वल्नरेबल है, नाजुक है, बहुत इजीली टूट जाएगी। V U L N E R A B L E, इधर लिख देता हूं आप लोगों के लिए, V U L N E R A B L E, vulnerable मतलब बिल्कुल नाजुक चीज, a thing which can be easily broken. Next आ जाइए ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरो फिर बताया मैंने, क्रेसी is for government, ठीक है, और ब्यूरो ऑफ मतलब ऑफिशियल, जो तो एक, एक ऐसी गवर्नमेंट जो किसके द्वारा चलाई जाइए, ब्यूरो मतलब ब्यूरोक्रेट्स द्वारा, मतलब ऑफिशियल्स, मतलब जैसे आईएएस आईपीएस, ये जो हम लोग जो आप लोग बनने जा रहे हैं गवर्नमेंट जॉब वाले, नौकरशाही, गवर्नमेंट बाय the officials, ठीक है। Cracy is the root word for government, लिख लेना। कैबरेट, कैबरेट मतलब क्या होता है यार? कैबरेट मतलब होता है जो, जैसे आपने देखा होगा लड़कियां होती हैं, मतलब फीमेल्स होते हैं जो कैबरेट डांस करती हैं, series of cabaret dancer acts as a night club, night club में जो लोग डांस करते हैं उसे हम कैबरेट बोलते हैं, ठीक है। कैबी, कहीं पे आपको लिखा मिल जाए कैबी या कैब ड्राइवर, तो कैबी का मतलब ये होता है कैब ड्राइवर, जो आपकी कैब जैसे ओला ओला चलाते हैं, तो टैक्सी ड्राइव करते हैं, the driver of a taxi cab, ठीक है ना। कैकोफोनी, क्या देखो फोनी का मतलब होता है साउंड, फोनी का मतलब होता है साउंड। अब दो रूट वर्ड समझा रहा हूं, समझ लीजिए। एक होता है आपका कैली, C A double L I, कैली का मतलब होता है ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल सुंदर, ठीक है। और एक होता है कैको, कैको का मतलब होता है सी ए सी ओ, कैको का मतलब होता है अगली, बहुत ही बेकार, बहुत ही घटिया, या फिर हार्श, जो चुभे, जो बिल्कुल बेकार हो, ठीक है। अब आप सुनो, फोनी का मतलब भी मैंने रूट वर्ड बताया साउंड, तो एक ऐसी साउंड जो कैली साउंड है, कैली साउंड मतलब बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुरीली साउंड है, नहीं भाई नहीं नहीं। कैको मतलब होता है अगली, बहुत ही हार्श, बहुत ही अजीब, जो चुभते, तो कैकोफोनी मतलब हार्श साउंड। जैसे मैं आपको एक वर्ड बोलूं, देखो इधर देखो, मैंने आपको बोला कैलीग्राफी, तो कैलीग्राफी, ग्राफी एक हैंडराइटिंग को बोलते हैं, कैली मतलब ब्यूटीफुल, तो इसका मतलब होगा आर्ट ऑफ ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग। वही मैं बोलता कैकोग्राफी, तो मतलब आर्ट ऑफ बैड हैंडराइटिंग, ठीक है भाई। कैजोल, कैजोल देखो कैजोल को आप पढ़ो काजल, काजल लगा के किया उसने क्या, फ्लैटर, मतलब काजल लगाकर उसने करी चापलूसी। जैसे कि भाई हमारी मैनेजर है, समझ लो ऊपर मैनेजर है, तो मैं उन मैनेजर को बोला अरे मैडम आप तो बहुत अच्छे लग रहे हो, क्या काजल लगा आपने मैम, बड़ा मस्त। तो वो मैडम का क्या होगा, मैं उस मैडम की चापलूसी कर रहा हूँ। तो कैजोल, काजल लगाकर करा चापलूसी, तो खुशामद। जैसे बोलो काजोल को, काजोल की करी, काजोल एक्ट्रेस है ना, काजल की करी चापलूसी, तो परसुएड बाय फ्लैटरी। फ्लैटरी का मतलब होता है चापलूसी करना, जिससे आप साइकोफेंसी भी बोल सकते हो, P H A N C Y, S Y C O P H A N C Y, ठीक है। फ्लैटरिंग करना, साइकोफेंसी करना मतलब कि क्या करना, चापलूसी करना, बूट लिकिंग करना, boot lick, B double O T L I C K, boot lick करना। नेक्स्ट है कैलीग्राफी। मैंने अभी आपको बताया था ग्राफी का मतलब है हैंड राइटिंग, और कैली एक रूट वर्ड होता है मतलब ब्यूटीफुल, तो art of beautiful hand writing. Cannibal वो लोग होते हैं जो इंसानों का क्या खाते हैं, ह्यूमन फ्लेश खाते हैं, इंसानों का मांस खाते हैं, खून पीते हैं। तो the man who can eat human flesh is called cannibal. फिर कैनिबल क्या होते हैं, वही ह्यूमन जो फ्लेश खाते हैं उसी को हम बोलते हैं one who eats human flesh. Capsize, capsize का मतलब होता है पानी में जैसे नो नाव चल रही है, बोट चल रही है, पानी में पलट गई तो ओवरटर्न इन वाटर हो गई, पलटना, capsize, overturn in water. Next है कार्नेज। कार्नेज का मतलब होता है बहुत सारे लोगों की एक साथ क्या हो गई, मृत्यु हो गई, कार्नेज हो गया मतलब मैसेकर हो गया, M A double S A C R E, massacre का मतलब होता है बहुत सारे लोग जब इकट्ठे मर जाए, M A double S A C R E, massacre, ठीक है। नेक्स्ट आइए कार्निवल। तो कहते हैं ना अरे आज तो हमारे स्कूल में कार्निवल है, फंक्शन लगा हुआ है, तो बहुत सारे लोग आएंगे, मेला टाइप लगा है, तो मनोरंजन मेला, public merry making, making and feasting, जहाँ पे भोजन वोजन भी हो एक फेस्ट टाइप का, और मैरी का मतलब होता है यहाँ पे खुशी, जहाँ पब्लिक खुश हो, पब्लिक आए, सब लोग आए, ठीक है ना। कार्टोग्राफर क्या मतलब होता है मेरा भाई कार्टोग्राफर का? देखो कार्टोग्राफर का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो मैप्स बनाता है, जो चार्ट बनाता हो, a person who draws maps and chart. देखो कार्टो जो है ना, कार्टो, ये कार्टो रूट वर्ड है मैप का, ध्यान रखना, ठीक है। जैसे आप देख लो कार्टोग्राफी, फिर कार्टो का मतलब क्या हो गया, मैप, तो कार्टोग्राफी मतलब art of making map, art of map making, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए कैटलॉग। कैटलॉग का मतलब क्या होता है भाई, आप आए, आप लाइब्रेरी में आए या कहीं पे भी आए आप, तो आपको एक वो दे दी, एक कैटलॉग ब्राउजर टाइप दे दिया जिसमें सारी लिस्ट ऑफ बुक्स गिवन है, तो उसे हम कहते हैं कैटलॉग, जो कि लाइब्रेरी में होता है catalogue, list of books and other articles, ठीक है। सेलिबेट, सेलिबेट का मतलब होता है जिस one who has never done sex, जो बंदा क्या हो, ब्रह्म, बाल ब्रह्मचारी से कहते हैं, ब्रह्मचारी है बेसिकली। सेलिबेट मतलब ब्रह्मचारी, one who has taken a vow not to have, not to have sex, ठीक है।
सिमेट्री, सिमेट्री का मतलब होता है मेरे भाई कब्रिस्तान, जहां पे लोगों को दफना दिया जाता है। प्लेस, लोगों को नहीं, मतलब जो आपकी डेड बॉडीज है, डेड बॉडीज को हम बोलते हैं corpse, C O R P S E, corpse बोलते हैं डेड बॉडीज को। The place for corpses to be buried, जहां पे डेड बॉडीज को हम दफना देते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका सेंटिनरी। क्या होता है सेंटिनरी? सेंटिनरी का मतलब क्या होता है भाई? सेंटिनरी का मतलब होता है, देखो सेंट मतलब हंड्रेड, सेंट मतलब हंड्रेड, तो जब आपकी हंड्रेडवीं हंड्रेड एनिवर्सरी होती है उसे हम बोलते हैं सेंटिनरी, ठीक है। नेक्स्ट आइए क्रोनोलॉजिकल। क्रोनोलॉजिक का मतलब होता है एक के बाद एक, बिल्कुल अच्छे सीक्वेंस में, एप्पल पाई ऑर्डर में लगा दे, बिल्कुल एक अच्छे सीक्वेंस में लगा दे, एप्पल पाई ऑर्डर में लगा देना, ठीक है। समय के क्रम अनुसार, according to the sequence of time, time के अनुसार लगा दो कि पहले ये हुआ फिर ये हुआ ये हुआ, तो एप्पल पाई ऑर्डर मतलब एक लाइन में लगा हुआ है, ठीक है ना, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। नेक्स्ट है सरकम लोकेशन, मेरा बहुत अच्छा फेवरेट वर्ड है। सरकम को याद रखेंगे आप सर्कल, तो सर्कल की तरह घुमा फिरा के बातें कर रहा है, मतलब गोल गोल बातें करना, घुमा फिरा कर बात करना। ये जो वर्ड है ना लोक्यू, देखो एल ओ सी यू, तो यहाँ पे बता देता हूँ आपको एक एल ओ क्यू कहीं पे लिखा हो या एल ओ सी यू लिखा हो या L O Q U A लोकुआ लिखा हो। लोकुआ का मतलब होता है बोलना, स्पीच। जैसे लोकेशियस का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा बोलता हो, तो सर्कल की तरह जो बोलता हो, घुमा फिरा के बात करना, is a round about way of expression is called circumlocution, ठीक है मेरा भाई। नेक्स्ट है clock room. Call clock room का मतलब क्या होता है, जब आप रेलवे स्टेशन जाते हो, थोड़ी देर आप रुक जाते हो, तो वहां पे एक क्लॉक रूम बने होते हैं जहां पे आप अपना सामान रख सकते हो, ठीक है। माल गोदाम, the place for luggage at a railway station. या फिर एक क्लॉक रूम वो भी होते हैं रेलवे स्टेशन में बड़े बड़े, जहां पे अपनी बाइक वाइक भेज सकते हो, बड़े बड़े ब्रीफकेस भेज सकते हो, आपको रेलवे स्टेशन पे मिल जाती है। The place for luggage at a railway station. Coerce, coerce, coerce का मतलब होता है यार फोर्सफुली, फोर्सफुली कोई काम करना, दबाव में, फोर्स फोर्स में काम कराना, मजबूर करना, compel to course a force of action, compel to a course of action is called coerce. Next है cognate, C O G N A T. Cognate का मतलब क्या होता है? कॉग्नेट का मतलब होता है एक ही जगह का सोर्स, मतलब एक ही सेम ओरिजिन से उत्पन्न होना, सेम ओरिजिन मतलब जहां से शुरुआत है, अगर दो पर्सन है तो एक ही उत्पत्ति के, दोनों जो, जो, दोनों पर्सन की शुरुआत एक ही सोर्स से है, या कोई भी चीज आप बोल सकते हो, हैविंग द सेम सोर्स और ओरिजिन, कॉग्नेट उसे कहते हैं, ठीक है मेरे भाई। कलीग मतलब जो साथ में हमारे काम करते हैं, ठीक है। अगर मैं जैसे इंस्टीट्यूट में जाके ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ, एक इंस्टीट्यूट में पढ़ाता हूँ मैं यहाँ पर तीन दिन पढ़ाता हूँ और बाकी अपने यूट्यूब पर करता हूँ मैं, ठीक है ना। तो जब मैं वहां पे पढ़ाता हूँ तो जो मेरे बाकी साथ के टीचर्स है वो क्या है, person working in the same department, सहकर्मी। नेक्स्ट है कॉल्यूजन। कॉल्यूजन का मतलब होता है भाई एक ऐसी मीटिंग करना जिसमें आप कोई मतलब डिसऑनेस्ट पर्पस के लिए मिल रहे हो, फ्रॉडुलेंट, कोई फेक पर्पस के लिए, कोई गलत पर्पस है आपका, और उसके लिए आप जब मीटिंग करते हैं, कोई एग्रीमेंट करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं क्या, collusion, secret agreement for a fraudulent purpose, ठीक है मेरे भाई। कन्फ्लेग्रेशन, कन्फ्लेग्रेशन का मतलब होता है कि भाई चारों तरफ आग लग गई, मतलब ठीक है, बिल्कुल आग भड़क भड़क गई, ठीक है, फ्लैग मतलब आग, कन्फ्लेग्रेशन हो गया, ह्यूज डिस्ट्रक्शन फायर, चारों तरफ आग ही आग लग गई। कि कांग्रीगेशन का क्या मतलब होता है, कांग्रीगेशन का रिलीजियस पर्पस के लिए मीटिंग करना, ठीक है, रिलीजियस मीटिंग। जब आप हम लोग किसी से रिलीजियस पर्पस के लिए मीटिंग करते हैं उसे हम कहते हैं कांग्रीगेशन। कॉन्ग्री, कॉन का मतलब होता है टुगेदर, सी ओ एन, कॉन एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है एक साथ, टुगेदर, ध्यान रखना ये बात आप, ठीक है। तो कांग्रीगेशन मतलब धर्म संगति, गैदर्स, गैदरिंग ऑफ वर्शिपर्स, ठीक है। होता है कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है यार जो हर चारों तरफ से, चार मतलब हर एंगल से वो सेम है, आइडेंटिकल है, मैच होता है, तो identical in all respect same है हर जगह से, ठीक है। कोनाइजर, कोनाइजर का मतलब क्या मेरा भाई, कोनाइजर का मतलब है जो बंदा किसी एक पर्टिकुलर चीज में एक्सपर्ट है, कॉनिजर, कॉनिजर कहते हैं उसे, कला का पारखी, one who is well versed in any subject और आर्ट, जो किसी एक आर्ट में बहुत ज्यादा क्या है, एक्सपर्ट है। कंस्क्रिप्शन बहुत एक अच्छा वर्ड है। कंस्क्रिप्शन का मतलब है जब एक कंट्री फोर्स कर दे, कंस्क्रिप्शन मतलब कंपलसरी बोल दे कि भाई आपके घर में से अगर तीन बच्चे हैं तो दो बच्चे तो मिलिट्री में आएंगे ही आएंगे, तो कंपलसरी इनलिस्टमेंट फॉर मिलिट्री और अदर सर्विसेज, ठीक है ना, कंस्क्रिप्शन कहते हैं उसे। हमारा कॉन्टेजियस, कॉन्टेजियस का मतलब क्या होता है, कॉन्टेजियस का मतलब होता है कोई ऐसी जो संक्रामक हो, जैसे कहते हैं यार ये इसकी स्माइल बड़ी कॉन्टेजियस है, मतलब बड़ी जल्दी फैल जाती है, या बोले अब पॉजिटिव में बोला है मैं ये तो मैंने, अगर मैं बोलूँ नेगेटिव में तो यार ये बीमारी बड़ी कॉन्टेजियस है, ये तो टच होते ही फैल जाएगी, ठीक है ना, तो संक्रामक, which spreads by physical touch और कॉन्टेक्ट। नेक्स्ट है कॉन्टेम्परेरी। कॉन्टेम्परेरी का मतलब होता है इस, इस सेम टाइम का, एक ही टाइम का, यार ये तो कॉन्टेम्परेरी है तो मतलब समझ लो एग्जांपल दे रहा हूँ, दोनों बच्चों एक, दोनों बच्चे एक ही टाइम पर पैदा हुए हैं, तो मतलब of the same time, contemporary होना, एग्जांपल दिया मैंने आपको, ठीक है, एक ही समय पर होना, देखो लिखा ना समकालीन। नेक्स्ट है कॉन्टेग्यूअस। कॉन्टेग्यूअस का मतलब क्या होता है, कॉन्टेग्यूअस का मतलब होता है जैसे दो कंट्री है, ये कंट्री ये कंट्री है, तो इनका बॉर्डर ये है, तो टू बाउंड्री, बेसिकली कॉन्टिग्यूअस का मतलब ये, कॉन्टिग्यूअस का मतलब है बाउंड्री, बस ये अंदर को बाउंड्री। टू कंट्रीज और स्टेट्स, कोई स्टेट की बाउंड्री भी हो सकती है, दो स्टेट्स की, state touching a common boundary, ठीक है। कंट्राइट, कंट्राइट का मतलब होता है यार रिग्रेट, रिग्रेट होना, दिल में रिग्रेट होना, आपके पश्चाताप वाली रिग्रेट होना कि आपने कुछ गलत किया, regret, contrite, showing deep sorrow for wrong doing, कि आपने कुछ गलत किया उसके लिए आपको रिग्रेट है, ठीक है मेरे भाई, ये बहुत अच्छा वर्ड है, इसको स्टार मार्क कर लेंगे हम। कॉन्वेलेसेंस, कॉन्वेलेसेंस का मतलब होता है यार आपकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी, अब आप अपनी तबीयत से क्या करो, रिकवर कर रहे हो। The period of gradual recovery of health after illness, अब आप बीमारी के बाद क्या कर रहे हो, रिकवर कर रहे हो, सम कन्वेलेसेंस कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है कन्वेंटिकल। कन्वेंटिकल का मतलब क्या होता है, वही जिसे मैंने आपको बताया था क्या, कि किसी गुप्त रूप से कोई मीटिंग करना किसी गलत पर्पस के लिए, ठीक है, गुप्त और गैरकानूनी धर्म सभा, secret and illegal religious meeting, जो एक ऐसी मीटिंग हो रही हो जो इलीगल है और कोई गलत चीज के लिए आप एक धर्म की मीटिंग कर रहे हो तो कॉन्वेंटिकल कहते हैं उसको, ठीक है। नेक्स्ट है कोकिट। कोकिट का मतलब क्या होता है, कोकिट का मतलब होता है दिल फेंक महिला जो कभी किसी और, अ, मेल के साथ है फिर कभी किसी और मेल के साथ है। A seductive woman who uses her sex appeal to exploit men, okay. Coronation, coronation मतलब होता है ना कि राज्य अभिषेक करिए इस राज्य, इस राजा का। The ceremony of crowning a king, कि किंग को तब ताजवाज पहनाया जाएगा, किंग को घोषणा कर दी जाएगी कि अभी इनका राज्य अभिषेक हो गया है, ठीक है ना, राज्य अभिषेक करना बेसिकली, तो राज्य अभिषेक को हम बोलते हैं कोरोनेशन। नेक्स्ट है कॉस्मोपॉलिटन, ठीक है, कॉस्मोपॉलिटन मतलब एक ऐसा पर्सन जो सारे वर्ल्ड घूम चुका है, पूरी दुनिया घूम चुका है, उसे अलग अलग देशों की नॉलेज है, पूरी दुनिया का निवासी, person who regards the whole world as his country. ये थोड़ा अलग दे रखा है इसमें, बट जो मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल करेक्ट है, आप गूगल कर सकते हैं, ठीक है। क्रेडुल, देखो यही फायदा है टीचर से पढ़ने का, और अगर आप खुद भी किताब पढ़ेंगे ऑब्वियसली बात है, बट आप जो मेरी वीडियो देख के पढ़ोगे तो मेरे भाई आपकी बहुत ज्यादा दिक्कतें सॉल्व होंगी, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है मेरी, ठीक है। नेक्स्ट है क्रेडुलस। क्रेडुलस का मतलब होता है यार जो किसी पे भी विश्वास कर लेता है, बहुत जल्दी विश्वास कर ले, ठीक है। One who is simple and easily believes whatever is told, जो बहुत जल्दी किसी पे विश्वास कर ले। नेक्स्ट है क्रिमेटरी। क्रिमेटरी का मतलब होता है, देखो एक था सिमेट्री, उसका मतलब था कब्रिस्तान, ये क्रिमेटरी यहाँ पे बॉडीज को, डेड बॉडी जो कॉप्स होते हैं उनको जला दिया जाता है, शमशान घाट, the place for corpses to be burnt. Cripple क्या होता है, क्रिपल बोलते हैं हम अपंग को, जो हैंडीकैप्ड होते हैं, अपंग होते हैं। Someone who is unable to walk normally because of an injury और disability to the legs और बैक। नेक्स्ट है क्या, कर्फ्यू। कर्फ्यू मतलब जैसे कहते हैं ना चारों तरफ कर्फ्यू लगा दो, पुलिस खड़ी रहेगी, अब कुछ नहीं होगा, कंट्री ने कर्फ्यू लगा दिया सरकार ने, तो अब सब दुकानें बंद हो जाएगी। And order that certain activities movement और प्रोहिबिटेड, अब कर्फ्यू लग गया वहां पर। नेक्स्ट है साइनोश्योर। साइनोश्योर मतलब होता है यार सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, centre of attraction, cynosure, centre of attraction is called आकर्षण बिंदु, आकर्षण बिंदु। नेक्स्ट है डेड। डेड का मतलब है जो जीवित नहीं हो, ठीक है, मृत, बेकार, बेजान, ठीक है ना। देखो यहाँ पे दे रखा है language that is no longer spoken, तो ये बात ध्यान मत रखना, ठीक है ना। डेड का मतलब डेड बॉडी हो गया मृत, ठीक है, ये एरर प्रिंटिंग है, मतलब प्रिंटिंग में एरर है। नेक्स्ट है demagogue. Dema, dema is for public, ठीक है, तो डेमागॉग मतलब होता है political, political leader who deliver sentimental speeches. Demagogue मतलब जब पॉलिटिकल लीडर क्या करे, एक सेंटिमेंटल लोगों को स्पीच दे रहा हो, इमोशनल स्पीच देना, उसे कहेंगे हम डेमागॉग। नेक्स्ट है democracy. Demo is for public, तो क्रेसी इज फॉर गवर्नमेंट बताया था, तो government by the people for the people and for government by the people of the people and for the people is called लोकतंत्र, ठीक है ना, कि लोगों द्वारा चुनी हुई सरकार है, लोगों की भलाई के लिए काम करेगी। डेनिजन का मतलब क्या मेरे भाई? डेनिजन का मतलब होता है निवासी, जो कहीं पे रहते हो पास में, पर्सन, एनिमल और plant that lives, grows और is often found in a particular place. इस जगह का पर्टिकुलर क्या है, डेनिजन है, निवासी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है डिप्रेव्ड। डिप्रेव्ड होना, डिप्रेव्ड मतलब जो चीज क्या है, बैड है, मोरली, मोरली क्या है, वो चीज बैड है, उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे deprave, D E P R A V E D, depraved, morally bad और इविल। नेक्स्ट है डेप्रिकेट। डेप्रिकेट मतलब होता है विरोध प्रकट करना, एक्सप्रेस अर्नेस्ट डिसअप्रूवल ऑफ, किसी के खिलाफ डेप्रिकेट प्रोड्यूस करना मतलब विरोध दिखाना, ठीक है ना मेरे भाई। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपका डर्मेटोलॉजी। डर्मेटोलॉजी का मतलब होता है, देखो लॉजी का मतलब होता है स्टडी और डर्मा का मतलब होता है स्किन, ठीक है। तो डर्मेटोलॉजी का मतलब क्या है, study of skin, the medical study of the skin and its diseases, ठीक है। डेस्पेंडोंसी, डेस्पेंडोंसी का मतलब क्या होता है, डेस्पेंडोंसी का मतलब होता है निराशा, होपलेस, होपलेस, निराशा, despondency, loss of complete hope, loss of complete hope, पूरा निराशाजनक है आप तो डेस्पोंडेंसी में है आप, ठीक है ना। डेस्टिट्यूशन मतलब जब आपके पास कुछ भी खाने के लिए नहीं हो, आप सारे बेसिक नेसेसिटी भी लैक कर रहे हो, मतलब दिन भर का आपका गुजारा करने के लिए भी कुछ नहीं है, lacking basic necessities of life is destitution. जो तैयारी करते टाइम काफी बच्चों की हालत हो जाती है। जब मैं तैयारी कर रहा था दो हज़ार फोर्टीन, फिफ्टी, दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह में, तो मैं भी जब खुद ही कमाता था, खुद ही पढ़ता था, तो कई चीजें आती हैं, जॉब छोड़ें क्या करें, तो मुझे मालूम है ऐसी फेसेस जाना पड़ता है बच्चों को, इस फेसेस से गुजरना पड़ता है, ठीक है। डेस्टिट्यूशन, डेस्टिट्यूशन हो गया हमारा। नेक्स्ट आ जाइए डेट्रीमेंटल, बहुत अच्छा वर्ड है, नोट कर लेना। डेट्रीमेंटल का मतलब होता है हार्मफुल, कोई भी चीज जो आपके लिए क्या बहुत ज्यादा हार्मफुल है, इसको आप बोल सकते हो deleterious, D E L E T E R I O U S, deleterious मतलब जो आपके लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है, हानिकारक है, कॉजिंग हार्म और डैमेज। नेक्स्ट है डेक्स्ट्रस। डेक्स्ट्रस का मतलब है जो बहुत ज्यादा क्या हो, एक्सपर्ट हो, स्किलफुल हो, बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होना, स्किलफुल होना, डेक्स्ट्रस कहेंगे कुशल, स्किलफुल एट हैंडलिंग थिंग्स, ठीक है। नेक्स्ट है डियर ट्राइब। डियर ट्राइब मतलब क्या होता है भाई? डियर ट्राइब का मतलब होता है कि आप किसी के खिलाफ बड़े ही क्रिटिसिज्म, बड़े ही कठोर शब्द बोल रहे हो, निंदा वाले, बड़े चुभेंगे उससे वो शब्द, ठीक है। कटु निंदा करना, bitter and violent attack in words और राइटिंग है, तो लिखकर आप किसी की बुराई कर रहे हैं या बोलकर। डिक्टेटरशिप, डिक्टेटरशिप का मतलब होता है तानाशाही, जब एक ही बंदे का राज चल रहा हो पूरा, government carried by an absolute ruler, dictatorship हो गई भाई, ये तो अब वो अपनी मनमानी करता है। डिप्लोमेसी, डिप्लोमेसी वही जब आप हमारे पॉलिटिशियंस है वो डिप्लोमेसी करते हैं, कुछ बोलते हैं कुछ और करते हैं, जो उनकी नीति होती है कटु नीति। The skill and policy of a country, statesman and politician, skill and dealing with people, diplomacy कहते हैं उसे। नेक्स्ट है हमारा डिस्क्रिपेंसी। क्या मतलब होता है डिस्क्रिपेंसी का? डिस्क्रिपेंसी का मतलब होता है कोई दो चीजें जो समान है, समझ लो ये एक पेंटिंग है और ये एक पेंटिंग है, यहाँ पे भी एक पर्सन है, यहाँ पे भी एक पर्सन ऐसे कुछ रखा हुआ है, ये भी एक पर्सन है, ये भी कुछ रखा हुआ है, तो मैं कह रहा हूँ ये दोनों समान चीजें हैं, तो ये दोनों चीजें सेम होनी चाहिए, ठीक है। बट इन दोनों में अंतर क्या है, ये वाली जो चीज रखी हुई है थोड़ी ऊपर है और ये वाली थोड़ी नीचे है, तो दोनों समान नहीं है और होनी सेम चाहिए। तो ऐसी दो समान चीजें जो समान होनी चाहिए मगर उनमें डिफरेंस है। देखो difference between two things that should be the same, होनी तो समान चाहिए बट उनमें थोड़ा डिफरेंस है, उसे कहते हैं हम डिस्क्रिपेंसी, ठीक है। नेक्स्ट आइए डिसिमुलेट, बहुत ही अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लेना इसे, अच्छा वर्ड है। डिसिमुलेट का मतलब होता है हाइड करना, किसी को कंसील करना, छुपाना। C O N C E A L आपके एसएससी में आता रहता है। तो हाइड करना, डिस्गाइज भी, डिस्गाइज का मतलब भी होता है छुपाना, ठीक है। तो छुपाना किसी चीज को dissimulate, hide, disguise and conceal. Next आता है डुअर्नल। डुअर्नल का मतलब होता है डुअर्नल, डुअर्नल मतलब डे में, दिन के टाइम में, of the day time. Next है आपका ड्रैपर। ड्रैपर का मतलब क्या है मेरे भाई? ड्रैपर का मतलब होता है जुला, मतलब एक शॉपकीपर जो क्या करता हो, कपड़े बेचता हो, कपड़ा बेचता हो, कपड़े बेचता हो, उसे कहते हैं हम ड्रैपर। नेक्स्ट है आपका ड्रॉ। ड्रॉ जैसे कि इंडिया पाकिस्तान का मैच हो, समझो वो ड्रॉ हो जाए तो कोई नहीं जीता, टाई हो गया, तो the result of the match where neither party wins, neither party wins is called draw. Next है ड्वार्फ। ड्वार्फ देखते हो ना, जिन लोगों की हाइट छोटी होती है, बोने होते हैं, चाहे वो कोई जीव हो, कोई एनिमल हो, कोई प्लांट हो या कोई पर्सन हो, तो a person, plant, animal who which is below the usual size, मतलब जितना नॉर्मल साइज होता है उससे छोटे उसे बोना कहते हैं, तो ड्वार्फ कहते हैं इंग्लिश में, ओके। नेक्स्ट है आपका डायनेस्टी। डायनेस्टी मतलब जैसे रूल, सक्सेसर्स का रूलर चल रहा होता है कि भाई ये वो डायनेस्टी आपने उसमें पढ़ा होगा हिस्ट्री में, मुगल डायनेस्टी, खिलजी डायनेस्टी, ठीक है। तो मतलब क्या, वंश, a succession of rulers belonging to one family, ठीक है। आगे आते हैं, आगे आपका ईविस ड्रॉपर, क्या नाम है? ईविस ड्रॉपर। ये एक पर्सन को बोला जाता है। कौन पर्सन होता है ये? जो इधर की बात उधर करता है, चुपके से बातें सुनता है, दूसरों की निजी बातें जो सुनता है, ईविस ड्रॉपर कहते हैं। चुपके से निजी वार्तालाप, one who witness secretly to private, जो चुपके से दूसरों की बातें सुनता है, किसी और को बताता है, उसे कहते हैं ईविस ड्रॉपर, ओके। नेक्स्ट है आपका इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल का मतलब होता है जो लोग पैसा फालतू में खर्च नहीं करते, बचा के चलते हैं। वन किफायती, किफायती, one who is careful in the use of money, fuel etcetera, जो पैसे को बचा के चलते हैं, ये नहीं कि फिजूल खर्ची करते, ऐसे नहीं होते, वो इकोनॉमिकल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एडिबल। एडिबल मतलब होता है खाने के योग्य। जैसे मैं बोलूं आपने मेरे आगे कुछ रख दिया तो मैं बोलूंगा क्या ये चीज एडिबल है, क्या मैं इसे डायरेक्ट खाने के योग्य अभी खा सकता हूं मैं इसको, फिट है ये खाने के लिए, that fit which is fit to be eaten, जो खाने के योग्य हो, ठीक है। जैसे हम कोई पाउच लेके आते हैं, फिर पानी में डालते हैं, फिर बनाते हैं, तो वो खाने के योग्य नहीं, हम उनको प्रिपेयर कर रहे हैं। जो चीज परोसी जाए, जो खाने के योग्य हो, जैसे डायरेक्ट सेब खा लो, कुछ खा लो, तो वो खाने के योग्य है, ठीक है, एडिबल है, एडिबल फ्रूट्स हो गए।
नेक्स्ट है एफीमिनेट, बहुत ही अच्छा वर्ड है, एसएससी का फेवरेट वर्ड, स्टार मार्क कर लीजिए। एफीमिनेट मतलब होता है किसी के कोई एक ऐसा पर्सन जिसमें थोड़े औरताना गुण है, ठीक है, एक ऐसा आदमी, ठीक है ना, तो मेल, एक ऐसा male person, a man who is womanish in his habits, जिसमें थोड़े क्या है औरताना गुण होना। इगैलिटेरियनिज्म का मतलब होता है जिसमें आप ये देखिए कि सारे लोग इक्वल है, सबको जो अपॉर्चुनिटी मिलती है वो सेम होनी चाहिए और सारे लोग इक्वल है, बिल्कुल। Egali is for equal, equal, ये रूट वर्ड किसका, इक्वल का। तो समतावाद मतलब believe that all people are equal and have the same rights and opportunities, तो सारे लोग इक्वल हैं, ये बिलीव, ठीक है। नेक्स्ट है ईगोइस्ट। ईगोइस्ट को हम बोलते हैं घमंडी, सुपरसीलियस, ये लिखा हुआ supercilious, S U P E R C I L I O U. Supercilious का मतलब होता है मेरे भाई एरोगेंट, जो बहुत ही ज्यादा क्या हो, एरोगेंट हो, A double R O G A N T, arrogant हो, इससे आप बोल सकते हो सेल्फ कंसीटेड, सेल्फ कंसीटेड, जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, बहुत ही ज्यादा घमंडी हो। C O N C E I T E D, ये भी एग्जाम में आपके ऑप्शन में आ जाता है। तो अहंकारी हो, एरोगेंट हो, सुपरसीलियस हो, जो अपने आप से ही प्रेम करता हो, lover of one's own self. Next है एलिजिबल। देखो वो होता है एडिबल, जो चीज खाने के योग्य हो। एलिजिबल मतलब योग्य, जैसे कि कभी आपके एसएससी के फॉर्म निकलते हैं, D triple S B teaching के फॉर्म निकलते हैं, किसी के भी फॉर्म निकले, सीपीओ का जैसा भी फॉर्म आया, तो उसमें क्या होगा मेरे भाई, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा कि आपने भाई ग्रेजुएशन कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हो, आपकी इतनी हाइट होगी तो वो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आप योग्य हो उस चीज के, फिट टू बी चूजन हो, क्वालिफाइड हो, ठीक है। इमरजेंसी, एकदम इमरजेंसी कंडीशन आ गई तो आप सब भागते हो, आपातकाल, a sudden serious situation requiring immediate action. Next है इमेरिटस। इमेरिटस का मतलब होता है जैसे किसी को आप कहते हैं ना इसकी रिटायरमेंट है भाई आज, ठीक है, आज ये बंदा अच्छे से, तो रिटायरमेंट पार्टी देके उसको अच्छे से क्या कर रहे हो आप, सम्मान देके विदा कर रहे हो। तो one who is honourably discharge from service, ठीक है, उसे कहते हैं हम क्या, उसे कहते हैं हम इमेरिटस। ये चीज ध्यान रखना आप। नेक्स्ट एमिग्रेंट। एमिग्रेंट का मतलब होता है, देखो एक होता है एमिग्रेंट और एक होता है इमिग्रेंट, दोनों समझ लो आप अच्छे से, मैं आपको यहां पे समझा देता हूं। देखो एक होता है मेरे भाई एमिग्रेंट, ये जो हम पढ़ रहे हैं, और एक होता है इमिग्रेंट, दोनों ध्यान रख लेना। देखो जब देखो ये देखो ये एक पर्सन है, ठीक है, ये इंडिया है, ये कंट्री है इंडिया, बहुत अच्छे समझ लो क्योंकि आपको आगे भी फ्यूचर में काम आएगा। और ये है अमेरिका, समझो मेरी बात। तो ये जो पर्सन है ये इंडिया छोड़ कर जा रहा है, कहाँ जा रहा है, इंडिया छोड़ के जा रहा है ये, ठीक है। तो ये इंडिया छोड़ के जा रहा है, तो यहां से जब ये छोड़ के जा रहा होगा तो ये हुआ एमिग्रेंट।
क्योंकि यहाँ से छोड़ के दूसरी कम, दूसरी कंट्री में जा रहा है। Person who goes to another country to live, प्रवासी, ठीक है। ये इस कंट्री में आएगा तो जब ये इस कंट्री में आएगा, अब ये यहाँ पे आके रहेगा तो ये क्या हो गया यहाँ पे immigrant, I double M I G R A N T, दोबारा I double M I G R A N T, दोनों वर्ड है इमिग्रेंट एमिग्रेंट, तो आपको पता होना चाहिए। एमिग्रेंट है जब आप अपनी कंट्री, मतलब जिस कंट्री को आप छोड़ के जा रहे हो तो आप एमिग्रेंट हो, प्रवासी हो, person who goes to another, आप दूसरी कंट्री जा रहे हो, आप तो इस कंट्री से जा रहे हो तो हो गया emigrant, E M I G R A N T. जब इस कंट्री के लिए आप आ रहे हो तो वो हो गया immigrant, I double M I G R A N T, ठीक है। एक पर्सन एमिग्रेंट भी होता है और इमिग्रेंट भी होता है एक ही स्टेज में, जब इधर से जा रहा है तो एमिग्रेंट और इधर से जा रहा है तो इमिग्रेंट, ठीक है। स्पेलिंग मैंने दोनों की बता दी है, वीडियो को एक बार दोबारा सुन लेना, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया, person who goes to another country to live is called प्रवासी, एमिग्रेंट। नेक्स्ट है एमिजरी। एमिजरी का मतलब होता है जासूस, स्पाई। क्या मेरे भाई? स्पाई, गुप्तचर, जासूस, person sent on a mission usually official, raw वो के एजेंट होते हैं वैसी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एपिक्योर। एपिक्योर का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा खाने का शौकीन हो, person fond of delicious food, जैसे बहुत अच्छा खाना पसंद हो कि भाई बढ़िया खाना खाएंगे ऐसे करके, ठीक है ना। नेक्स्ट है एपिडेमिक। एपिडेमिक हो गया मतलब कोई एक ऐसी डिजीज है जो बहुत ज्यादा फैल गई, disease affecting many people at the same place same and time, जैसे कि एपिडेमिक कोविड बहुत ज्यादा संक्रामक थी, बहुत तेजी से फैल गई, एक ही समय में बहुत ज्यादा लोगों को हो गई, ठीक है, तो उसे कहते हैं एपिडेमिक। नेक्स्ट है एपिलॉग्स, बहुत बार एग्जाम में आता है, स्टार मार्क कर रहा हूं। जब आप कोई प्ले, जैसे कि कॉलेज में हो आप लोग, कोई प्ले हो रहा है, नाटक आप लोगों ने किया, तो नाटक के बाद जो स्पीच दी जाएगी या कोई पोएम दी जाएगी उसे रिसाइट करने के लिए कि भाई मूल भाव बताने के लिए कुछ बोला जाएगा एंड में, तो ये ई फॉर एंड याद रखना। देखो एक होता है एपिलोग और मेरे भाई एक होता है prologue, P R O L O G U, दोबारा एक होता है एपिलोग, एक होता है prologue, P R O L O G U. तो देखो ई फॉर एंड, जब नाटक के एंड में दी जाए कोई स्पीच या कोई पोएम बोली जाए, कोई भी भाषण दिया जाए, तो that is epilogue, ठीक है। एपिलोग, देखो लोग मतलब डायलॉग बोला जाए, कोई डायलॉग बोला जाए नाटक के बाद, E for end, E for end बाद बोला जाए तो that is epilogue. और नाटक डायलॉग बोला जाए नाटक से पहले, नाटक को स्टार्ट करने से पहले, पी फॉर पहले, तो that is prologue. दोनों ध्यान रखना, एसएससी में दोनों आते हैं। अच्छी लग रही है वीडियो तो मेरे भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना, प्लीज शेयर कर देना, क्योंकि वीडियो ज्यादा नहीं पहुंच पाएगी लोगों को। पहली वीडियो तो 6000 तक पहुंच गई थी, पता नहीं कैसे, बट ये मुझे नहीं लगता ज्यादा पहुंच पाएगी। दूसरी बात, एक चा-, मेरा चैनल का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, VINAY KAKSHA टेलीग्राम चैनल, तो वो आप जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो उसमें आपको सारा पीडीएफ इसका मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है एपिसोड। एपिसोड देखते हो आप, जैसे कोई टीवी सीरियल देखते हो तो एक एपिसोड, दो एपिसोड ऐसा होता है, part of story specially TV और रेडियो शोज, ठीक है ना। तो मेरे भाई एपिसोडिक, एपिसोडिक का मतलब कोई चीज रेगुलर नहीं है, इरेगुलर है, इरेगुलर है, इसे हम बोलते हैं कोई चीज इरेगुलर है तो स्पेस्मोडिक है, spasmodic, S P A S M O D I C, spasmodic है, मतलब कि क्या है, इरेगुलर है, कभी होती है कभी रुक जाती है, happening only sometimes and irregularly, ठीक है।
एपिस्टल, एपिस्टल मतलब होता है कोई लेटर, ठीक है, जब आप किसी को कोई लेटर देते हैं उसे कहते हैं एपिस्टल, अ लेटर, लेटर कैसा भी हो सकता है वो। एपिटेफ, एपिटेफ, एपिटेफ का मतलब होता है मेरे भाई जैसे कि किसी की कब्र, किसी की डेथ हो गई, यहाँ पे उसको बरी कर दिया, दफना दिया और उसकी कब्र है, तो उसमें उसका नाम, डेट ऑफ बर्थ, कब उसकी डेथ हुई, तो सब लिखा होता है। तो एक इंस्क्रिप्शन है, ये इंस्क्रिप्शन उसकी कब्र में लिखी जाती है, उसे कहते हैं एपिटेफ। कब्र पर इंगित शब्द, हाँ इंगित शब्द उसे कहते हैं क्या, एपिटेफ कहते हैं। Words which are inscribed on the grave, ठीक है ना। थोड़ा हिंदी इतनी अच्छी नहीं है मेरी तो समझ लेना, तभी मैं पूरी कोशिश करता हूँ, ठीक है। एपिथेट, एपिथेट क्या होता है, जैसे कि मैं बोल रहा हूं अरे वाह आ वाइज किंग, जैसे मैंने बोला आ वाइज किंग, तो ये एक नाउन है और मैंने वाइज एक एडजेक्टिव लगा दिया इसकी विशेषता बताने के लिए। तो ऐसी एपिथेट क्या होता है, adjective added to a person's name usually to criticise और प्रेज हिम, किसी की विशेषता या तो उसे निंदा करने के लिए कोई वर्ड में लगाऊं जो एक एडजेक्टिव लगाऊं उसे एपिथेट कहेंगे, या उसकी प्रशंसा करने के लिए उसे एपिथेट कहते हैं। कोई भी मैं एक एडजेक्टिव यूज करूं, जैसे नाउन हो गया किंग और ये वाइज का एडजेक्टिव हो गया जो बता रहा है किंग समझदार, ठीक है मेरे भाई। आ जाइए, वीडियो अच्छी लग रही हो तो करते रहना यार शेयर प्लीज, ठीक है। नेक्स्ट है एपिटोम। एपिटोम और एपिटोमाइज का दोनों का मतलब सही है, दोनों का सेम मतलब है, मतलब होता है परफेक्ट एग्जाम्पल। किसी चीज का जब परफेक्ट एग्जाम्पल दो उसे कहते हैं एपिटोमाइज या एपिटोम, ठीक है। नेक्स्ट है इक्विनिमिटी। इक्विनिमिटी मतलब होता है धैर्यता, कामनेस, बिल्कुल धैर्य से चलो, इक्विनिमिटी बिल्कुल धैर्य से, calmness of mind and temper, धैर्य से। एग्जाम पास करने के लिए धैर्यता होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट है इरोटिक। इरोटिक मतलब कोई ऐसे अश्लील ग्रंथ जिसे देख के आप सेक्सुअली डिजायर फील करें ज्यादा, बुक्स हो गई, पिक्चर्स हो गई, intended to arouse sexual desire. Next है एरुडाइट। एरुडाइट मतलब होता है स्कॉलर, विद्वान व्यक्ति, विद्वान पुरुष, विद्वान पुरुष, विद्वान व्यक्ति को बोलेंगे, ठीक है। तो एरुडाइट मतलब स्कॉलर, अ पर्सन, अ लर्न्ड और स्कॉलरली पर्सन, जरूरी नहीं है पुरुष, ठीक है। एस्पियोनेज, एस्पियोनेज का मतलब क्या होता है, फिर एस्पियोनेज का मतलब होता है जासूसी करना, प्रैक्टिस ऑफ स्पाइंग, ठीक है, प्रैक्टिस ऑफ स्पाइंग है, एस्पियोनेज मतलब जासूसी, क्लियर ना। एटर्नल बहुत ही अच्छा नोट कर लीजिए। एटर्नल का मतलब है जो चीज कभी खत्म नहीं होगी, फॉर एवर है, हमेशा के लिए, ये चीज तो कभी खत्म नहीं, लिविंग फॉर एवर, हमेशा है, अनंत, existing for ever without any beginning और एंड, ये चीज कभी खत्म नहीं होगी, एटर्नल है, E T E R N A L, eternal है, ठीक है मेरे भाई। आगे आ जाइए एटोमोलॉजी। लॉजी एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है स्टडी, और एटी मतलब होता है, एटी मतलब होता है वर्ड्स। तो study of origin of words, the science of deals with derivations of words, origin of words, study of origin of words is called etymology, ठीक है। एक होता है आपका एंटोमोलॉजी, ये भी देख लो एंटोमोलॉजी।
तो इसका लॉजी का मतलब स्टडी ऑफ, ठीक है, और एंटो का मतलब होता है इंसेक्ट्स, तो स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स को हम बोलते हैं एंटोमोलॉजी। और इटिमोलॉजी होता है वर्ड, जैसे शब्द, जैसे इंग्लिश के वर्ड्स आ रहे हैं तो ये कैसे आए, इनके ये डिराइव कैसे हुआ, तो उनकी स्टडी को, शब्द निर्माण विज्ञान को बोला जाता है एटिमोलॉजी, और एंटोमोलॉजी इंसेक्ट्स की स्टडी को। क्लियर है? आइए आगे। यूफेमिज्म, यूफेमिज्म मतलब होता है बहुत ही बढ़िया तरीके से, सब कोई इंग्लिश में बढ़िया ही पैराग्राफ लिख दो तो बॉम्बास्टिक स्टाइल ऑफ राइटिंग जो होती है उसे हम बोलते हैं आडंबर शैली, इसको बोला जाता है बॉम्बास्टिक स्टाइल ऑफ राइटिंग को यूफेमिज्म, ठीक है। यूफोनियस, यूफोनियस मतलब होता है बहुत ही सुरीला कोई चीज, बहुत ही sonorous, sonorous, S O N O R O U S, बहुत ही सुरीला यूफोनियस कहते हैं कोई चीज बड़ी सुरीली हो, सोनोरस हो, साउंडिंग प्लेजेंट। यूफोरिया, यूफोरिया मतलब मैंने आपको भी बताया था, यूफोरिया का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा खुश हो, जो मैंने आपको ब्लिस पढ़ाया था, ब्लिस, तीन चार वर्ड बता रहा हूँ, euphoria, bliss, B L I double S, और एक वर्ड और देख लो, एक्सटेसी, इसका मतलब होता है खुशी, बहुत ज्यादा खुश वाली स्टेज में होना, E C S T A S Y. तो यूफोरिया मतलब अत्यंत खुशी या strong feeling of happiness. Evanescent, evanescent मतलब होता है कोई चीज, जैसे वहां पढ़ा ना हमने एटर्नल, लिविंग फॉर एवर, अनंत, तो ये चीज जो है ना एवेनिसेंट, ये है टेम्परेरी, टेम्परेरी है, इसे आप बोल सकते हो transitory, T R A N S I T O R Y, transitory, transient, ephemeral, इनका मतलब होता है जिसका ड्यूरेशन शॉर्ट हो, लंबे ड्यूरेशन के लिए नहीं है, अनंत नहीं है, बस छोटे टाइम के लिए है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए है, अस्थाई है। तो ये चारों temporary, transitory, evanescent, ephemeral, transient, पांचों याद कर लेना, एग्जाम में बहुत बार आते हैं, रिपीटेड है सारा, ठीक है। वो क्या आपकी सारी रिपीटेड होगी मेरे भाई, कुछ टाइम में वोकैब गुरु नाम रख दोगे आप मेरा। और जितनी तगड़ी हमारी वोकैब है, क्योंकि भाई अच्छा स्कोर करा है, 50 में से 50 भी इंग्लिश में स्कोर करा है सीपीओ में, तो क्या होगा, मैं आपको जब ग्रामर कराऊंगा तो आपको और मजा आने वाला है, ठीक है। आगे देखते हैं एक्सप्लिकेबल, क्या मतलब होता है एक्सप्लिकेबल का? एक्सप्लिकेबल का मतलब होता है जिस चीज को आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर, कर पाओ, that which can be explained. Extempore, extempore का मतलब होता है बिना सोचे समझे। जैसे मैं आपको बोलूं चलो एक्सटेम्पोर कंपटीशन करते हैं, मतलब मैं आपको कोई टॉपिक दूंगा, जैसे मैंने बोला डिफॉरेस्टेशन, तो आपको उसके ऊपर बोलना है, मैंने बोला वुमेन एम्पावरमेंट, तो आपको बिना प्लानिंग के, बिना तैयारी के भाषण देना, बिना तैयारी के स्पीच देनी है, speech delivered without any preparation, ये तो एक्सटेम्पोर है, मतलब ऑन the spot है, स्पॉन्टेनियस स्पीच होगी, ठीक है। एक्स्ट्रावेगेंजा, एक्स्ट्रावेगेंजा मतलब जैसे कि अतिशायी नाटक, public activity which takes place in a very elaborate, colourful and expensive है। एक्स्ट्रावेगेंजा मतलब बड़ा ही तगड़ा नाटक हो रहा है जिसमें बड़ा पैसा लगाया गया है, बहुत ज्यादा, तो लोग आएंगे, एक एक्स्ट्रावेगेंजा हो रहा है, बहुत बड़ा नाटक है, पैसा खर्च होगा इसमें बढ़िया वाला, ठीक है ना, तो लोग आएंगे, मजा आएगा, जैसे बहुत बड़ा मेला हो, बहुत बड़ा नाटक कोई लगाओ, ठीक है, उसे कहते हैं एक्स्ट्रावेगेंजा। नेक्स्ट है फैलेसी। फैलेसी का मतलब होता है फेक, भ्रम, ठीक है, भ्रम है, फॉल्स और मिस्टेकन बिलीव है, आपको बस भ्रम है, आपको एक इल्यूजन है, I double L U S I O N, illusion है कि वहां पे कुछ है यार, वहां पे मैंने कुछ देखा, मेरा भ्रम है, ठीक है, फॉल्स बिलीव है। नेक्स्ट है फैनेटिक, जैसे बायकॉट कराए थे ना, ठीक है, तो वैसे फैनेटिक मतलब कट्टर, ये पता नहीं अपने दिमाग में ये नहीं समझेगा हमारी बात, ये तो बिल्कुल कट्टर है। One who is filled with excessive and mistaken enthusiasm, ये नहीं समझेगा हमारी बात, ये बिल्कुल कट्टर दिमाग का है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए फास्टिडियस। फास्टिडियस उस बंदे को कहते हैं जो कभी एडजस्ट नहीं कर सकता, जो बड़ा ही नखरेबाज है, वो कोई ना कोई कमी निकालेगा। आप जैसे कुछ कोई पर्सन घर में आया और आपके घर में बिल्कुल गंदगी है तो कहेगा मैं नहीं रह पाऊंगा, थोड़ी भी तो कहेगा मैं नहीं रह पाऊंगा, भाई मैं नखरेबाज हूँ, मैं एडजस्ट नहीं कर पाऊंगा। One is hard to please, जिसे पटाना मुश्किल है, नखरेबाज है, फास्टिडियस। जैसे आप बोल सकते हो लड़कियां होती हैं, ऐसा जरूरी नहीं कोई बुरा माना, लड़के भी होते हैं ऐसे तो, ठीक है। नेक्स्ट है फैटल और मॉर्टल। फैटल और मॉर्टल का मतलब होता है जानलेवा, डेडली, रिजल्टिंग इन डेथ, जो जो जानलेवा हो। नेक्स्ट है फैटलिस्ट। फैटलिस्ट का मतलब होता है वही फैटल मतलब भाग्य, तो फैटल, फैटल और मॉर्टल तो मतलब हो गया डेडली, ठीक है। तो फैटलिस्ट मतलब क्या हो गया, भाग्य, जो भाग्यवादी हो, जो भाग्य में बिलीव रखता हो, डेस्टिनी में, one who believes in destiny. Next है फौना। फौना एक होता है flora, flora is for plants, और फौना होता है एक पर्टिकुलर एनिमल एक ही जगह के, animals of a particular region is called fauna. Next है फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट मतलब क्या होता है, नारीवादी, जो लोग जो नारी के फायदे के लिए काम करे, one who works for the welfare of women. Fiasco. Fiasco मतलब, फियास्को मतलब भाई आपने बहुत मेहनत करी, कुछ नहीं हो पाया, बिल्कुल पूर्ण असफलता मिली, कंप्लीट फेलियर हो गया ये तो, तो that is fiasco. Next है फ्लैग स्टाफ। फ्लैग स्टाफ मतलब जिसमें आप एक पोल होता है जिसमें आप फ्लैग को, फ्लैग लहरता है ना, फ्लैग लगाते हो, उसे कहते हैं फ्लैग स्टाफ। स्टाफ मतलब पोल जिसमें फ्लैग लगे, ठीक है, a long pole on which a flag is flown, ठीक है। फ्लोरा, फ्लोरा मैंने अभी बताया आपको कि फौना होता है animals of a particular region और फ्लोरा होता है plants of a particular region. देखो आई गया फ्लोरा। नेक्स्ट है फ्लूक, पूरा ही कर रहा हूं दोस्तों, पे एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, कहने का मतलब है फ्लूक। फ्लूक का मतलब होता है भाई थोड़ा सा लक आपका आ गया, स्ट्रोक ऑफ गुड लक, ठीक है, आकस्मिक सफलता, स्ट्रोक ऑफ गुड लक, आपका लक था इसलिए आप कर पाए, उसे कहेंगे फ्लूक। फॉर्जरी बहुत अच्छा वर्ड है, नोट कर लो। फॉर्जरी का मतलब होता है फेक है, जालसाजी चीजें हैं, काउंटर फीटिंग, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। Counterfeiting, C O U N T E R F E I T I N G, counterfeiting मतलब spurious, S P U R I O U S, spurious मतलब S P U R I O U S, spurious मतलब होता है फेक, बिल्कुल फॉल्स है, इनऑथेंटिक है, तो फेक डॉक्यूमेंट्स है, फॉर्जरी हो रहा है, बिल्कुल धोखे वाले काम है, जालसाजी डॉक्यूमेंट्स है, इलीगल है, अनलॉफुल है, ठीक है ना। फ्रेट्रिसाइड, देखो एक रूट वर्ड और समझेंगे, नेक्स्ट वर्ड पे आ रहा हूं, फॉर्जरी तक हो गया, नेक्स्ट वर्ड है आपका cide, C I D E cide. Cide का मतलब होता है मेरे भाई किलिंग।
किलिंग, ठीक है। अगर ये देखो, मैं आपको एक चीज बताता हूं, अगर ये बोल रहा है पेट्रीसाइड, पेट्रीसाइड, तो आप समझ जाओगे साइड बताया सर ने, C I D side root word मतलब किलिंग, और पेट्री मतलब पी फॉर पापा, तो killing of a father is called patricide. वैसे मैट्रीसाइड हो गया किलिंग ऑफ मदर, ठीक है। तो ऐसे चीजें ध्यान रखना, बताता हूं अभी। आ जाओ फ्रेट्रीसाइड, साइड मतलब killing, fratri is for brother, तो killing of one's brother is called fratricide, ठीक है। आप साइड वाले सारे कर लोगे, आगे आते हैं। फ्रेंजी, फ्रेंजी मतलब बहुत उन्माद होना, मतलब बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो किसी चीज को लेकर, that is frenzy. Next है फ्रॉस्ट बाइट। फ्रॉस्ट बाइट का मतलब क्या हो रहा है, शीतदंश, मतलब injury to the nose, fingers और toes caused by extreme cold. जैसे कई बार बहुत ठंड हो जाती है, आप बाहर जाते हो, कुछ लग गया आपकी नाक पे लग गया, नाक रेड हो जाती है ना, that is Frost bite, ठीक है। नेक्स्ट है गैलरी। आपके फोन में गैलरी होती है, ठीक है, बाहर कम जो आपके फ्लैट होता है उसमें गैलरी होती है टहलने के लिए, रूम और building for showing works of art. ये गैलरी क्या है, देखो तीन गैलरी बता रहा हूँ। एक तो फोन में गैलरी जहां पे आप अपने फोटो चेक कर रहे हो तो it is gallery. बाहर बालकनी को गैलरी कहते हैं, घूम लेते हो। और ये गैलरी क्या लिखा है देखा ना आप, वो कहते हैं अरे गैलरी लगी है पेंटिंग्स की, मतलब आप जाओगे बड़ी बड़ी पेंटिंग्स होगी, पिकासो वगैरह होगी, तो रूम और building for showing works of art, that is यहाँ पे ये वो, वो वाली गैलरी है, ठीक है। गैम्बल, गैम्बल का मतलब होता है जुआ, to play games of chance etcetera for money, ठीक है। गैम्बल जो लोग करते हैं उसे क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं punter, P U N T R. जो बंदे गैम्बलर होते हैं उन्हें हम पंटर कहते हैं, जो जुआ खेलते हैं। नेक्स्ट है गैस्ट्रोनॉमी, खाना बनाता है बहुत ही बढ़िया, क्या कला है उसके खाने बनाने की, गजब खाना बनाता है, that is उस कला को हम बोलते हैं गैस्ट्रोनॉमी। उत्तम आहार विज्ञान, science and art of preparing and appreciating good food, उसे हम कहते हैं गैस्ट्रोनॉमी, जिसे खाने की बहुत ज्यादा क्या हो, अक्ल हो, एक आर्ट हो उसके अंदर, खाना अच्छा बनाना भी और खाना पहचानना भी, कौन सा बढ़िया है कौन सा नहीं है सारा, ठीक है। नेक्स्ट है जीनोसाइड। देखो cide is for killing, geno is for race, तो एक पर्टिकुलर रेस को मार देना, एक्सटर्मिनेशन ऑफ अ रेस और कम्युनिटी, उसे हम कहते हैं जीनोसाइड, जनसंहार, ठीक है मेरे भाई। आ जाओ जियोलॉजी, लॉजी एक रूट वर्ड है स्टडी का, जियो is for geography, तो ज्योग्राफी में क्या होता है, ज्योग्राफी में अर्थ होती है, रॉक होती है, मेटामॉर्फोसिस रॉक होती है, अर्थ कितनी बड़ी, तो ये पूरे भूगोल विज्ञान जो है आपका, the science of earth history और रॉक, एक ऐसी साइंस ऑफ स्टडी, ठीक है, अर्थ की हिस्ट्री की, रॉक्स की, उसे हम कहते हैं जियोलॉजी, ठीक है, ज्योग्राफी वगैरह वैसी। आ जाइए साइड, फिर देखो साइड आ गया, सीआईडी, साइड मतलब किलिंग, जर्म मतलब क्या, जर्म्स, जो जर्म्स फैल जाते हैं, तो a substance that kills germs, एक एंटीबायोटिक जो सारा कहते हैं ना नाशक, जो सब जर्म्स को मार देता है, उसे कहते हैं हम जर्मिसाइड। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्ड ये तो आप बहुत लोग मजाक में बोलते हो तू तो पेटू है, बहुत ज्यादा खाता रहता है, one who eats too much, उससे आप कहते हो ग्लटन, पेटू।
गॉबल, बेवकूफों की तरह आप लोग खा रहे हो, लालची की तरह खा रहे हो ज्यादा ज्यादा कि दूसरे को ना मिल जाए तो उसे कहते हैं गॉबल करना, लालची की तरह खाना। Eat fast and noisily and greedy, लालची की तरह खाना, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट है ग्रेटिस या ग्रेटिट्यूड, मतलब होता है फ्री में, कोई भी काम आप फ्री में कर रहे हो, डन और obtain without payment, without payment करा आपने, निःशुल्क फ्री में करा। ग्रिगेरियस मतलब क्या होता है, ग्रिगेरियस के दो मतलब है, लिख लो। ग्रेगेरियस का एक मतलब है सोशिएबल, अगर आप इसको इंसान के रूप में यूज करो कि ही is gregarious तो मतलब वो सोशिएबल है, फ्रेंडली है, नोट कर लेना। अगर आप एनिमल्स के लिए बोल रहे हो तो एनिमल्स भी वो सोशिएबल है, इसलिए वो झुंड में चलते हैं, समूह में रहने वाले, झुंड में चलने वाले एनिमल्स। देखो हिंदी में कभी इंग्लिश का डायरेक्ट हिंदी बनाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी। ग्रेगेरियस का मतलब होता है वो लोग या वो जानवर जो सोशिएबल हो, जो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, अकेले नहीं रहते, animals that live in flocks. अगर इंसान के रूप में होता तो सोशिएबल है, फ्रेंडली है। नेक्स्ट है आपका हेलुसिनोजन। हेलुसिनोजन मतलब होता है भ्रम, illusion, a drug that causes ones to hallucinate मतलब भ्रम होना, ठीक है। हेडोनिज्म, हेडोनिज्म का मतलब जो आपको पता लग जाए भाई जिंदगी में ये सब बाकी सब मोह माया है, खुश रहना ही सबसे बड़ी चीज है, सुखवाद। Believe that the most important thing in the world is pleasure, कि आप संतुष्ट हो, खुश। हेंचमैन, हेंचमैन का मतलब क्या मेरा भाई, हेंचमैन का मतलब होता है सपोर्टर, सेवक। जैसे हर पॉलिटिकल पार्टी का एक पर्टिकुलर सपोर्टर होता है, फेथफुल सपोर्टर, उसे हम कहते हैं हेंचमैन, ठीक है। का हर्बीवोरस, यार हर्बीवोरस क्या होता है, देखो वोर, वी ओ आर, वोर जो होता है ना, वोर एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है ईट। वोर एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है ईट, चाहे हर्बीवोरस हो, कार्निवोरस हो, इंसेक्टिवोरस हो, चाहे वोरेशियस बोलो, चाहे वोर जब भी आ जाए तो उसका मतलब है ईट। तो हर्बी, हर्ब मतलब हर्ब्स जो प्लांट से निकलते हैं, तो जो हर्ब्स में हो मतलब शाकाहारी चीजें खाता हो, ठीक है, शाकाहारी हो बेसिकली वो, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, animals which feed on vegetation, जो वेजिटेशन प्लांट्स वगैरह ये सब एनिमल्स, जो एनिमल्स प्लांट्स वगैरह ये सब खाते हैं उनको हम बोलते हैं हर्बीवोरस, ठीक है। वैसे कार्निवोरस जो क्या करते हैं, जो प्लांट वगैरह नहीं खाते, बाकी चीजें खाते हैं, फ्लेश वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट आइए हरकुलिन। हरकुलिन मतलब होता है एक ऐसा पर्सन, हरकुलिन हम बोले यार ये तो बड़ा हरकुलिन, मतलब ये ये बहुत बड़ा है इसका साइज और इसमें बहुत ताकत है, हरकुलिन वाली ताकत है इसके अंदर, बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है, हैविंग इनॉर्मस स्ट्रेंथ और साइज। इनॉर्मस, इनॉर्मस का मतलब होता है बहुत ज्यादा, इनॉर्मस का मतलब होता है E N O R M O U S, कई बार एसएससी में आया, इनॉर्मस का मतलब होता है बहुत ज्यादा बड़ा होना, वेरी बिग, क्वांटिटी में भी ज्यादा होना और साइज में भी बहुत ज्यादा विशाल होना, मतलब बड़ा होना, ठीक है। नेक्स्ट है हेट्रोजीनियस। हेट्रोजीनियस का मतलब होता है, देखो होमोजीनियस का मतलब होता है एक ही, एक ही चीज है, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स में चीजें सेम है। हेट्रोजीनियस का मतलब होता है कि डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स है, चीजें सेम नहीं है, things which contain elements of different nature. Same nature होगा तो होमोजीनियस। होमोजीनियस की स्पेलिंग होती है H O M O G E N O U S, homogeneous. और डिफरेंट डिफरेंट नेचर है, डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो उसकी स्पेलिंग है हेट्रोजीनियस, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हेक्सा। हेक्सागन is for six, ठीक है, तो हेक्सा होता है सिक्स, ऑक्ट होता है, ऑक्ट होता है एट, ठीक है ना।
तो हेक्सागन सिक्स, तो a plane figure with six sides and angles is called hexagon, सही है। नेक्स्ट आइए होलोकॉस्ट। होलोकॉस्ट क्या होता है ये देखते हैं। होलोकॉस्ट मतलब होता है जब बहुत ज्यादा क्या हो, बहुत ज्यादा चारों तरफ आग लग जाए, बहुत ज्यादा आग लग जाए, उसे हम कहते हैं holocaust. Large scale destruction by fire, fire की वजह से चारों तरफ बहुत ज्यादा आग लग जाए, ठीक है ना। नेक्स्ट आया आपका होमिसाइड। देखो साइड मैंने बताया था ना मेरे भाई, C I D E cide, cide का मतलब होता है किलिंग, बताया था रूट वर्ड है साइड किलिंग, तो होमिसाइड घर में किलिंग, तो मतलब home, home is for human, तो होमिसाइड मतलब होता है क्या, मानव हत्या, murder of a man, murderer of a man, murder of a man, ठीक है। होमोजीनस अभी मैंने समझाया आपको, होमोजीनस जो नेचर में सेम होते हैं, अभी हेट्रोजीनस बताया था, अभी होमोजीनस बता दिया, ठीक है। ये देखिए इधर बताया मैंने आपको, ये रहा हेट्रोजीनस के साथ, ये रहा आपका हेट्रोजीनस 204 पे, मैंने आपके साथ होमोजीनस भी बता दिया था, तो होमोजीनस यहाँ पर आ गया। Things which contain elements of the same nature. देखो मेरे से पढ़ने का यही फायदा है कि कोई भी एक्स्ट्रा चीज होगी ना मैं हाथों हाथ बता दूंगा। देखो वो आगे भी आ गई, ठीक है। ऑनररी, ऑनररी का मतलब होता है जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ भाई, ठीक है, तो यूट्यूब से मेरा चैनल मोनेटाइज ही नहीं है, तो मुझे कोई पैसा ही नहीं आ रहा, तो मैं अगर मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, समझ लो एक पोस्ट है टीचर की, तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो a post for which no salary is paid, इसके लिए मुझे कोई सैलरी नहीं दी जा रही है, उसमें पढ़ा रहा हूँ, अपनी सर्विस दे रहा हूँ। A post for which no salary is paid, एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको, तो ऑनररी कहते हैं। नेक्स्ट है हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टी, हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है आपसे रिलेटेड प्लांट्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स है, ठीक है, बागवानी, art of growing vegetables, fruits etcetera. Next है हॉस्पिटेबल। हॉस्पि, इसको आप हॉस्पिट, जो आपका हॉस्पिटल होता है उससे मत समझना, हॉस्पिटेबल मतलब होता है फॉन्ड ऑफ एंटरटेनिंग गेस्ट। वैसे हमारे घर में मेहमान आते हैं तो हम उनको क्या करते हैं, उनको हम हॉस्पिटेबिलिटी देते हैं, मतलब हम उनको अच्छे से उनका ध्यान रखते हैं, पूरा जो हो सके मेहमान के लिए वो हम करते हैं, तो मेहमान नवाज, ठीक है ना। थोड़ा हिंदी की दिक्कत है तो समझ जाना। नेक्स्ट है आपका हाइपोकॉन्ड्रिया। हाइपोकॉन्ड्रिया का मतलब होता है कि जब सब चीजें ठीक हो बट आपको ऐसा लग रहा है कि अब आप बीमार होने वाले हो, या आप बीमार हो, आप बीमार हो, आप इमेजिन, इमेजिन कर रहे हो कि आप बीमार हो, काल्पनिक बीमारी है, इमेजिनरी एलिमेंट्स है, आपको लगे मेरे को तो कोई सीरियस बीमारी है और आपको कुछ भी नहीं, आप बिल्कुल फिट, उसे हम कहते हैं हाइपोकॉन्ड्रिया। स्टार मार्क कर लेना, कई बार एग्जाम में आ रखा है। आइकोनोक्लास्ट भी कई बार एग्जाम पे आ रखा है। आइकोनोक्लास्ट मतलब होता है जो जैसे कोई बिलीव है, तो कोई हमारा प्रिंसिपल हो गया, कोई बिलीव हो गया, तो जो पर्सन उनको क्या बोले कि मैं नहीं मानता इस चीजों को, उनको अपोज करे, तो one who opposes established institutions और बिलीव्स, उससे हम कहते हैं आइकोनोक्लास्ट। भाई ये रीति रिवाज नहीं मानता, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, गैर परंपरावादी, सही है। तो ये आपके 213 हो गए हैं। अब हम इसके नेक्स्ट आता है हमारा आइडोलेट्री। आइडोलेट्री का क्या मतलब होता है? आइडोलेट्री का मतलब होता है मूर्ति पूजन, ठीक है। जब आप किसी मूर्ति की पूजा कर रहे हैं, द वर्शिप ऑफ आइडल्स और इमेजेस, उसको मूर्ति पूजन। जैसे हमारे यहाँ पे हिंदू समाज में मूर्ति पूजन होता है, जैसे राम भगवान हो गए, हम भी मूर्ति पूजन करते हैं, तो उसे आइडोलेट्री कहते हैं, ठीक है। जैसे मूर्ति की पूजा करना, कोई भी भगवान हो सकते हैं, ठीक है ना। इलीगल का मतलब होता है अवैध, जो चीज क्या हो कानून के खिलाफ हो, इलिसिट भी कह सकते हो इसे, illicit, I double L I C I T, illicit हो गया, अनलॉफुल हो गया, कानून के खिलाफ है, मतलब गैर कानूनी चीजें, I double L I C I T important word है, याद रखना। तो इलीगल मतलब अवैध, कॉन्ट्ररी टू लॉ। नेक्स्ट है इलेजिबल। इलेजिबल मतलब जिसे पढ़ा ना जा सके, इतनी घटिया राइटिंग है कि पढ़ा ही नहीं जा पा रहा, इनकैपेबल ऑफ बीइंग रेड, अपठनीय, ठीक है। नेक्स्ट है इलिसिट। देखो अभी मैंने आपको इलिसिट बताई दिया, तो इलिसिट का मतलब क्या होता है, अवैध, अ ट्रेड और एक्ट प्रोहिबिटेड बाय लॉ, जो गैर कानूनी चीजें हो उससे हम बोलते हैं इलिसिट, अनलॉफुल, इलीगल। नेक्स्ट है आपका इलिटरेट। यार इलिटरेट का मतलब क्या होता है, इलिटरेट मतलब होता है अनपढ़, ठीक है, जो पढ़ा लिखा ना हो, one one who does not know reading and writing, उसको इलिटरेट कहते हैं। इमेजिनरी काल्पनिक चीजें, ठीक है, जो जिस जो सिर्फ आपके दिमाग में प्रैक्टिकल नहीं है, वो existing only in the mind. Next है इमिग्रेंट। देखो मैंने आपको एमिग्रेंट इमिग्रेंट बहुत अच्छे से बताया था। जो इमिग्रेंट मतलब जो किसी देश में आ रहा है सेटल होने के लिए, जो बंदा आ रहा है मतलब अप्रवासी, a person who comes to one country from another in order to settle there. Immune, immune आपका इम्यूनिटी सिस्टम होता है, जैसे कोविड का टाइम चल रहा है तो हम क्या बोलते थे लोग कि भाई विटामिन सी खाओ, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाओ, ठीक है। तो इम्यून वो होता है हमारा सिस्टम बॉडी का, जब इन्फेक्शन आता है तो वो उसके खिलाफ लड़ाई करता है, तो फ्री फ्रॉम इन्फेक्शन, ठीक है, जो हमें क्या करता है इम्यूनिटी सिस्टम, तो वो बोलते हैं। तो इम्यून मतलब यार ये बंदा तो इम्यून है, मतलब ये इन्फेक्शन से फ्री है, तो प्रतिरक्षित, free from infection. Next step impalpable. पहले तो आप देखो पेल्पेबल का मतलब क्या होता है। पेल्पेबल, देखो जब भी किसी वर्ड के आगे I R लग जाए, I am लग जाए ना किसी वर्ड के पहले, तो मतलब होता है उसका अपोजिट मीनिंग है, एंटोनियम है, ठीक है। तो पहले देखो पेल्पेबल का मतलब क्या, पेल्पेबल का मतलब होता है जिसे आप क्या कर सको, जिसे आप टच करके महसूस कर सको, ठीक है। इस पेल्पेबल का मतलब ये होता है that can be perceived by senses. अब आप इसके आगे लगा दो, हम I am लगा दे, तो I am मतलब ये अपोजिट मीनिंग हो गया। तो इम्पेल्पेबल का मतलब होता है जिसे हम टच करके महसूस नहीं कर सकते, incapable of being perceived by touch. Perceive मतलब होता है महसूस करना, उसे हम टच नहीं कर सकते, महसूस नहीं कर सकते टच करके, ठीक है। अब नेक्स्ट आओ इम्पेनिट्रेबल, तो पहले से समझ लो। पेनिट्रेबल का मतलब क्या होता है, पेनिट्रेबल, पेनिट्रेबल का मतलब होता है कहीं पे कोई चीज पेनिट्रेट कर रही है, मतलब घुस रही है, ठीक है। जैसे ये बॉक्स है, इसमें ये चूहा घुस रहा है, तो ये चूहा यहाँ पे पेनिट्रेट कर रहा है, घुस रहा है, ठीक है। तो पेनिट्रेबल मतलब जहां पे आप प्रवेश कर पाओ, घुस पाओ। इम, इम, I am पहले लग गया तो इम्पेनिट्रेबल मतलब जहां पे आप नहीं घुस सकते, that which can not be penetrated, जहां पे आप नहीं घुस सकते, प्रवेश नहीं कर सकते, अप्रवेश्य। नेक्स्ट है परसेप्टिबल। परसेप्टिबल का मतलब होता है जो चीज दिखाई दे, जिससे आप महसूस कर सको, देख सको, that which can be perceived by senses. But इस परसेप्टिबल के आगे लग गया I am, मतलब अपोजिट मीनिंग। तो इम्परसेप्टिबल का मतलब होता है अदृश्य, जिसको आप नहीं देख सकते, that which can not be perceived by sense, ठीक है। क्लियर हो रही है बात ये सारी? आ जाइए नेक्स्ट आ जाइए।
225 इंपेरियलिज्म। इंपेरियलिज्म का मतलब क्या होता है? इंपेरियलिज्म का मतलब होता है, आप ये देखो, policy of extending a country's empire and influence, कि जब एक कंट्री अपना जो एम्पायर है वो बढ़ा रही हो, दूसरे कंट्री पे राज कर रही हो, उनसे कोलैबोरेट कर रही हो और अपना एम्पायर को बढ़ा रही हो, उसे हम कहेंगे इंपेरियलिज्म। ध्यान रखना, ठीक है। कि किसी को अपने अंदर इन्फ्लुएंस भी ले रही है, मतलब किसी पे कब्जा करके भी बढ़ा रही है, उसे भी इंपेरियलिज्म कहा जा सकता है। नेक्स्ट है आपका इम्पर्टिनेंट। इम्पर्टेन, इम्पर्टिनेंट का मतलब होता है बहुत ही rude behaviour, insolent, I N S O L E N T, insolent behaviour है किसी का, बहुत ही रूड बिहेवियर है, रूड बिहेवियर, ठीक है। गुस्ताख, नॉट शोइंग प्रॉपर रिस्पेक्ट, यार ये बड़ा इंपर्टिनेंट है, ये प्रॉपर रिस्पेक्ट शो नहीं करता, ठीक है। देखो इंसोलेंट भी बोलेंगे, और एक वर्ड और आप याद रखिए impudent, I M P U D E N T, impudent का भी मतलब होता है रूखे व्यवहार वाला, ठीक है। नेक्स्ट आइए इम्पाइटी। इम्पाइटी का मतलब होता है यार आप कोई रिलीजियस कोई मूर्ति है भगवान की, अब आप उसकी क्या कर रहे हो, उसको इंसल्ट कर रहे हो, उसे सम्मान नहीं दे रहे, ठीक है ना। तो इम्पाइटी या फिर आप बोलो impious, I M P I O U S, दोनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना मेरे भाई, दोनों वर्ड एसएससी में आ चुके हैं। इम्पाइटी का मतलब होता है लैक ऑफ रिस्पेक्ट और रिलीजियस रेफरेंस, किसी रिलीजियस चीज को आप रिस्पेक्ट नहीं दे रहे। इम्पायस का मतलब भी होता है आप उसे रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, आप उसके खिलाफ कुछ बोल रहे हो, उसे अपवित्र कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट आइए पॉन्डर, इम्पॉन्डरेबल। पहले पॉन्डरेबल का मतलब देखो, पॉन्डरेबल का मतलब होता है जिसके बारे में आप सोच सको, ठीक है। मैं पॉन्डर कर रहा हूं मतलब मैं किसी चीज के बारे में सोच रहा हूं, तो पॉन्डरेबल मतलब किसी चीज के बारे में मैं सोच सकूं। अब इस वर्ड के आगे लग गया I am, तो मतलब अपोजिट मीनिंग, तो इम्पॉन्डरेबल का मतलब होता है असोचनीय, जिसके बारे में मैं नहीं गेस कर सकता, नहीं सोच सकता, that which can not be guessed और कैलकुलेटेड, ठीक है मेरे भाई। वीडियो अच्छी लग रही हो तो भाई नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक है मेरा VINAY KAKSHA नाम से, तो प्लीज उसे जाके आप ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल को, ठीक है। वीडियो थोड़ी बहुत शेयर भी कर देना जो ज्यादातर लोगों तक पहुंचे, ठीक है। अच्छा कंटेंट देने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, बट वीडियो कम लोगों तक ही पहुंच पा रही है जहां तक मुझे ऐसा लगता है, बट मुझे विश्वास है कभी ना कभी जरूर पहुंचेगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इम्पोस्टर, इम्पोस्टर का मतलब होता है यार हिपोक्रिट, हाइपोक्रेट भी बोल सकते हो, hypocrite, H Y P O C R I T, जो दिखाता कुछ और है बट वो बहरूपी है, वो होता कुछ और है, मतलब impostor, one who assumes a character और title not his own to deceive others, दूसरों को धोखा देने के लिए वो कुछ और बन रहा है अभी, यार इस बंदे में ना कुछ गड़बड़ है, दिखा कुछ और रहा है, ये है कुछ और, ये बहरूपी है ये, ठीक है। तो इम्पोस्टर कहते हैं, हिपोक्रेट भी बोल सकते हो उसे, ठीक है। आपको मालूम है इम्प्रैक्टिकल, आपको मालूम है प्रैक्टिक, प्रैक्टिकेबल का मतलब होता है जो आप व्यवहारिक रूप से चीजें कर सकते हो, प्रैक्टिकल कर सकते हो। तो इम्प्रैक्टिकल मतलब जो आप प्रैक्टिकली नहीं कर सकते, ठीक है, इनकैपेबल ऑफ बीइंग प्रैक्टिकल। इसमें क्या समझाना था, ये तो बहुत आसान है, ठीक है।
वैसे इम्प्रेग्नेबल, इम्प्रेग्नेबल का मतलब होता है जिसे जीता नहीं जा सकता, जिसे हराया नहीं जा सकता, invincible. I N V I N C I B L E, invincible मतलब होता है जिसे हम हरा नहीं सकते। Too strong to be overcome और डिफीटेड, इसे हम हरा नहीं सकते। That which can not be taken by forms, ठीक है, अजय, अजय, जिसे हराया नहीं जा सकता। नेक्स्ट आइए इम्प्रीसेरियो। इम्प्रीसेरियो का मतलब क्या होता है? एक संयोजक, मतलब देखो इम्प्रीसेरियो का मतलब क्या है, आप कोई डांस परफॉर्मेंस होने वाली है तो एक मैनेजर है जो लाइट है, कैमरा, ऑडियो, डांस वाले कैसे आए हैं, स्टेज, ऑडियंस सही से बैठी है, सब कुछ मैनेज करेगा। तो इम्प्रेसेरियो होता है एक मैनेजर जो सारी चीजें मैनेज करता है। मैनेजर और director of a ballet, a concert, a theatre और एन ओपरा कंपनी, यही नाच गाने वाली चीजें, इन सब का जो क्या होता है, कोई भी परफॉर्मेंस चल रही है उसका जो मैनेजर होता है उसे इम्प्रेसेरियो कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए इम्प्रॉम्प्टू। इम्प्रॉम्प्टू का मतलब होता है बिना तैयारी के, ऑन द स्पॉट कुछ बोलना, विदाउट प्रिपरेशन, बिना तैयारी के, समथिंग सेड और डन विदाउट प्रिपरेशन, मतलब स्पॉन्टेनियसली कुछ बोलना, स्पॉन्टेनियस है इसको आप बोल सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया था एक्सटेम्पोर स्पीच होती है इंग्लिश में कि कोई भी चिट दे देंगे, चार चिट दे देंगे, जो भी चिट आई उस टॉपिक में ऑन द स्पॉट स्टेज में जाके बोलना पड़ेगा, that is called extempore without preparation, E X T E M P O R, सही है। चलिए नेक्स्ट आता है आपका इम्प्यूडेंट। ये ऑलरेडी मैंने ऊपर बता दिया, इम्प्यूडेंट मतलब रूखे व्यवहार वाला, rude and not respectful. Impunity का मतलब होता है puni, puni is for punishment, punishment मतलब किसी को दंड देना। I am लग गया तो मतलब अपोजिट मीनिंग, इम्प्यूनिटी मतलब दंड मुक्ति, free from, freedom from punishment, उसे पनिशमेंट नहीं मिली, ठीक है। असेसिबल, असेसिबल का मतलब होता है जहां तक आप पहुंच सको, ठीक है। इन लग गया किसी वर्ड के पीछे, देखो I N लग जाए, I R लग जाए, I am लग जाए, पीछे नहीं किसी वर्ड के आगे, तो मतलब उसका अपोजिट मीनिंग है। तो इनएसेसिबल मतलब जहां तक नहीं पहुंचा जा सके, इनकैपेबल ऑफ बीइंग रीच्ड, यहाँ पे आप नहीं पहुंच सकते, ठीक है। एडमिसेबल मतलब होता है जहां पे आप अपने आप को एडमिट करा सको, जहां पे आपकी एंट्री अलाउ हो, कोई आपको स्वीकार करे। इनएडमिसेबल मतलब अस्वीकार्य, that which can not be admitted और अलाउड, ये तो इन लग गया। देखो रूट वर्ड्स है basically, that is called suffix and prefix. Prefix जो पहले चीजें लग जाए तो प्रीफिक्स क्या होती है, मीनिंग को चेंज कर देता है। तो ये चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, इन, आई आर, ये सारे प्रीफिक्स हैं, ठीक है। ऑडिबल जो सुनाई दे सके, इनऑडिबल आपकी वॉइस इनऑडिबल है जो सुनाई ना दे, sound that can not be heard, in लग गया ना तो अपोजिटिव मीनिंग, ठीक है। इंसेंडिनरी मतलब होता है कि ऐसी कोई चीज जो तमाशा, कोई तमाशा लगा हुआ है तो उसे बढ़ा दे, गुस्से को बढ़ा दे, कोई आग लगी हुई आपने पेट्रोल डाल दिया बेसिकली तो आग बढ़ गई, जो आग गुस्सा भड़काए, design to cause fire, likely to cause violence, जो वॉयलेंस है उसे कम नहीं होगा वो बढ़ेगा, उसे कहते हैं हम इंसेंडियरी, ठीक है।
इंक, देखो कॉम्बस्टेबल, कॉम्बस्टेबल का मतलब होता है जो चीज आसानी से जल जाए, तो आईएन लग गया आगे, तो इनकम्बस्टेबल का मतलब है जो जले नहीं, जो जो नहीं जल सकती, that which can not be burnt. Comparable जिसे कंपेयर कर जा सके, इन ये यार ये चीजें तो इनकम्पेरेबल है, तो that which can not be compare, इसे अतुल्य, अतुल्य, अतुलनीय, जिसे कंपेयर नहीं करा जा सकता। सही है। चलिए कमेंट कर देना अगर कोई बच्चा ये चाहता है कि बड़ी मैराथन वीडियो ना बने, दो पार्ट में बने, तो बता देना भाई, दो पार्ट में कर देंगे, ठीक है, आगे जाके। बट मैं तो चाह रहा था एक एक तीन तीन घंटे की वीडियो, तीन चार घंटे में पूरा Plinth To Paramount खत्म, मतलब वन वर्ड खत्म, जैसे मैंने आपके सिनोनिम्स कराया, ठीक है ना। बस आप थोड़ा सा साथ दे देना कि वीडियो ज्यादा तक पहुंचे। अब ऐसी वीडियोस में मेहनत चल रही है और आप खुद बताओ कि सौ दो सौ व्यूज आएंगे तो टीचर खुद डिमोटिवेट होगा। मैं अपनी वीडियोज में कम ही बातें करता हूँ, आप लोगों को पता है, बातें करने के लिए सोच रहा हूँ एक व्लॉग अलग से बनाया करूं, ठीक है। तो चलिए, कॉरिजिबल, कॉरिजिबल का मतलब होता है जो चीजें करेक्ट करी जाए, तो आईएन इसके आगे लग गया। इनकॉरिजिबल का मतलब इनकैपेबल ऑफ बीइंग करेक्टेड, जिसे सुधारा नहीं जा सकता, ठीक है। क्रेडिबल का मतलब जो बहुत जल्दी किसी विश्वास कर ले, बड़ा सीधा साधा इंसान जो कहीं भी, भी किसी विश्वास कर ले, विश्वास नहीं है। इसके आगे इन लग गया, इन इनक्रेडिबल तो मतलब अविश्वसनीय, that which can't be believed, जो विश्वास नहीं कर सकता किसी पे भी, ठीक है। क्यूरेबल, जिसे क्योर करा जा सकता है, ठीक है, जिसे भाई कोई बीमार है तो उसे क्योर कर सकते हैं, उसे ठीक कर सकते हैं। इनक्योरेबल, जिसे ठीक नहीं कर सकते, which can not be cured, सही है। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं यहां तक, तो ये सारे वर्ड्स आप देख लेना, एग्जाम में कई बार आते हैं। नेक्स्ट आता है इनडिफेटिजेबल। इनडिफेटिजेबल मतलब होता है यार ये बंदा ना कभी थकता नहीं है, इनकैपेबल ऑफ बीइंग टायर्ड, जो थके नहीं, जैसे रणवीर सिंह हो गया, ठीक है, जो बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहता है। इनडिफेंसिबल, डिफेंस, ये डिफेंसिबल मतलब क्या होता है, सुरक्षित, तो इन मतलब अपोजिट, इनडिफेंसिबल मतलब जो चीज असुरक्षित हो, that which can not be defended, इसे बचाया नहीं जा सकता, इसे डिफेंड हम नहीं कर सकते, ठीक है। इनडेलिबल मतलब होता है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं बहुत अच्छा, जो मैंने खुद तैयारी के टाइम पे याद करा था, जब मैं एक बुक नॉवल पढ़ता था, उसमें एक वर्ड आया था इनडेलिबल इंक, कि भाई जो इंक का दाग होता है ना वो मिटाया नहीं जा सकता, तो इंक, इनडेलिबल इंक बोलते थे, तो इनडेलिबल मार्क ऑफ इंक मतलब ये दाग मिटाया नहीं जा सकता। कोई ऐसी चीज जो आपके मेमोरी में हो जो मिटाई नहीं जा सकती, कोई दाग जो मिट नहीं सकता, अमिट, which can not be erase और फॉरगॉटन, कोई ऐसी चीज जो आप कभी नहीं भूल सकते अगर आप मेमोरीज को लेके बोल रहे हो, और मिटाने के पर्पज से जो चीज कभी इरेज नहीं हो सकती, ठीक है। इंडेमनिटी का मतलब होता है किसी चीज के लिए मुआवजा, कंपनसेशन फॉर लॉस। किसी, किसी ने आपने, किसी ने आपका कोई सामान तोड़ दिया तो वो आप आपको मुआवजा देगा, कंपनसेशन देगा, ठीक है, इंडेमनिटी देगा। इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखना, एसएससी में कई बार आता है, इंडेलिबल भी आता रहता है। इनडिस्ट्रक्टिबल, डिस्ट्रक्टिबल मतलब होता है चारों तरफ नाश हो गया, डिस्ट्रॉय हो गई चीजें, रुइन हो गई, बर्बाद हो गई, तो इनडिस्ट्रक्टिबल आईएन लग गया मतलब that which can not be destroyed, जिसे डिस्ट्रॉय नहीं करा सकता, अनश्वर। नेक्स्ट है आपका इंडिग्नेंट। इंडिग्नेंट का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा कानून पे, जो लोग कानून पे बहुत ज्यादा गुस्सा होते हैं, एंग्री एट इनजस्टिस, कोई उनके साथ अन्याय हुआ है जिसको लेके वो इंडिग्नेंट है, मतलब बहुत ज्यादा गुस्सा है, तो उससे हम बोलेंगे क्या, एंग्री एट इनजस्टिस, ठीक है।
इनडिस्पेंसेबल, इनडिस्पेंसेबल का मतलब होता है बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसके बिना तो कोई चीज हो ही नहीं सकती, बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। That without which one can't do, ठीक है, इनडिस्पेंसेबल चीज, इसके बिना तो ये चीज हो ही नहीं सकती, ठीक है। इनडिविजिबल, इनडिविजिबल मतलब डिविजिबल मतलब होता है जो चीज तोड़ा जा सके, जो चीज डिवाइड हो जाए। इनडिविजिबल मतलब जो चीज डिवाइड नहीं हो सकती, that which can not be divided. Eligible मतलब होता है योग्य, इसके आगे भी इन लग गया तो अयोग्य, not suitable to be elected और सेलेक्टेड अंडर the rule, जिसे जो सूटेबल नहीं हो। मतलब जैसे कि बताता हूँ, जैसे आपका कोई फॉर्म निकलता है तो उसमें एलिजिबल होते हो आप लोग कि भाई ट्वेल्थ पास है, अब आपने टेंथ कर रखे हो तो आप उस चीज के लिए अयोग्य हो, आप इनएलिजिबल हो तो आप फॉर्म भर ही नहीं सकते, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इनएविटेबल, ये बहुत अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लेना। इनएविटेबल का मतलब होता है कोई ऐसी चीज ये तो होगी होगी, इस चीज को आप टाल नहीं सकते, अटल है ये, इनकैपेबल ऑफ बीइंग अवॉइडेड, इसे आप अवॉइड नहीं कर सकते। इनएक्सक्यूजेबल, इनएक्सक्यूजेबल जैसे कि आप क्या करते हो, किसी चीज के लिए एक्सक्यूज दे देते हो। मम्मी पूछती है बेटा कहाँ पे था, मैं तो बाहर घूम रहे थे, बट आपने बोल दिया टायर पंचर हो गया था बाइक का, बट ऐसी कोई चीज इसके लिए आपको एक्सक्यूज ना दे पाओ, इनएक्सक्यूजेबल हो, that which can not be excused, ठीक है। एक्सप्लिकेबल का मतलब होता है कोई चीज को एक्सप्लेन करना। अब इसके आगे भी इन लग गया मतलब अपोजिट मीनिंग, तो मतलब जो चीज कभी एक्सप्रेस नहीं हो सकती, अवर्णनीय, which can not be explained. Explicit, explicit का मतलब भी होता है क्लियरली एक्सप्रेस करना, फिर इसके आगे इन लग गया तो भाई कोई भी चीज जो जिसको आप सही से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, not definitely और क्लियरली एक्सप्रेस्ड, सेम है। फिर ये एक्सप्रेसिबल आ गया, ये भी अवर्णनीय, तीनों सेम ही है, ठीक है, तीनों सिनोनिम है। तो इनएक्सप्रेसिबल मतलब जिसे आप सही से एक्सप्रेस नहीं कर सकते शब्दों में या कैसे भी एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड इस पूरे पेज का वो ये है, स्टार मार्क कर लो। इनफेलिबल, कई बार एग्जाम में आता है। इनफेलिबल वो पर्सन है जो कभी भी कोई मिस्टेक नहीं करता, कभी भी कोई गलती नहीं करता, इसी पर्सन को हम बोलते हैं ये बंदा कभी भी कोई फॉल्ट नहीं करता, तो ये होता है फॉल्टलेस। इनफेलिबल, फॉल्ट नहीं करता तो इसे हम बोलोगे फ्लॉलेस। ये जो मैं लिख रहा हूं ना, मैं ऐसी कोई आपके आगे बकवास नहीं कर रहा, ये सब एग्जाम में आता है, फॉल्टलेस, फ्लॉलेस, इसी को आप बोलते हो impeccable. Impeccable, I M P E double C A B L E, impeccable. तो इनफेलिबल का मतलब ये होता है, ठीक है। इन्फेंटिसाइड, जब आप जब छोटा बच्चा जैसे पैदा होता है, इन्फेंट होता है, बिल्कुल छोटी शिशु व्यवस्था में होता है, उसी में उसकी साइड हो जाए, साइड का मतलब होता है किलिंग, तो किलिंग ऑफ एन इन्फेंट उसको हम बोलते हैं, शिशु हत्या को हम बोलते हैं इन्फेंटिसाइड, ठीक है। नेक्स्ट है इन्फेक्शियस। अब कोई डिजीज से आप लोग इन्फेक्ट हो गए हो तो उसे बोलेंगे infectious. A disease which spreads through air and water, जो संक्रामक हो, जो फैल जाए, जिससे कोई ना कोई इन्फेक्ट हो जाए, एक ऐसी बीमारी को हम बोलेंगे disease which spreads through air and water is called infectious, ठीक है, इन्फेक्शियस डिजीज है। इनफ्लेमेबल, इनफ्लेमेबल मतलब क्या होता है, जो बहुत जल्दी आग पकड़ ले, बच के रहना यार, ये जो सैनिटाइजर है ना, इसको आप हाथ में यूज करते हो, आराम से करना, आग के पास मत जाना, ये इनफ्लेमेबल है, विच कैचेस फायर इजीली, उसके पीछे लिखा होता है सैनिटाइजर के पीछे इनफ्लेमेबल, ठीक है, जो जल्दी से आग पकड़ ले। आ जाइए नेक्स्ट है आपका क्या, नेक्स्ट है इनइमिटेबल। इनइमिटेबल का मतलब होता है जो चीज, देखो imitate, I M I T A T, imitate का मतलब होता है किसी चीज को कॉपी करना। अब सोचो इसी के आगे लग गया I N, मतलब अपोजिट मीनिंग, तो इनइमिटेबल का मतलब होता है जिसे कॉपी नहीं किया जा सकता, इनकैपेबल ऑफ बीइंग इमिटेटेड, जिसे हम कॉपी नहीं कर सकते, ठीक है। इंसेक्टिसाइड, जो किसी इंसेक्ट को मार दे, अ सब्सटेंस, कीटनाशक, जो a substance that kills insects. Insolvent, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, इंसॉल्वेंट का मतलब होता है बैंकरप्ट, जो अपने कर्जे नहीं दे सकता, दिवालिया निकल गया, person who is unable to pay his debt. D B T, B silent होता है, डेट बोलते हैं कर्ज। इंसरेक्शन, अब आपने अपनी सरकार के खिलाफ कर दी बगावत, आपने हथियार उठा लिया, तो rising in arms against an established government, बगावत कर देना, ठीक है। इंटरसीड, भाई आपको करना है, आपने दोनों एग्जाम क्लियर कर लिए और आपको कहीं पे सिफारिश लगानी है, तो इंटरसीड का मतलब होता है सिफारिश करना, plead to obtain a favour to save someone else, किसी के लिए सिफारिश करना, इंटरसीड करना, ठीक है, इंटरसीड। नेक्स्ट है इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट है भाई, इंटरसेप्ट वाले खड़े हैं, मतलब यहाँ पर रोक लगी हुई है, ये चीज मुझे ये साइट ना इंटरसेप्ट कर रही है, मैं इस साइट पे विजिट नहीं कर पा रहा, मतलब ये रोक लगा रही है, रोकना, टू चेक और स्टॉप ऑन वे, इंटरसेप्ट मतलब होता है रोकना। बहुत अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लीजिए, दोनों तीनों वर्ड इंपॉर्टेंट है। इंटरव्यू कॉन्स्पायर का मतलब होता है किसी के खिलाफ साजिश करना, षड्यंत्र रचना, कॉन्स्पिरेसी मतलब षड्यंत्र रचना। मेक और कैरी आउट सीक्रेट प्लानिंग, किसी के खिलाफ षड्यंत्र, षड्यंत्र इज एग्जैक्ट मीनिंग है इसका। इंटरव्यू कॉन्स्पायर का मतलब होता है षड्यंत्र करना कोई चीज, ठीक है। इंट्रोस्पेक्शन, जब आप, जैसे मेरे साथ हुआ, मैं दो तीन बार एग्जाम नहीं क्रैक कर पाया, तो मैंने क्या किया, मैं बैठ गया चुपचाप, मैंने सोचा कि भाई ऐसा क्या हो रहा है कि मैं एग्जाम नहीं कर पा रहा, ऐसी दिक्कत क्या हो रही है, एक दो नंबर से रह जा रहा हूँ, ऊपर वाला क्या चाह रहा है, मतलब कुछ बड़ा देगा और मेहनत करता हूँ, ये ये मेरी कमियां, यहाँ मैं लेजी हो रहा हूँ, ये मुझे ठीक करना। तो मैंने आप अपने आप को क्या किया मेरे भाई, मैंने इंट्रो, इंट्रोस्पेक्शन करके अपने आप को सेल्फ एग्जामिनेशन किया, मैंने सेल्फ एग्जामिन किया अपने आप को, examination E X A M I N A T I O N, self examination करना, आत्मनिरीक्षण करना, एग्जामिनेशन ऑफ सेल्फ थॉट और फीलिंग, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इनविंसिबल। इनविंसिबल मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको दोनों, इन ये रहा इनविंसिबल का मतलब होता है जिसे जीता ना जा सके, that which can not be defeated, जिसे जीता ना जा सके, ठीक है। इनविंसिबल, इन इनविजिबल, ये रहा, ये तो इनफिंसी है, सी आई है, ध्यान रखना, ये विजिबल, कोई चीज विजिबल है मतलब जो चीज दिखाई देगी। अब इनविजिबल I N लग गया मतलब अपोजिट, तो इनविजिबल मतलब जो अदृश्य है, जो चीज नहीं दिखाई दे सकती, that which can not be seen. Next है वल्नरेबल। वल्नरेबल का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा नाजुक, जो कभी भी टूट जाए, तो I N लग गया अपोजिट मतलब इनवल्नरेबल, जो जल्दी ना टूटे, इनकैपेबल ऑफ बीइंग हार्म्ड, मतलब सुरक्षित है, जल्दी नहीं टूटेगी।
रिकॉन्सिलेबल मतलब होता है संगत बना लो, हार्मनी मतलब एक साथ मिलजुल के करो, एक एग्रीमेंट आपस में मिलजुल के काम करना, रिकॉन्सिलेबल। आयर लग गया मतलब अपोजिट, तो इररिकॉन्सिलेबल मतलब होता है असंगत, impossible to fight agreement between दोनों, दोनों पार्टियों में इरिकॉन्सिलेबल है मतलब ये दोनों आपस में काम नहीं कर पाएंगे सही से, ठीक है, एक साथ एग्री होके काम नहीं कर पाएंगे। रिकवरेबल जिसे आप रिकवर कर सको दोबारा से कोई चीज मिल जाए आपको। इरिकवरेबल मतलब वापस ना मिल सकने योग्य, मतलब जो चीज आपको वापस ना मिल पाए, that which can not be recovered, ठीक है। 276 हो गए हमारे। अब आगे देखते हैं, एक और चीज बता रहा हूँ बीच में, देखो इंग्लिश है ना यार, इंग्लिश का इंग्लिश में ही आएगा, चाहे आपका एसएससी हो, डी ट्रिपल एस बी हो, बैंकिंग हो, चाहे कोई भी हो। ये बुक इंपॉर्टेंट है, इसके लिए इसकी सीरीज करा रहा हूँ। जब ईडीएम्स भी खत्म हो जाएंगे, सब हो जाएंगे, तो ब्लैक बुक कराऊंगा बहुत जबरदस्त तरीके से। मगर एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि जब इंग्लिश का इंग्लिश में आएगा तो आप इंग्लिश का इंग्लिश में ध्यान दो। ये ना कि इंग्लिश का डायरेक्ट हिंदी बनाते हो तो हिंदी में कुछ भी लिख देंगे, तो हिंदी पे ज्यादा ध्यान मत देना, बट एक रेफरेंस के लिए समझ लेना, ठीक है। इरिपेरेबल का मतलब क्या होता है? इरिपेरेबल का मतलब होता है, देखो रिपेयर, रिपेयरेबल, रिपेयरेबल का मतलब क्या होता है? जो चीज रिपेयर हो पाए, और इस रिपेयर के आगे लग गया आपका I R, I R लग गया, प्रीफिक्स लग गया, तो मतलब इसने इसका मतलब बदल दिया, इसका मतलब अपोजिट कर दिया। तो incapable of being repaired, that can not be repaired, जो चीज रिपेयर ना हो पाए, that can not be repaired, जो चीज रिपेयर्ड ना हो पाए उसे हम बोलेंगे इरिपेयरेबल, ठीक है। रिवोकेबल मतलब होता है जो चीज चेंज हो जाए, इरिवोकेबल मतलब जो चीज कभी चेंज ना हो पाए, that can not be altered, altered मतलब होता, अल्टर मतलब होता है परिवर्तन लाना, तो that which can not be altered, जो चीज कभी चेंज ना हो पाए, जिस पर परिवर्तन ना हो पाए, ठीक है। इटिनरेंट स्टार मार्क कर लेना, कई बार एग्जाम में। इटिनरेंट मतलब होता है जो पर्सन इधर से उधर ट्रेवल करता है, घुमक्कड़, one who travels from place to place, ठीक है। अखबार को हम इंग्लिश में बोलते हैं जर्नल, एक न्यूज़पेपर, तो न्यूज़पेपर और magazine that deals with a particular subject और प्रोफेशन एक्टिविटी, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम अखबार कहते हैं, ठीक है ना। जर्नल बेसिकली सिनोनिम है न्यूज़पेपर का ही, ठीक है। कुछ प्रोफेशनल चीजें निकलती है जैसे कि फोर्ब्स की, या कुछ ऐसे हमारे घर में भी आते थे ना गृह लक्ष्मी, तो उसमें सारे खाना बनाने की चीजें ये सब गिवन होते थे। तो एक पर्टिकुलर मैगजीन, एक पर्टिकुलर न्यूज़पेपर जो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को टारगेट करे, वो चीज, ठीक है। जक्स्टापोज, जक्स्टापोज का मतलब होता है जब आप चीजों को क्या करें, एक एक करके लगाएं। जैसे कि आपने बोला एक बुक इधर लगाता हूं, एक बुक इधर, एक बुक इधर, एक बुक इधर, फिर एक बुक इधर, एक बुक इधर, तो placing a thing beside another, बगल बगल में चीजें रखना। जक्स्टापोज मतलब प्लेसिंग अ थिंग्स, एक मैनर में रखना चीजों को, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका लागून। लागून का मतलब क्या होता है? लागून का, लागून का मतलब होता है salt water lake separated from the sea by sand banks, कि जो सॉल्ट वाटर लेक है, ये री लेक, ये सेपरेट हो रही है किसके through, from the sea by sand banks. ये तो नॉर्मल है, आपको पता ही होगा, समुद्र ताल जिसे कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लेक्सिकोग्राफर, स्टार मार्क कर लिया। लेक्सिकोग्राफर कौन होता है? जो डिक्शनरी को कंपाइल करता है, बेसिकली जो डिक्शनरी बना रहा है, जो डिक्शनरी को कंपाइल कर रहा है, a person who compiles a dictionary, शब्दकोश बनाने वाला, ठीक है, जो डिक्शनरी बना रहा है बेसिकली, ठीक है ना, लेक्सिकोग्राफर है। नेक्स्ट है आपका लिंग्विस्ट। लिंग्विस्ट वो होता है जो बहुत ज्यादा, एक से ज्यादा भाषाएं बोले, फॉरेन लैंग्वेजेस बोले, one who speaks many foreign languages, ठीक है, विदेशी भाषा वगैरह बोले, ठीक है ना। लॉजिक, लॉजिक भाई लॉजिक का मतलब होता है तर्क, ठीक है, जैसे आपकी logical reasoning, the science of reasoning, देखो आ गया तर्क, द साइंस ऑफ रीजनिंग, ठीक है। नेक्स्ट आइए मेडनहुड। मेडनहुड का क्या मतलब है मेरे भाई? मेडनहुड का मतलब होता है कुंवारापन, ठीक है, महिलाओं का मतलब बेसिकली मेडनहुड उसको बोलेंगे जब एक जो फीमेल है, जो लड़की है, वो शादी से पहले जो उनकी स्टेट है उसे हम बोलेंगे, ठीक है ना, शादी से पहले मतलब कुंवारापन, ठीक है, मेडनहुड। तो the state of being unmarried of a girl, ठीक है ना, शादी से बात करनी, शादी से पहले का, उससे हम बोलेंगे कुंवारापन लड़की का, मेडनहुड, ठीक है। मैमल्स, मैमल्स कौन होते हैं भाई? मैमल्स वो होते हैं जो बेबीज को बर्थ देते हैं और जिनका बेबीज जो होता है वो फीड करता है मिल्क पे, ठीक है ना। एनिमल्स, वो एनिमल्स, ठीक है ना, एनिमल्स भी कह लो, उसमें ह्यूमन बींग्स भी आ जाते हैं क्योंकि उनको भी मैमल्स माना जाता है। तो animals which give birth to babies and feed them with their milk, ठीक है। मैनुस्क्रिप्ट, मैनुस्क्रिप्ट मतलब मेनू, मेनू का मतलब होता है हाथों, मैनुस्क्रिप्ट मतलब हाथों से लिखा जाए, ठीक है ना, हस्तलिपि, मैटर रिटन बाय हैंड। जैसे कि आपका समझ लो मैं नोट्स बना रहा हूँ, अभी मैंने आपको एक मैंने वीडियो डाली थी DSSSB पटवारी की, उसमें मैंने GNCTD act पढ़वाया क्योंकि पटवारी बी जो सेक्शन है उसके लिए कहीं से अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने अपने हाथों से नोट्स बनाए, तो वो मैनुस्क्रिप्ट ही थे। मैरिटिसाइड, मैरिटिसाइड का क्या मतलब होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको दोनों को देख लेना। देखो साइड इज फॉर किलिंग, पहले तो मैं आपको एक चीज समझा दूं, ठीक है। पेट्री, अगर मैं बोलूं पेट्रीसाइड, तो पेट्रीसाइड का मतलब होता है पी फॉर पापा, तो पापा की हत्या, किलिंग ऑफ फादर, ठीक है। वहीं अगर बोल दूं मैट्रीसाइड, देखो मैट्रीसाइड, मैट्रीसाइड, साइड मतलब होता है किलिंग, MAT, तो एम फॉर मदर याद रखना, किलिंग ऑफ मदर, माँ की हत्या, ठीक है। बट अगर मैं इसी को बोल दूं मैरिटिसाइड, मैरिटिसाइड, ठीक है, MARITICID, तो mariticide, cide is for killing है, मैरिटिसाइड ये होगा किलिंग ऑफ हस्बैंड, पति की हत्या, तो ये मैरिटिसाइड है, पति हत्या। मैंने तीनों बता दिया आपको, ध्यान रखना। और फ्रेट्रीसाइड लिखा हो कहीं पे, fratricide FRATRICID, तो ये होती है ब्रदर की हत्या। कहीं पे लिखा हो regicide, REGICID, तो रेजिसाइड मतलब आर फॉर राजा की हत्या, किंग की हत्या। सिनिसाइड की स्पेलिंग है SINICID। थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, राइटिंग की दिक्कत मत लेना, दो तीन बार वीडियो को देखोगे दिमाग में छप जाएगा, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ भाई, ठीक है। तो मैरिटिसाइड का मतलब क्या होता है, पति हत्या, किलिंग ऑफ वंस हस्बैंड। आगे ये जो मदर वाला बता रहा हूँ ना, ये भी आ जाएगा देखो। मार्टियर, मार्टियर स्टार मार्क कर लेना, मतलब होता है शहीद, जो अपने देश के लिए कुर्बान हो जाए, one who dies for a noble cause, शहीद हो जाए, ठीक है ना। मैस्क्यू, मैस्क्यू मतलब होता है एक परफॉर्मेंस, एक ड्रामा, ठीक है, डांस का ड्रामा, प्ले और dramatic performance in words with music, dance and fine costumes, ठीक है, डांस ड्रामे को हम बोलते हैं मैस्क्यू, ठीक है, मैस्क्यू नहीं मैस्क। नेक्स्ट है मैसेकर। मैसेकर का मतलब होता है यार कार्नेज हो गया, carnage, C R C A R N A G, carnage मतलब होता है बहुत ही ज्यादा मात्रा में जब लोगों को मार दिया जाए, killing of large number of people is called massacre या कार्नेज, ठीक है। इसको आप बोल सकते हो चारों तरफ क्या हुआ, होलोकास्ट हो गया, H O L O C A U S T, holocaust हो जाना मतलब बहुत ज्यादा लोग मर गए, अफरा तफरी हो गई, बहुत लोग, डिस्ट्रक्शन हो गया, इन नंबर ऑफ लोग मर गए हैं, ठीक है ना। इसलिए तो ध्यान रखना, killing of large number of people, दो सिनोनिम बता दिया मैंने, कार्नेज, होलोकास्ट, ध्यान रखना, ठीक है ना, मैसेकर। नेक्स्ट है मेटेरियलिस्ट। कहते हैं ना यार पैसों के पीछे बस भागो। मेटेरियलिस्ट मतलब वो लोग होते हैं जो मनी को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। A person for whom money is the most important consideration. तो भाई ये तो बड़ा मेटेरियलिस्टिक है, ये तो ऐसे बोलते हैं ना मेटेरियलिस्टिक है, मतलब इसको तो ऑडी पसंद है, ये पसंद है, पैसा ही पसंद है, जहां पैसा वहीं भागता है, तो वो मेटेरियलिस्टिक हो जाते हैं। तो मेटेरियलिस्ट मतलब वो पर्सन जो मनी को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे। नेक्स्ट है मैटिंस। जो हम मॉर्निंग में प्रेयर करते हैं उसे हम बोलते हैं मैटिंस। एम फॉर मॉर्निंग से याद रख लेना, सुबह की प्रार्थना, अभी आपका इवनिंग की प्रार्थना भी आएगा आगे, मॉर्निंग प्रेयर। नेक्स्ट है मैट्रीसाइड। देखो मैट्रीसाइड आ गया, माँ, एम फॉर मदर, तो killing of one's own mother is called matricide, ठीक है। एक याद कर लेना, मैट्री और मैरिटिसाइड में कंफ्यूज मत होना, एक याद कर लो मैट्री वाला मदर वाला, तो वो अपने आप याद हो जाएगा। मैट्रीमोनी, मैट्रीमोनी की साइट में जाएंगे, मतलब जहां पे मैरिज होती है उस वाली साइट में जाएंगे मैट्रीमोनी में, ठीक है। मैक्सिम आ गया, लो इसी की नहीं आगे आएगा जिसकी बात मैं कर रहा था। मैक्सिम, मैक्सिम का मतलब होता है कोई कहावत, जैसे कोई स्टेटमेंट लोग बोल देते हैं अरे ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, तो क्या कहावत है, short statement of a general truth, basically वो ट्रुथ ही है तो भी तो कहावत बनी हो, ठीक है। मेमेंटो, मेमेंटो यार आप अब आप जा रहे हो, कोई बंदा आर्मी में जा रहा है, कोई भी कहीं पे भी जा रहा है, तो यार अपना कोई मेमेंटो दे दो, अपनी कोई निशानी तो दो। तो something kept to remember place और इवेंट, किसी को याद रखना है, कोई इवेंट को याद रखने की कोई आपका क्या है, कोई निशानी, ठीक है ना, मेमेंटो। नेक्स्ट है मर्सिनरी। मर्सिनरी का मतलब होता है जब पैसे दे के लोग बुलाए जाएं, जैसे कि आप देख रहे हो ना मर्सनरीज आए, बेसिकली मर्सनरीज वो लोग होते हैं जो किसी ट्रूप्स हों, बेसिकली आर्मी के लोग हों, या आप कह लो कि कोई बहुत ज्यादा कोई डिफेंस में लोग हो जो रिटायर हो जाते हैं या फिर उनको निकाल दिया जाता है और वो मर्सनरीज बन जाते हैं, मतलब फिर वो पैसों के लिए काम करते हैं, वो कैसे भी प्रोटेक्शन दे सकते हैं, किसी की हत्या कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो लिखा हुआ है ये नहीं होगा, ये ध्यान मत देना, ये गलत है, ठीक है। One who acts for money, ठीक है ना, जो मनी के लिए काम करते हैं।
मेटामॉर्फोसिस मतलब होता है, मेटामॉर्फोसिस मतलब होता है जब आपकी अपीयरेंस में बिल्कुल चेंज हो जाए। पहले जब कोई जानवर होता है तो वो छोटा समझ लो एग में होता है, फिर वो एग से बाहर निकल के कोई इन्फेंट के रूप में होता है, फिर वो बड़ा बड़ा पूरा परिवर्तन हो जाता है। That is called metamorphosis, complete change in appearance. Next है मेटिकुलस। मेटिकुलस का मतलब होता है मेरे भाई painstaking, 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 P A I N S T A K I N G. Painstaking का मतलब होता है, मेटिकुलस का मतलब होता है जो बहुत ही सावधानी पूर्वक से अपना काम करता है, छोटी छोटी बातों को ध्यान रखते हुए, एक्सपर्ट होता है, एक तरीके का एक्सपर्ट, डेक्स्ट्रस है, dexterous, D E X D E X T E R O U S, dexterous है मतलब स्किलफुल है, छोटी छोटी चीजों को ध्यान रखते हुए काम करेगा। मेटिकुलस मतलब very particular about small details, okay, painstaking भी कहते हैं इसको, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है आपका माइग्रेशन। माइग्रेशन का मतलब क्या होता है? माइग्रेशन का मतलब होता है प्रवास, movement from one country to another. पहले आप इस कंट्री में थे, अब वहां से माइग्रेट होकर आप यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है ना। जब बोला जाता है ना ये तो माइग्रेटेड लोग हैं, ये पहले दू, दूसरी जगह थे, अब ये यहाँ पर आ गए, ठीक है। Movement from one country to another, ठीक है ना। मिस एंड्रिस्ट, मिस एंड्रिस्ट, देखो एंड्री, पहले तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, एंड्री और एक होता है गाइनी, एक होता है गैमी। देखो A N D R Y, andry, andro, andro या एंड्री, ये होता है मेल्स के लिए, ये एक रूट वर्ड है मेल्स के लिए। जी वाई एन ए, ये गाइनी वे जो रूट वर्ड है वो है फीमेल के लिए, और गैमी रूट वर्ड होता है मैरिज के। नोट कर लेना या ध्यान से वीडियो को देख लेना, ठीक है। फिर माइजो, मिस या माइजो का मतलब होता है हेटर, ये होता है नफरत के लिए, आपका रूट वर्ड बता रहा हूं, ठीक है। और ये होता है आपका एंथ्रो, वो था एंड्रो, ये है एंथ्रो, ये होता है ह्यूमन काइंड के लिए, मानवता के लिए, ह्यूमन काइंड के लिए, ठीक है। ये रूट वर्ड्स बता रहा हूं। अब देखिए ये सारे आपके यहीं पर ही कवर हो जाएंगे, ठीक है। देखो मिस एंड्रिस्ट, मिस, मिस ये रहा नीचे लिखा मिस या माइसो मतलब हेटर, तो हेटर ऑफ एंड्रिस्ट, एंड्रिस्ट बन गया। देखो आईएसटी जिस वर्ड के पीछे लग जाए वो डिनोट करता है पर्सन को, वो पर्सन कहलाता है, ठीक है ना, कि भाई पर्सन है, मतलब एक ऐसा पर्सन जो नफरत करता है, उसमें आईएसटी जब भी लिखा हो तो पर्सन दिखा रहा है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, बस ध्यान रखना। तो एंड्रो का बनाया इन्होंने एंड्रेस, देखो एंड्रो आ रहा है, तो हेटर, एंड्रो मतलब मेल्स, तो माइजी मतलब हेटर, तो hater of males, one who hates males is called misandrist, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ मिस एंथ्रोप, तो मिस का मतलब है हेटर, ये लिखा हुआ हेटर ऑफ क्या, एंथ्रो का मतलब है ह्यूमन काइंड, मैन काइंड, मानवता, तो आ हेटर ऑफ मैन काइंड, मानवता द्रोही is called misanthrope. Clear हो गए दोनों। नेक्स्ट आ जाओ माइजो, माइजो का मतलब क्या होता है, माइजो का मतलब है हेटर, तो और गैमिस्ट, आईएसटी तो पर्सन के लिए लगा, भूल जाओ। गैमी, गैमी, जी, गैमी ये रहा आपका, जी ए एम वाई को उन्होंने जी ए एम आई कर दिया, लिखने में जब I S T add होता है तो वाई आई पे कन्वर्ट हो जाता है, वो सब छोड़ो आप, ठीक है। तो गैमी हो गया आपका मैरिज में, तो miso hater of marriage, hater of marriage बन गया। इसमें याद क्या करना था, विवाह से घृणा करने वाला, नेक्स्ट है माइसोगाइनिस्ट। अब आप ये लोग खुद ट्राई करो आप लोग। माइसो का मतलब हेटर, हेटर, गाइनी, गाइनी का मतलब क्या होता है? फीमेल, तो hater of female, hater of women kind, महिला से घृणा करने वाला इज माइसोगाइनिस्ट। फिर माइसो का मतलब क्या होता है? हेटर। लॉजी का मतलब होता है लर्न करना, एल फॉर लर्न करना, तो ज्ञान से घृणा करने वाला, hater of learning is called misologist. देखो इतनी इजीली कवर हो गए। वीडियो अच्छी लग रही हो तो बिल्कुल लाइक कर लेना मेरे भाई, शेयर कर देना, पता नहीं वीडियो पहुंचेगी लोगों तक नहीं पहुंचेगी। और ये टेलीग्राम चैनल है, प्लीज ज्वाइन कर लेना, VINAY KAKSHA, लिंक डिस्क्रिप्शन में। कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने से फायदा क्या है, देखो एक फैमिली बनेगी हमारी। दूसरा फायदा ये है कि उसी में आपको इसका पीडीएफ मिलेगा जिसमें ऑन रिटर्न चीजें होंगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका माइसोनिस्ट। माइसो, फिर माइसो मतलब हो गया हेटर, निस्ट मतलब हेट, निस्ट मतलब होता है नई चीजें, तो हेटर ऑफ न्यू थिंग्स, ठीक है। पुरातनवादी, जो पुरानी चीजों का ही मतलब उसी में इंक्लूडेड रहता हो, पुरानी चीजों में लगा रहता हो, उसे नई चीजें ना पसंद हो, hater of new things is misogynist, ठीक है। मिशनरी, मिशनरी मतलब होता है एक पर्सन जो आपके क्रिश्चियन रिलीजन की चीजें पढ़ाता है, धर्म प्रचारक, person sent to teach Christian religion, ठीक है। मोनेस्ट्री, मोनेस्ट्री मतलब मठ, जहां पे जो मॉन्क्स होते हैं जिन्होंने सब कुछ त्याग रखा होता है, मॉन्क्स वो संन्यासी बेसिकली वो रहते हैं वहां पे, वहां पे लिव करते हैं। Place where monks live is called math monastery, ठीक है। मोनोगैमी, देखो मैंने आपको एक बहुत पहले बताया था, मोनो का मतलब होता है सिंगल, एक, मोनो मतलब एक, बाय, बाय मतलब होता है टू, ठीक है। तो मोनोगैमी, गैमी का मतलब है मैरिज, मोनो का मतलब क्या है, मोनो का मतलब होता है सिंगल, तो सिंगल मैरिज प्रथा, एक पत्नी प्रथा, the practice of keeping only one wife, ठीक है। मैं इस चीज को और बोलना चाहूंगा, इस बुक में थोड़ा सा गलत गया हुआ है, इसका मतलब होता है मोनोगैमी मतलब वन मैरिज सिस्टम, उसमें एक पत्नी एक हस्बैंड रख सकती है, मतलब जो नॉर्मली होता है, और एक हस्बैंड एक पत्नी रख सकता है। The practice of keeping only one wife oblique only one husband, दोनों हो सकते हैं, ठीक है। थोड़ा आधा दिया हुआ है, मैं करेक्ट करना चाहूंगा, विश्वास हो तो ध्यान रखना, वरना आप गूगल कर लीजिए। नेक्स्ट है मॉर्टल। मॉर्टल का मतलब होता है घातक, deadly, subject to death, deadly, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा मॉर्चुरी। मॉर्चुरी का मतलब होता है मॉर्चुरी जहां पर डेड बॉडीज को, जब डेड बॉडीज का पोस्टमार्टम करा जाता है पता लगाने के लिए कि डेथ कैसे हुई। पोस्टमार्टम क्या होता है, जब पता लगाया जाए पुलिस के द्वारा, मतलब पुलिस बोलती है कुछ डॉक्टर वगैरह को इस चीज का पोस्टमार्टम करिए, पता लगाइए कि डेथ ऑफ कंसर्न क्या था। तो पोस्टमार्टम से पहले जहां पर डेड बॉडीज को रखा जाता है वहां को हम, वो उस जगह को हम बोलते हैं mortuary, a place where dead bodies are kept before postmortem, ठीक है। म्यूटिलेशन मतलब होता है शरीर का अंग काटना, कटिंग ऑफ बॉडी पार्ट्स। जैसे समझ लो ये एक पर्सन है तो इसके हाथ में जहर फैल गया तो ये पोर्शन काटना पड़ा डॉक्टर को, डेट is called क्या, शरीर के अंग को काटना, कटिंग ऑफ बॉडी पार्ट्स, ठीक है। नेव, नेव का मतलब होता है बिल्कुल सीधा साधा इंसान जो किसी की बातों में आ जाए, having natural simplicity of nature.
नारकोटिक्स, नारकोटिक्स मतलब नारकोटिक्स आपको पता ही है, नशीली दवाइयां, मेडिसिन that induces sleep, नशीली दवाइयां करोगे तो नींद ज्यादा आएगी। नेचुरलिज्म, नेचुरलिज्म मतलब प्रकृति से रिलेटेड है, नेचर से रिलेटेड है। एडहेरेंस और attachment to what is natural, जो जो नेचुरल हो, जो हमें प्रकृति से मिले, ठीक है। न्यू मतलब, न्यू मतलब नया, और गैमी का मतलब मैंने बताया था, गैमी का मतलब होता है मैरिज, ठीक है। तो जिसकी नई नई शादी हुई हो, one who is recently married, new gamist. Nepotism, nepotism का मतलब होता है जब कोई भाई भतीजावाद को निभाए, मतलब जैसे आपकी फिल्म इंडस्ट्री में होता है, किसी की बेटी है जो बड़े एक्टर की बेटी है तो उसे जल्दी फिल्म मिल जाएगी, किसी का कोई रिलेटिव है उसे जल्दी मिल जाएगा, नेपोटिज्म। और ये अपना पॉलिटिक्स में भी देखा जाता है, हर जगह ही देखा जाता है। तो, तो भाई भतीजावाद, undue favour shown to one's own relatives को लोग अपना आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। न्यूरोटिक, न्यूरोटिक का मतलब होता है बहुत ज्यादा वरीड होना, वरीड, जो बहुत ज्यादा वरीड हो, एक्सेसिव, सेंसिटिव, एंशियस और ऑब्सेसिव, बिल्कुल क्या हो, वरीड है, बिल्कुल चिंतित है, ओके। का न्यू फैंगल्ड, न्यू फैंगल्ड का मतलब क्या होता है, नई अनजानी चीज, जो चीज आपके लिए नहीं है, जिससे आप फैमिलियर नहीं है, आप उस चीज को नहीं जानते, अब आप उस चीज को सीखोगे या देखोगे, जो चीज आपके लिए नहीं है। कोई बुक लेकर आते हो तो बुक आपके लिए नहीं होती है, फिर आप पढ़ते हो, तो न्यूली डेवलप्ड और अनफैमिलियर चीज हो, नई अनजानी चीज, newly fangled, new, newly fangled, new fangled. Nonentity, nonentity मतलब होता है जिसकी कोई इंपॉर्टेंस ना हो, पर्सन ऑफ नो इंपॉर्टेंस, यार इसकी तो कोई महत्व ही नहीं है, इसका तो नॉन एंटिटी कहेंगे उसे, ठीक है। नॉन पैरल, नॉन पैरल मतलब होता है जिस, जैसे कि दो पर्सन है, एक ये है और एक ये है, तो दोनों की बराबरी नहीं है, दोनों इक्वल नहीं है, तो नॉन पैरेलल है, कंपेरेटिव नहीं है भाई, अलग अलग है ये, इनको कंपेयर नहीं कर सकते। पर्सन और thing which has no equal, ठीक है। नटोरियस, देखो एक होता है फेमस बंदा जो मशहूर है, नटोरियस का मतलब होता है बदनाम, गलत चीजों में जो फेमस हो, बदनाम हो, हैविंग एन इविल रेपुटेशन, खुकियात बदनाम, नटोरियस कहेंगे, ठीक है। Nuance, N U A N U A N C E, nuance का मतलब होता है छोटा सा डिफरेंस, बड़ा ही छोटा सा डिफरेंस हो किसी भी चीज में, subtle difference in colour, meaning etcetera, सूक्ष्म भेद is called nuance. Next है न्यूमिस्मेटिक्स। न्यूमिस्मेटिक्स का मतलब क्या होता है मेरे भाई? न्यूमिस्मेटिक्स का मतलब होता है कॉइन्स की स्टडी करने को हम बोलते हैं न्यूमिस्मेटिक्स, इंपॉर्टेंट है, एसएससी में कई बार आता है। नेक्स्ट है आपका क्या? नेक्स्ट है आपका नर्सरी। नर्सरी मतलब जहां बहुत सारे प्लांट्स हो, पौधाशाला, the place where young plants are grown. देखते नहीं वहां पे नर्सरी बंदे घूमने भी जाते हैं, कोई नई चीजें देखने भी जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए आपका नेक्स्ट क्या, ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट। ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट एक मेरा मुझे बहुत अच्छा वर्ड लगा। देखो कुछ लोग होते हैं, पहले तो एनलाइटमेंट का मतलब समझो आप, ठीक है। एनलाइटमेंट का मतलब होता है जब आप लोगों को सीख दो, लोगों को आप नॉलेज प्रदान करो, नई नई सीखे सीखे दो लोगों को, नई नई नॉलेज प्रदान करो, ठीक है।
अब कुछ लोग क्या होते हैं, कुछ लोग तो एनलाइटमेंट फॉलो करते हैं कि भाई लोगों को नॉलेज देते हैं चीजों की, ठीक है। और कुछ लोग क्या होंगे, कुछ लोग ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट होते हैं, वो लोगों को नहीं बताना चाहते, लोगों को अपनी नॉलेज नहीं देना चाहते। तो वो क्या होते हैं, person who is oppose to enlightenment, जो ज्ञान देने के विरोधी होती हैं, ज्ञान देना पसंद वो नहीं करते, ठीक है। ऑब्सिक्यूस बहुत ही प्यारा वर्ड है, स्टार मार्क करेंगे। ऑब्सिक्यूस का मतलब होता है जब किसी की डेथ हो जाती है तो आ, आ, अंतिम संस्कार करते हैं उसका, जो भी आप फ्यूनरल राइट्स परफॉर्म करते हो उसे हम बोलते हैं ऑब्सिक्यूस। नेक्स्ट ऑब्सोल्यूट। ऑब्सोल्यूट मतलब होता है जो चीज बहुत पुरानी हो चुकी है, अब प्रयोग में भी नहीं है, उसका यूज प्रयोग में नहीं है, बहुत पुरानी हो चुकी है, that which is no longer in use, अब वो यूज में नहीं है। नेक्स्ट आता है आपका octagon. Oct is for eight, oct is for eight. तो ऑक्टागन का मतलब होता है plane figure with eight sides and angle, जिसके आठ एंगल्स हो, आठ साइड्स हो, ठीक है। ऑलिगेर्की देखते हैं, ये तीनों वर्ड जो आ रहे हैं, तीनों चारों वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभी देखते हैं। ऑलिगेर्की स्टार मार्क। ऑलिगेर्की का मतलब होता है जब कुछ छोटे छोटे ग्रुप्स के लोग जो बहुत ज्यादा पावरफुल है उनके द्वारा सरकार चलाई जा रही है, a government by a small group of powerful persons. ये पावरफुल पर्सन समझ लो अंबानी, अडवाणी और बड़े बड़े जो लोग हैं, इन्होंने मिलके एक गुट बना लिया और यही गुट हमारी सरकार चला रहा है, डेट is called oligarchy. समझ गए, शुद्ध भाषा में समझा रहा हूँ बिल्कुल। अब आ जाओ एक रूट वर्ड डिस्कस करते हैं आप लोगों के साथ, ठीक है। ओमनी, ओमनी एक रूट वर्ड है, O M N I. Omni का मतलब होता है हर जगह, एवरीवेयर। इसका मतलब होता है सर्व, सर्व, सब जगह, एवरी एवरीवेयर, सब कुछ। इसी ओमनी को हम बोलते हैं ऑल, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। P O T E N T, potent का मतलब पोटेंट, पोटेंट से क्या बना है, पोटेंशियल। पोटेंट मतलब आपके अंदर कितना, कितने आप शक्तिमान हो, कितना आपके अंदर पोटेंशियल है, ठीक है, पोटेंशियल, पोटेंट मतलब आप समझ गए जो मैं कहना चाह रहा हूं, ठीक है। अब आइए, अब हम चीजों को थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है ना। पहला वर्ड आता है ओमनीफॉर्म। ओमनीफॉर्म, ओमनी मतलब ये रहा रूट वर्ड, ओमनी मतलब एवरीवेयर या ऑल। तो जो बंदा ऑल, ऑल शेप्स वाला हो, वो कोई भी फॉर्म बना सकता है, अपनी कोई भी शेप कर सकता है, कोई भी शेप ले सकता है, कोई भी फॉर्म ले सकता है। तो ओमनी फॉर्म, ओमनी जीन्स, नीचे के जितने वर्ड्स है वो सारे गॉड को जाते हैं एक तरीके के, ठीक है। देखो कैसे ओमनी फॉर्म मतलब सर्वाकृतिक, कैसे, हैविंग एवरी फॉर्म और शेप, सारी फॉर्म, ऑल, ओमनी मतलब ऑल, फॉर्म मतलब ऑल शेप, ऑल शेप हो गया, ठीक है। ओमनी जीनियस, ओमनी मतलब ऑल, जीनियस मतलब क्या होता है, जीनियस मतलब होता है G E N O U S है, वो जीनियस नहीं है, G E N I U S नहीं है, G E N O U S है। जीनियस मतलब होता है सारे प्रकार का, तो सब प्रकार का, कंप्राइजिंग ऑल काइंड, ठीक है। और ये तीनों वर्ड आपके भगवान के लिए होते हैं, देख लेते हैं। ओमनी मतलब ऑल, सर्व, एवरी, पोटेंट मतलब पोटेंशियल, तो ऑल पावरफुल, पोटेंट मतलब पावरफुल, जिसमें सर्वशक्तिमान, जो बहुत ज्यादा पावरफुल हो। ऑल पावरफुल कौन होता है, गॉड होता है, गॉड होते हैं, ठीक है। ओमनी प्रेजेंट, ओमनी क्या है, ओमनी मतलब ऑल प्रेजेंट, जो हर जगह प्रेजेंट है, प्रेजेंट एवरीवेयर, गॉड होता है।
ओमनिशियंट, ओमनिशियंट मतलब होता है ज्ञान, जो सर्वज्ञानी हो, नोइंग एवरीथिंग, वो गॉड होता है। तो ये तीनों वर्ड याद रख लेना, भगवान को समर्पित है ये, तो ये तीनों वर्ड याद रखना आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ओपेक, ओपेक मतलब होता है यार जहां से आप, जैसे ये, ये आप खड़े हो, ये मैं खड़ा हूं और यहाँ पे मैंने एक ओपेक पर्दा लगा दिया, ना आप मुझे देख सकते हो ना मुझे, जहां से लाइट पास ना कर पाए, ठीक है। अपारदर्शी, that which can not be seen, तो जब लाइट ही पास नहीं होगी तो हम देखेंगे कैसे। ऑप्टिमिस्ट, ऑप्टिमिस्ट मतलब होता है आशावादी, जो अपने फ्यूचर को लेके बड़ा होपफुल हो, मेरे फ्यूचर में तो सब बढ़िया होगा, ठीक है। Person who looks at to the bright side of things, आशावादी। इसी का उल्टा होता है, इसी का उल्टा बता रहा हूं क्या होता है वो, pessimist, P E double S I M I S T, P E double S I M I S T, pessimist का मतलब होता है निराशावादी, जो अपने फ्यूचर को लेके ब्राइट नहीं हो, उसको लेके मेरे फ्यूचर में तो सब गलत ही होगा, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ओरेटर। ओरेटर का मतलब होता है अच्छा वक्ता, जिसकी आर्ट ऑफ स्पीकिंग जो है वो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छे से बोलता है। Art of speaking, one who makes eloquent मतलब आर्टिकुलेट है, articulate, A R T I C U L A T E T. जो वर्ड लिख रहा हूँ एसएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, ये सीडीएस वीडीएस हर चीजों के लिए। One who makes an eloquent public speech, जो बहुत अच्छा बोलता हो, आर्टिकुलेट हो, बोलने की कला कहते हैं ना, जिसका बोलने की कला बहुत अच्छी है, मतलब एक ईडियम भी लिख लो भाई आप, क्या हो गया सर बार बार पता नहीं क्या क्या करा रहे हैं, लिख लो gift of gab. Gift of gab का मतलब होता है जिसकी आर्ट ऑफ स्पीकिंग, बोलने की कला बहुत अच्छी है, तुम्हारे भाई की भी अच्छी है, ऐसा बचपन में लोग कहते थे, अब नहीं पता, ठीक है। ऑर्चार्ड, ऑर्चार्ड मतलब क्या होता है, फलों का बगीचा, garden of fruits. Orphan, orphan मतलब अनाथ, a child whose parents are dead. Ostracize मतलब होता है जिसको आप समाज से बैनिश कर दो, B A N I S H, आपने इसको टर्मिनेट कर दिया, बैनिश कर दिया, अब आपने बोला इसको बॉयकॉट करो, समाज से बाहर निकाल दो, टू टर्न ऑफ सोसाइटी, बाहर निकाल दिया समाज से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ओविपेरस। ओविपेरस का मतलब होता है जो लोग डायरेक्ट, मतलब एक समझ लो ओविपेरस एनिमल्स है, तो वो मैं एनिमल्स की बात बताता हूँ जो एग्स देते हैं फिर बच्चे होंगे, पहले एग्स होंगे, डायरेक्ट यंग वंस को जन्म नहीं देते वो, ठीक है। तो अंड प्रजनक, bearing eggs not young ones, ठीक है ना। पैसिफिस्ट, पैसिफिस्ट, पैसिफिस्ट का देखो पी ए सी, देखो पहले तो पैसिफाई का मतलब समझो, P A C I F I, pacify का मतलब होता है जो बड़े शांत रहते हैं, काम रहते हैं, ठीक है। तो पैसिफिस्ट का मतलब होता है शांति दूत, जो चाहते हैं कि शांति बनी रहे भाई, झगड़ा वगड़ा ना हो। A person who believes in the total abolition, abolition मतलब खत्म, बिल्कुल वॉर नहीं होनी चाहिए, एबोलिशन ऑफ वॉर, बिल्कुल वॉर नहीं होनी चाहिए, सिर्फ शांति रहे, पीस रहे, ठीक है। Pageant, P A G E A N T, pageant का मतलब होता है तमाशा, लीला, कोई तमाशा या कोई लीला, इलेबोरेट पब्लिक स्पेक्टिकल, ठीक है ना। कोई भी तमाशा या कोई भी लीला वो हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, पेजेंट। जैसे यार क्यों तमाशा लगा रहे हो, ठीक है, तो इलेबोरेट पब्लिक स्पेक्टिकल ये कहते हैं चलो वहां पर चलो तमाशा लगा है, वहां जाके देखेंगे, तो वो वाला। नेक्स्ट है आपका पैलेटेबल। पैलेटेबल आइए, पैलेटेबल का मतलब होता है कोई फूड या कोई भोजन जो बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट हो, फूड और drink that has a pleasant taste, स्वादिष्ट, अच्छा वर्ड है, याद कर लेना। पैनाशिया तो कई बार रिपीट होते हैं, ये ये तीनों रिपीट होते हैं, ठीक है। पैनाशिया का मतलब होता है रामबाण, a remedy for all kind of disease. जैसे बोले यार ये चीज बीमारियां तो ठीक नहीं हो पा रही, अब पैनाशिया है, इसी से रामबाण है, इसी से सब कुछ ठीक होगा, तो remedy for all kind of diseases. Next है आपका पेंडिमोनिक। पेंडिमोनिक का मतलब क्या होता है मेरे भाई? पेंडिमोनिक का मतलब होता है, देखो मैं आपको समझाता हूँ, पी ए एन, पैन का मतलब होता है ऑल, हर जगह। पैन एक रूट वर्ड है, जैसे पैन इंडिया, इंडिया में हर जगह, तो पैन का पैन एक रूट वर्ड है। और डेमन, डेमन मतलब होता है राक्षस, तो समझो सारे राक्षस आ जाए अचानक से, मैं पढ़ा रहा हूँ सारे राक्षस आते हैं, मैं तो भागूंगा, अफरा तफरी हो जाएगी, तो a wild and noisy disorder फैल जाएगा, शोरगुल हो जाएगा हर जगह, शोरगुल तो नहीं कहेंगे, एक नॉइजी डिसऑर्डर फैल जाएगा, पैंडेमोनिक हो गया, अफरा तफरी होगी, ठीक है। पैनिजिरिक, पैनिजिरिक मतलब जब आप किसी की प्रशंसा के लिए उसे पत्र लिखे, piece of writing full of praise, उसकी तारीफ करते हुए प्रशंसा पत्र को कहते हैं पैनिजिरिक, ठीक है। पेंटोमाइम, पेंटोमाइम मतलब वही होता है जैसे कठपुतलियों का ड्रामा होता है, ठीक है, तो dramatic performance with dumb show, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं पेंटोमाइम। बेसिकली एक परफॉर्मेंस होती है, ड्रामा की परफॉर्मेंस, तो उसे हम बोलते हैं पेंटोमाइम, ठीक है। पैरामर, पैरामर मतलब क्या होता है, जिससे शारीरिक संबंध हो, किसी का किसी से सेक्स, कोई सेक्सुअल पार्टनर है, कोई लवर है, सेक्सुअल लवर है, सेक्सुअल पार्टनर, उसे हम पैरामर कहते हैं, सेक्सुअल पार्टनर और लवर। नेक्स्ट है आपका पैरासाइट। पैरासाइट मतलब होता है परजीवी, जिसका जीव, जैसे पैरासाइट वो होते हैं आपके एनिमल्स जो, जो दूसरे को खाते हैं, तो उनका जीवन जो होता है वो दूसरे पर निर्भर होता है, one who entirely depends on another. Parasol का एग्जैक्ट मतलब होगा कि लड़कियों का जो अम्ब्रेला होता है उसे हम बोलेंगे रंगीन छाते को पैरासोल, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका पेरीसाइड। देखो peri, peri P A double R, peri एक रूट वर्ड है जो दिखाता है पेरेंट्स को, पेरेंट्स को, ठीक है, P A R E N T S. तो पेसाइड मतलब किलिंग, तो killing of both parents is called माँ और माँ और पिताजी की, पिता का हत्यारा, तो पेरीसाइड। पेट्रीसाइड बोला था मैंने पापा का, तो killing of one's own father, देखो आ गए यहाँ पर, ठीक है ना। पेट्रीमोनी, पेट्रीमोनी देखो पेट्री is for father, तो पेट्री मतलब जो फादर के बड़े बुजुर्गों से कोई चीज आ रही है, जैसे समझ लो कोई प्रॉपर्टी आई तो वो पेट्रीमोनिक प्रॉपर्टी है, मतलब दादाजी द्वारा आई है, पा, पापा के भी एंसेस्टर द्वारा, तो इनहेरिटेड फ्रॉम फादर और मेल एंसेस्टर, ठीक है। पेट्रिट, पेट्रियट का मतलब क्या होता है? पेट्रियट का मतलब होता है देशभक्त, one who loves one's country, जो अपनी कंट्री को बहुत ज्यादा प्यार करता है, पेट्रियट मतलब होता है देशभक्त। नेक्स्ट है आपका पेट्रोनिमिक। पेट्रोनिमिक मतलब क्या होता है? Name derived from that of father और एंसेस्टर, ठीक है। पेट्रोनिमिक का मतलब है आपका देखो फिर पेट्रो मतलब फादर, जो जो नाम आपको पितृ नाम मतलब जो नाम आपको फादर द्वारा मिला जाए, उनके सिस्टर द्वारा, बेसिकली आपकी कास्ट भी हो गई, तो name derived from that of father और एंसेस्टर। नेक्स्ट है पॉपर। पॉपर का मतलब होता है मेरा भाई कंगाल, ठीक है, जिसमें destitute, D E S T I T U T E, जिस जिसमें दो मतलब गुजारे भर का खाना खाने के लिए भी पैसे ना हो, डेस्टिट्यूट क्या हो गए, जिससे आप बोलोगे, आप बोलोगे इसको penniless, P E double N I L E double S, penniless है, P E double N I L E double S, बहुत ही ज्यादा गरीब और कंगाल, one who has no means of livelihood, ठीक है। नेक्स्ट आइए पैकुलेशन। पैकुलेशन का मतलब होता है गबन करना, पैसों में हेराफेरी करना, use of public money for owns one's own benefit. जैसे पैकुलेशन देखा जाता है सरकारी नौकरी में, सरकारी लोगों द्वारा पब्लिक का मनी आया तो उसे कुछ अलग चीजों में अपने बेनिफिट के लिए यूज कर लेते हैं, पुलिस करती है पैकुलेशन। पेडांटिक, पेडांटिक मतलब होता है जो अपने ज्ञान का दिखावा करे, a style in which a writer makes a display of his knowledge and learning, मतलब ज्ञान दर्शाने वाला लेख कैसे भी। पेडांटिक एक स्टाइल है, पेडांट का मतलब होता है वो दिखावा करे नॉलेज का, ठीक है। पेडांटिक मतलब जैसे किसी ने पैराग्राफ लिखा तो बहुत अच्छा लिखा कि उसकी नॉलेज डिस्प्ले हो रही है वहां पर। बेसिकली अगर मैं पर्सन को बोलूं तो थोड़ा सा जो बहुत ज्यादा अपने ज्ञान को दिखाता है कि मैं ये हूं वो हूं, उसे पेडांट कहेंगे। और पेडांटिक एक ऐसे तरीके से आप अपने ज्ञान को दर्शा रहे हो, ठीक है। पेडेस्ट्रियन मतलब जहां पे आप पैदल चलते हैं, पैदल यात्री, one who walks on foot, ठीक है, पेडेस्ट्रियन उसे कहते हैं। पेडेस्ट्रियन मतलब जो इंसान पैदल चलता है, one who walks on foot, ठीक है। पेनिनसुला, पेनिनसुला मतलब होता है area of land almost surrounded by land, ये लैंड का एरिया है चारों तरफ सी से सराउंडेड है तो उसे पेनिनसुला बोलेंगे। पेंटागन, पेंटागन मतलब क्या होता है, पेंट is for five, तो a plane figure with five sides and angles is called pentagon. Next है आपका परसेप्टिबल। परसेप्टिबल मतलब क्या होता है, जो जिसे हम सेंसेस द्वारा क्या कर पाए, सेंस कर पाए, that can be perceived by the senses is perceptible. Next है आपका पेरोरेशन। पेरोरेशन मतलब क्या होता है, पेरोरेशन मतलब होता है नतीजा, कि भाई इसका पेरोरेशन क्या है, आपने ये पूरी मैराथन पढ़ाई, इसका नतीजा क्या है, इसको कंक्लूड करो, ठीक है। तो concluding part of speech, last में क्या मूल भाव क्या निकल रहा है, इसका नतीजा क्या है, ठीक है, पेरोरेशन कहते हैं उसको। नेक्स्ट है आपका परसेवरेंस। परसेवरेंस मेरा फेवरेट वर्ड है, मार्क कर लो, स्पेलिंग भी कई बार आती है, P E R S E V E R A N C E. Perseverance मतलब होता है मेरे भाई कांस्टेंट एफर्ट्स, लगातार मेहनत करना। SSC, banking, CDS, railway, D triple S B, इन सबको निकालने, दिल्ली पुलिस, इन सबको निकालना कैसे है? जब मैंने निकाला था कैसे निकाला था, दो चीजें, एक तो पेशेंस और एक परसेवरेंस, मतलब लगातार मेहनत करना, रोज पढ़ना, ये नहीं कि आज पढ़ा कल सीरीज देख ली, नहीं नहीं, लगातार मेहनत करना, constant efforts to achieve something, ठीक है।
परस्पिकेशियस, पर्स, परस्पिकेशियस का मतलब होता है परस्पिकेशियस जो बंदा जजमेंट में बहुत अच्छा हो, जजमेंट इसकी पावर, जजमेंट मेकिंग पावर बहुत अच्छी है, ये बंदा वाइज है, W I S E wise है, इसको आप बोलोगे prudent, P R U D E N T, जो कि बुद्धिमान है, समझदार है। तो ये बंदा क्या है, quick in judging and understanding, बहुत जल्दी चीजों को समझ जाता है और डिसीजन बहुत अच्छा लेता है, बहुत अच्छी जजमेंट करता है, ठीक है। परवर्जन, परवर्जन मतलब होता है जो परवर्ज हो, मतलब एबनॉर्मल हो, परवर्जन, परवर्ज मतलब एबनॉर्मल हो, चेंज टू समथिंग एबनॉर्मल और अननेचुरल, ठीक है। बेसिकली परवर्जन का मतलब क्या होगा, देखो परवर्जन का मतलब कोई एक ऐसी चीज जो कि क्या एबनॉर्मल है, जो चीज नॉर्मल नहीं है, चेंज टू समथिंग एबनॉर्मल और अननेचुरल, बेसिकली नेचुरल नहीं है, अननेचुरल है और नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल है, ठीक है। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट क्या हमारा नेक्स्ट है पेसिमिस्ट। मैंने ये ऑलरेडी बता दिया, ऑप्टिमिस्ट मतलब आशावादी, पेसिमिस्ट मतलब निराशावादी, one who look, a person who looks at the dark side of things. Philanderer, philanderer मतलब होता है जो कभी कि एक ऐसा आदमी जो कभी किसी और लड़की के साथ है, फिर किसी और लड़की के साथ है, man who amuses himself by love making, दिल फेंक है, ठीक है। फिलेंथ्रोपिस्ट, फिलेंथ्रोपिस्ट मतलब लवर ऑफ मैनकाइंड, जो लोगों की मदद भी करता हो, मानवता से बहुत ज्यादा प्यार करता हो, lover of mankind is called philanthropist. Philatelist, philatelist मतलब क्या होता है, जो अ डाक टिकट संग्राहक, कलेक्टर ऑफ स्टैम्प, जो स्टैम्प्स कलेक्ट करता है उसे हम बोलते हैं फिलेटलिस्ट। फिलिस्टाइन कौन होता है, फिलिस्टाइन जो बेचारा ना क्या है, नॉट इंटरेस्टेड है किसी भी कला में, किसी भी चीज को सीखने में, किसी भी चीज को पढ़ने में, लिटरेचर में और किसी आर्ट में उसको बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। Person who is indifferent, indifferent मतलब होता है नॉट इंटरेस्टेड, उदासीनता से भरा हुआ टू आर्ट एंड लिटरेचर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम। फिलोगाइनिस्ट, फिलोगाइनिस्ट का मतलब क्या होता है, देखो फिलोगाइनिस्ट का मतलब होता है गाइनी इज फॉर फीमेल और फिलो, फिलो देखो मैं आपको बताता हूँ, phile P H I L E phile लिखा हो या P H I L O लिखा हो, फिलो का मतलब होता है लव, ठीक है। तो गाइनी मतलब फीमेल, तो एक लवर ऑफ वुमेन काइंड, औरतों से प्रेम करने वाला, लवर ऑफ फीमेल काइंड बोलेंगे फिलोगाइनिस्ट को। फिर फिलो का मतलब होता है क्या, लव, ठीक है। लॉजी मतलब होता है पढ़ना, तो आप ये देखो फिलोलॉजी का मतलब बताता हूँ, भाषा का अध्ययन, लॉजी, लॉजी मतलब होता है स्टडी, यहाँ पे लव वाला कोई सीन नहीं है, तो science of study of language is called philology, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पिलग्रिम, ये फिलोलॉजी याद कर लेना। पिलग्रिम, पिलग्रिम का मतलब क्या होता है, पिलग्रिम का मतलब होता है तीर्थ यात्री। जो लोग क्या होते हैं, जैसे कि आपने देखा ना सेक्रेड प्लेसेस पे लोग जाते हैं बुढ़ापे में, या वैसे भी तीर्थ यात्री जो होते हैं, one who travels to a sacred place. Pioneer बहुत अच्छा वर्ड है, फेवरेट वर्ड है मेरा, आप लोग नोट कर लेना। क्या हो गया सर आप अपने वर्ड ही बताते रहो, तो यार पायनियर मतलब होता है।
पाइनर मतलब होता है कि कोई मेंटर, कोई गाइडर, ठीक है, जो आगे चले, लीडर जो आगे चले, लोग उसको फॉलो करे, पाइनियर, ठीक है। जैसे मैं पाइनियर बनना चाहता हूँ इंग्लिश का, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मैं बन सकता हूँ कि जो बच्चों को नहीं चाहिए, जो नए बच्चे आ रहे हैं, जो पुराने भी है, जिनका स्कोर नहीं बढ़ रहा, जो नहीं चाहिए वो मैं दे सकता हूँ। अगर आप बोलोगे तो मैं वीडियोस बना दूंगा, how to prepare English, how to prepare English grammar for any competitive exam, SSC के लिए कैसे पढ़ें, ठीक है। ये देखो इस बुक से कैसे पढ़ें, ये रही बुक आपकी, मुझे सबसे मेरी फेवरेट बुक है ये, बट बच्चों को पता नहीं क्यों अच्छी नहीं लगती। चलिए आइए, पिक्वेंट। पिक्वेंट मतलब होता है मसालेदार, जो कोई बात दिलचस्प हो या कोई चीज जो बड़ी टेस्टी हो, प्लेजेंट और शार्प टू the test और इंटरेस्टिंग हो, ठीक है। प्लेकार्ड पोस्टर मतलब होता है विज्ञापन, एडवर्टाइजमेंट किसी चीज की विज्ञापन को बोल रहे हैं प्लेकार्ड और poster. Return of of printed notice pasted on public places, ठीक है। नेक्स्ट आइए प्लेगरिज्म। प्लेगरिज्म मतलब होता है साहित्यिक चोरी। अब कोई मेरी कंटेंट को देखे और वही चीजें बोले जो मैं बोल रहा हूं, इसको करे और अपने नाम से प्रिंट करके मेरे नोट्स को छाप दे, that is called plagiarism, साहित्यिक चोरी हुई। The practice of borrowing words and ideas from other authors and using them as on one's own, अपना बोल के यूज कर लेना, लिटरली थेफ्ट हो जाएगा वो, ठीक है, उसे कहेंगे हम प्लेगरिज्म। आइए नेक्स्ट आते हैं हम प्लेटीट्यूड। प्लेटीट्यूड का मतलब होता है मेरे भाई कोई घिसी पिटी बात करना, बिल्कुल प्लेटीट्यूड। देखो बोरिंग बात, इसको याद कैसे करेंगे बताता हूँ। बोरिंग कोई चीज जो बिल्कुल वही पुरानी चीजें चल रही है, statement that is obviously true, जो सच तो है बट बहुत टाइम चल रही है तो डल है, बोरिंग है, not stimulating, अब कुछ दे नहीं रही, वो इन्फ्लुएंस नहीं कर रही, बोरिंग है। देखो प्लेटीट्यूड को याद रखना, एक ही प्लेट में, प्लेट एक ही प्लेट में खा खा कर आप हो गए हो प्लेटीट्यूड, मतलब बोरिंग हो गए हो, ऐसे याद रखना, ठीक है। बातें भी हो सकती हैं, पर्सन के लिए भी बोल सकता है कि don't don't pretend like platitude, घिसी पिटी बातें मत करो, बोर हो चुका हूं मैं तुमसे, ठीक है। Cracy is for government, Pluto का मतलब होता है क्या, पावरफुल लोग जिन पे पैसा बहुत हो, तो government by rich and powerful class, कुलीन तंत्र। आइए एक रूट वर्ड और देख लीजिए, पॉली। पॉली एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है मैनी, बहुत ज्यादा, मैनी। तो एंड्री का मतलब है क्या, एंड्री का मतलब है मेल्स, ठीक है। पॉली एंड्री बहुत ज्यादा मेल्स होना, मतलब आओ देखते हैं, the custom of having more than two husbands at the same time, किसी जब किसी के एक से ज्यादा हो, मतलब दो या दो से ज्यादा हस्बैंड हो, एक से तो ज्यादा ही होगा ऑब्वियसली बात है, दो या दो से ज्यादा हो तो उसे हम बोलेंगे पॉली एंड्री। पॉली मतलब मैनी, बहुत सारे, एंड्री मतलब फीमेल्स, ओ मेल्स, ठीक है, एंड्री मतलब मेल्स। फिर इसको देखते हैं, पॉली मतलब क्या, पॉली मतलब मैनी और गैमी मतलब होता है मैरिज बताया था, तो जिसकी बहुत ज्यादा शादी हो, बहु विवाह प्रथा, ठीक है। तो मतलब the custom of having more than two spouses at the same time, या तो एक ऐसी फीमेल जिसके दो या दो से ज्यादा हस्बैंड हो, या फिर एक ऐसा मेल जिनके दो से दो से ज्यादा वाइफ हो, ठीक है।
Polyglot, poly is for many, तो पॉलीग्लॉट का मतलब होता है जो एक से ज्यादा भाषाएं बोल सकता है, person having command over many languages, ठीक है। पॉली, पॉलीगन जिसके बहुत ज्यादा एंगल्स हो, बहुत ज्यादा साइड्स हो, ऐसी figure, figure with many angles और साइड्स। आ जाइए, <clears throat> लगता पानी पीना पड़ेगा, एक मिनट। पोस्थुमस बहुत अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क करेंगे। पोस्थुमस मतलब होता है, देखो हमारे फिल्म फेयर अवार्ड जब होते हैं ना फिल्म इंडस्ट्री के, तो उसमें क्या होता है भाई, पोस्थुमस अवार्ड दिए जाते हैं। पोस्थुमसली अवार्ड मतलब जब कि, अभी किसी की डेथ हो चुकी है बट तब भी उसे अवार्ड दिया जा रहा है, मतलब उसे वो अवार्ड मिला है उसके डेथ के बाद। बेसिकली अवार्ड लेने के लिए तो उसके फैमिली मेंबर आ जाएंगे, बट वो अवार्ड मिला किसको, उसकी डेथ हो चुकी है पर्सन की, बट उसके नाम पे उसको अवार्ड मिल रहा है, तो रिसीव्ड आफ्टर डेथ पोस्थुमस कहते हैं उसे, ठीक है। एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको। पोस्ट स्क्रिप्ट मतलब क्या होता है, जब कोई लेटर साइन हो जाए उसके बाद कोई चीज उसमें लिखी जाए, पोस्ट मतलब बाद में, स्क्रिप्ट मतलब लिखना, तो उसे हम कहते हैं पश्च लेख, post script. Anything written in a letter after it is signed, जब वो साइन हो जाए तब लिखा गया, ठीक है। प्रेडिकामेंट मतलब होता है बहुत ज्यादा दुर्दशा हो जाना, अनप्लेजेंट स्टेट में होना, अनप्लेजेंट बहुत ही वर्स कंडीशन में होना, दुर्दशा में होना, डिफिकल्ट और डेंजरस सिचुएशन में होना। प्रेजुडाइज मतलब क्या होता है, प्रेजुडाइज मतलब बी बायस्ड अगेंस्ट, पक्षपात, ठीक है, बी बायस्ड अगेंस्ट। आप ये पर्सन है और ये पर्सन है, ठीक है, अब ये बंदा आपका रिलेटिव है तो आप इसको क्या करो, इसको फेवर कर रहे हो, तो आपने तो इसके साथ पक्षपात किया ना, बायस्ड हो गए, तो पक्षपात को हम बोलते हैं प्रेजुडाइज। अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लेना। प्रीमोनिशन मतलब होता है कि कुछ बुरा होने वाला है, कहते हैं ना यार कुछ अपशगुन हो गया, अब कुछ बुरा होगा, पूर्व आभास हो जाता है, fore warning of impending danger, जो डेंजरस कंडीशन आने वाली है आपको उसका आभास हो जाए, प्रीमोनिशन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपका प्रेरोगेटिव। अब आप पोजीशन में आ चुकी हो, गवर्नमेंट जॉब लग गई, अब आपको एक एब्सोल्यूट राइट मिल गया, आपको एक विशेष अधिकार मिल गया, प्रेरोगेटिव, एब्सोल्यूट राइट। नेक्स्ट है प्रोडिजी। कुछ बच्चे होते हैं जो जब बचपन से पैदा होते हैं तो जब आप उनको देख रहे होते हो, वो खेल वेल कुछ भी कर रहे हो, तो आप देखते हो उनके अंदर एक अलग सा ही टैलेंट है, चाइल्ड विद अनयूजुअल और रिमार्केबल टैलेंट, ठीक है, उससे हम बोलते हैं प्रोडिजी। प्रोग्नोस्टिकेशन, प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब होता है भविष्यवाणी करना, क्या फ्यूचर में होने वाला है उसके लिए भविष्यवाणी करना है। Act of forecasting by examining present conditions, ठीक है, अभी को देखते हुए आगे के लिए भविष्यवाणी करना। प्रोलोग, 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 लोग मतलब होता है कोई डायलॉग या कोई भी चीज, ठीक है। प्रो, प्रो मतलब पहले, देखो मैं आपको बताऊं, प्रोलोग मतलब होता है कोई आप स्पीच दो, जैसे कि कोई ड्रामा चालू होने वाला, कोई एक्टिंग चालू होने वाली, उससे पहले कोई स्पीच दो या कोई पोएम चालू होने से पहले उसके पहले जो भी चीज बोला जाता है, ठीक है, कोई भी ड्रामा चालू होने से पहले कोई स्पीच बोली जाए या फिर कोई पोएम आप बोल रहे हो उससे पहले, पी फॉर पहले, तो उसे हम कहेंगे प्रोलोग। अ स्पीच और poem recited at the end of a, recited at the beginning of a play, ठीक है।
प्रोमिस्क्यूअस, प्रोमिस्क्यूअस का मतलब होता है जिसके बहुत ज्यादा डिफरेंट डिफरेंट सेक्सुअल पार्टनर्स हो, having a lot of different sexual partners. Proponent मतलब जो प्रस्तावक होता है, जो कुछ ना कुछ प्रस्ताव रखता है, ऐसे करे ऐसे करे, person who proposes something. Propriety मतलब होता है मर्यादा, state of being correct in behaviour और मोरल, अपनी मर्यादा में रहने वाला, जो बोले कि भाई यही अच्छा है वो ऐसे बिहेव करे, state of being correct in behaviour और मोरल। तो हमारे 400 हो गए हैं, अब आगे के हम हम करेंगे अभी बहुत अच्छे से चीजों को देखते हुए, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। प्रोटागोनिस्ट, प्रोटागोनिस्ट का मुख्य मतलब क्या होता है, किसी भी स्टोरी का मुख्य पात्र जो होता है, ठीक है। An important supporter of an idea, political system, chief actor, character in a story, drama, ठीक है, उसे प्रोटागोनिस्ट बोलते हैं। प्रोटेक्टोरेट, प्रोटेक्टोरेट मतलब होता है जो प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्ट करे। देखो country under the protection of a more powerful country, ठीक है, समझ लो इंडिया है, पावरफुल है, इंडिया के अंदर कोई दूसरी कंट्री है जो उसके नीचे, मतलब कह रही है तुम हमें प्रोटेक्ट करो, तो country under the protection of a more powerful. Next हमारा क्या आता है, नेक्स्ट आता है हमारा प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब होता है वाइज, समझदार, ठीक है, जो बुद्धिमान हो, समझदार हो, जिसकी जजमेंट मेकिंग जो पावर है वो अच्छी है, उसको आप बोल सकते हो sagacious, S A G A C I O U S, sagacious का मतलब होता है बुद्धिमान, जिसकी आ, मतलब समझदार है, डिसीजन अच्छे लेता है, इसे आप बोल सकते हो judicious, J U D I C I O U S, judicious है, जजमेंट पावर जिसकी काफी अच्छी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सुडोनिम। क्या मतलब होता है सुडोनिम का? सुडोनिम का मतलब होता है कि समझ लो कोई बुक है, ठीक है, वो बुक किसी ने लिखी और बुक मार्केट में समझ लो हिट हो गई, ठीक है, बट आपको उसका राइटर नहीं मालूम कि उसका ऑथर कौन था। Name taken by an author instead of his real name, तो आपको उसका राइटर नहीं मालूम कि उसका ओरिजिनल राइटर कौन था। जैसे कि मैं कोई बुक लिखूं और मैं उसके नीचे लिख दूं एक्स वाई जेड, ठीक है, तो आपको ये नहीं मालूम होगा यार ये बुक तो विनय सर ने लिखी है, तो कोई एक ऐसा नाम ले लिया हमने, या फिर कोई भी एक नाटक उपाधि वाले नाम ले लिया, name taken by an author instead of his real name, तो मैंने एक्स वाई जेड लिख दिया, ठीक है, कोई नकली नाम ले दिया, अपना रियल नाम मैंने नहीं बताया, तो उसे कहेंगे हम सुडोनिम, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए पंक्टिशियस। पंक्टिशियस का मतलब होता है very careful to behave correctly. Punctilious है, बहुत अच्छे से किसी के साथ व्यवहार करता है, शिष्टाचार पूर्वक, मॉरल एथिक्स के साथ कोई किसी के साथ बिहेव करे, उसे कहते हैं पंक्टिशियस। नेक्स्ट है आपका पायरोटेक्निक। देखो pyro, pyro is the root word for fire, तो ये ध्यान रखना, पायरो एक रूट वर्ड है फायर का, तो आतिशबाजी निर्माण वाला, आर्ट ऑफ मेकिंग फायरवर्क्स, ठीक है। पायरोटेक्निक किसे कहते हैं? एक ऐसी टेक्निक जिससे आप फायर वाले जो चीजें हैं वो बना सकते हो, तो art of making fireworks is called pyrotechnic, ठीक है। Quadruped, quad is for four, तो क्वाड्रप्ड मतलब चार, जो जिनके चार पैर हों वो वाले एनिमल्स, चौपाया, जिनके चार पैर हों उन वाले एनिमल्स को हम कहते हैं क्वाड्रप्ड, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रिबेल। रिबेल मतलब होता है, एक मूवी भी आई थी टाइगर श्रॉफ की बागी, तो उसमें उसको बागी द रिबेल नाम दिया था। रिबेल मतलब होता है जो मतलब जो विरोध करता है किसी का, जो द्रोही हो और जो गवर्नमेंट के खिलाफ क्या करे, अपने आर्म्स उठा ले। One who takes up arms against the government, government के खिलाफ जो विद्रोह करे, रिबेल करे, जो उसके खिलाफ अपने हथियार उठा ले। नेक्स्ट है रिकैपिटुलेट। रिकैपिटुलेट का मतलब होता है यार किसी चीज को रिपीट करना। तो रिकैपिटुलेट मतलब होता है संक्षेप में दोहराना, शॉर्ट फॉर्म में मेन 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 जो पॉइंट है वो बता दो, कंसाइज वे में रिपीट कर दो, repeat the main points. Next है रेक्लूज। रेक्लूज बहुत अच्छा है, स्टार मार्क कर लेना। तो रेक्लूज का मतलब होता है आप कैसी स्टेज में हो, आप सॉलिटरी स्टेज में हो, एलोन, ठीक है, बिल्कुल एलोन हो, एलोन। जैसे आपको तैयारी जब आप करते हो तो आपको पेपर एग्जाम क्रैक करने के लिए आपको बिल्कुल एलोन रह के तैयारी करनी पड़ती है। One who lives alone and avoids company, एकांतवासी, इसको आप बोल सकते हो isolate, I S O L A T, जो लोग आइसोलेशन में रहते हैं और काम करते हैं अकेले रहकर अपना, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रिकंसाइल। रिकंसाइल का मतलब होता है मिलजुल कर, हार्मनी में चीजें चलाना, ब्रिंग अबाउट हार्मनी और एग्रीमेंट, एक साथ मिलजुल के कुछ काम करना, मेल मिलाप करना इज रिकंसाइल, ठीक है। नेक्स्ट है रिकॉनेसेंस। रिकॉनेसेंस का मतलब क्या होता है मेरे भाई? रिकॉनेसेंस का मतलब होता है किसी स्थान का सैन्य सर्वेक्षण, information gathering activity about enemy forces. देखो रिकॉनेसेंस करना है मतलब क्या हो गया कि ना, जैसे कि आप हमारी आर्मी है, अब दूसरी कोई आर्मी है देश की, तो उसके हम इंफॉर्मेशन गैदर करें, उसे हम बोलेंगे information gathering activity about enemy forces, दुश्मनों की इंफॉर्मेशन गैदर करना, उसे हम रिकॉनेसेंस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रेड टेपिज्म। रेड टेपिज्म का मतलब होता है लाल फीतेशाही, ऑफिशियल फॉर्मेलिटी। जैसे कि आप गए ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए, तो वो बोलेगा पहले ये भरो, वो भरो, ये करो, वो करो। जैसे लोग पेंशन के लिए जाते हैं तो वो कहता है पहले ये भरो, फिर बैंक जाओ, वहां से ये चीज लेके आओ, तो उसमें क्या होगा, बहुत ज्यादा लाल फीतेशाही होगी, बहुत ज्यादा ऑफिशियल फॉर्मेलिटी में लोग फंस जाते हैं। तो टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी जो आपको गवर्नमेंट स्टाफ में देखी जाती है गवर्नमेंट जॉब्स में, तो उसे रेड टेपिज्म कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है रेडंडेंसी। रेडंडेंसी का मतलब क्या होता है? रेडंडेंसी का मतलब होता है अननेसेसरी, जिस चीज की जरूरत ना हो, जरूरत से ज्यादा रेड अननेसेसरी है तो रेडंडेंसी कहते हैं। When something is unnecessary because it is more than what is needed, जितना आपको चाहिए उससे ज्यादा हो तो अननेसेसरी है, ठीक है। नेक्स्ट है रेजिसाइड, ये मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ। साइड का मतलब होता है किलिंग, रेजी मतलब राजा, तो राजा की किलिंग, राजा की हत्या, killing of a king. Next है रेलीगेट डिमोट, जैसे आपने सुना होगा प्रमोट, प्रमोशन, तो वैसे होता है डिमोशन, डिमोट मतलब नीचे। आप पहले एक आप थे समझ लो एसओ सेक्शन ऑफिसर, तो आपका डिमोशन हो गया, आप बन गए असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, तो दर्जा घटाना, reduce to a lower position. Next है रिलेक्टेंट। रिलेक्टेंट का मतलब होता है अनविलिंग, भाई ये तो रिलेक्टेंट है काम करने के लिए, अपनी इच्छा से काम करना ही नहीं चाहता, अनुच्छिक है, अनविलिंग है, ये काम नहीं करना चाहता, इसका मन नहीं है काम करने का, that is reluctant, ठीक है। रेमिशन का मतलब होता है क्षमा, क्षमा देना किसी को। पार्डन, पार्डन मतलब होता है क्षमा। जैसे कि देखो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मैं ऑफलाइन सेंटर में पढ़ाता था, तो मैंने कोई चीज बोली ग्रामर की, तो बिल्कुल बच्चे बोलते थे सर पार्डन प्लीज रिपीट कर दीजिए, या सर पार्डन प्लीज, ऐसे बोलते थे। तो उस पार्डन का मतलब है सॉरी सर।
ठीक है। फिर आप बोलोगे रिपीट करना, बच्चे, बच्चे कहते हैं सर पार्डन, पार्डन का मतलब रिपीट करना नहीं होता, पार्डन का मतलब होता है सॉरी, आप, मैंने आपको बीच में टोका उसके लिए सॉरी। तो पार्डन का मतलब क्षमा और फॉरगिवनेस मतलब क्षमा फॉर ब्रेकिंग रिलीजियस लॉस, ठीक है, उसे रेमिशन कहते हैं, ठीक है ना। रेंडहू, इसको हम बोलते हैं रेंडहू, रेंडहू है ओ यू एस जिस वर्ड के पीछे लगे वो एडजेक्टिव होता है। रेंडहू का मतलब होता है रिलीजियस मीटिंग के लिए, रिलीजियस पर्पस के लिए जहां पे मीटिंग करी जाए वो स्थल, उस जगह को हम बोलते हैं रेंडहू, मिलन स्थल, प्लेस फिक्स्ड फॉर मीटिंग और असेंबलिंग फॉर रिलीजियस पर्पस, ठीक है। रेनिगेट, रेनिगेट का मतलब भी होता है कि आपने पहले आप किसी और धर्म के थे, अब आपने वो धर्म छोड़ दिया, आप कहीं और चले गए। Person who changes his religious belief support to someone else और सम अदर नेशन। या तो पहले आप इस नेशन में थे, इस कंट्री को सपोर्ट करते थे, अब आपने इस कंट्री का त्याग कर दिया, इस कंट्री में चले गए, या इस धर्म का त्याग कर दिया दूसरे धर्म में चले गए, अपना धर्म बदल दिया, तो धर्म परित्यागी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रिपार्टी। रिपार्टी का मतलब होता है क्विक आंसर्स, हाजिर जवाबी करना, बिल्कुल clever answers, witty reply, W I double T, witty ये लिखा हुआ है, witty reply, witty and clever answers, हाजिर जवाबी करना। छोटे छोटे बच्चे होते हैं, आप उनको कुछ बोलते हो ना तो कुछ बच्चे होते हैं जो बड़ी तगड़ी हाजिर जवाबी करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रिपरकशन। रिपरकशन का मतलब होता है aftermath, aftermath, A F T E R M A T H, aftermath, या आप इसे बोल सकते हो कॉन्सिक्वेंस, परिणाम, किसी चीज का प्रभाव क्या निकला, परिणाम क्या निकला। C O N S E Q U E N C, effect of some event, action और डिसीजन is called repercussion. भाई जो तुम एक्टिव, जो तुम एफर्ट डाल रहे हो, इसका रिपरकशन क्या है, इसका प्रभाव क्या है, इसके रिजल्ट क्या है, कॉन्सिक्वेंसेस क्या है। बेसिकली अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो इसका मतलब होता है रिजल्ट किसी चीज का। रेप्लिका मतलब होता है कॉपी, हूबहू कॉपी और रिप्रोडक्शन ऑफ अ वर्क और आर्ट। जैसे कि आप जाते हो, बोलते हो फोटो स्टेट कर देते हो, वो रेप्लिका ही होता है, हूबहू कॉपी निकाल देता है। नेक्स्ट है रिपोजिटरी। रिपोजिटरी मतलब होता है गोदाम, जहां पे चीजें हम स्टोर करते हैं, आटा वाटा कुछ भी, place where things are stored for safety, repository मतलब गोदाम होता है। रिपब्लिक हमारा गणतंत्र, तो आपको पता ही है, political system in which supreme power lies in body of citizens, you can elect people to represent them. Clear है। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट क्या होता है, जब कोई मर जाता है, जब किसी की डेथ हो जाती है तो उसके लिए शांति यज्ञ करते हैं। Prayer for dead is called requiem, prayer for the dead, शांति यज्ञ। नेक्स्ट है रेस्टिट्यूशन। रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है कोई आपकी चीज खो गई थी, ठीक है, या चोरी हो गई थी, अब वो चीज आपको वापस मिल जाए, खोई चोरी हुई वस्तु की वापसी, रिटर्न ऑफ ऑब्जेक्ट स्टोलन और लॉस्ट। नेक्स्ट है रिटेलिएट। रिटेलिएट मतलब होता है रिवेंज लेना, रिवेंज लेना, रिवेंज करना, एवेंज करना। देखो रिवेंज और एवेंज, रिवेंज मतलब बदला लेना, एवेंज का मतलब बदला लेना। जब आपके साथ कोई बुरा हो और आप अपने लिए ले रहे हो बदला, तो उसे हम रिवेंज कहते हैं। दूसरे किसी गरीब के साथ कुछ व्यवहार हो रहा, आप बीच में पड़ गए और आप उसका बदला ले रहे हो, दूसरे का बदला ले रहे हो, डेट is called avenge. देखो ये भी मतलब मैंने आप दोनों को समझा दिया, रिवेंज और एवेंज में क्या अंतर है। जैसे आपकी मूवी आती है एवेंजर्स, उनकी लड़ाई थोड़ा ना, वो तो देश बचाने के लिए लड़ रहे हैं, सुपर पावर।
मतलब हीरोज, ठीक है, तो एवेंजर्स से याद कर सकते हो, एवेंज। तो रिटेलिएट का सिनोनिम हो गया रिवेंज लेना, बदला लेना। Return the same sort of ill treatment, जो भी आपके साथ इल दुर्व्यवहार हुआ है उसको आप रिटर्न में किसी को दें, बदला लें। बहुत ही स्मार्ट और अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लीजिए, रेटिसेंट एंड टेसिटेंट। इसका मतलब होता है कम बोलने वाला, जो इंट्रोवर्ट लोग होते हैं, अल्पभाषी, जो कम बोलते हैं, मतलब person who does not speak too much, ज्यादा बोलते नहीं है, कम बोलते हैं। अगर मैं आपको बोलूं इसका एंटोनियम बताओ जो ज्यादा बोलता है, तो आप क्या बोलोगे? Loquacious, L O Q U A C I O U S. ये लोकेशियस वो बंदे होते हैं जो बहुत ज्यादा बातें करते हैं, टॉकेटिव होते हैं, टॉकेटिव, टॉकेटिव होते हैं। इसी को आप बोल सकते हो garrulous, G A double R U L O U S, garrulous, जो बहुत ज्यादा बोलते हैं, ठीक है। आइए नेक्स्ट आइए, रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है मेरे भाई? रेट्रोस्पेक्टिव का, रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है जो चीज पास्ट में हुई है, पूर्वगामी, जो पास्ट में हुई है उसके रेफरेंस में, जो पास्ट में हुई है, रेट्रो मतलब past, an effect which has a reference to the past. Next है र्यूम, देखो र्यूमर्स नहीं होता, ये प्रिंटिंग एरर है, र्यूमर है। र्यूमर और हियरसे का मतलब होता है अफवाह। जो र्यूमर आता है ना, यार ये तो अफवाह बना रहा है, र्यूमर है उसके खिलाफ, तो उसे हम हियरसे भी बोलते हैं, अफवाह। अफवाह अनवेरिड इंफॉर्मेशन, वेरीफाइड तो होती नहीं, तभी तो वो अफवाह होती है, जब वेरीफाई करते हो तो पता चलता है ये तो अफवाह है भाई। अनवेरीफाइड इंफॉर्मेशन। सेक्रिलेज मतलब किसी की पवित्रता को भंग करना, ठीक है। ट्रीटिंग समथिंग होली, किसी भगवान की चीज को, होली चीज को रिस्पेक्ट से नहीं, विदाउट रिस्पेक्ट ट्रीट करना, पवित्रता भंग करना is called sacrilege. Next आएंगे हम, नेक्स्ट है सरकाज्म। सरकाज्म का मतलब होता है ताना देना, scornful, S C O R N F U L, ताना देना किसी को, टॉन्ट करना, taunt. Bitter and ironical remark, किसी को ताना देना है सरकाज्म। नेक्स्ट है सेवेज। सेवेज का मतलब होता है जंगली, वाइल्ड, जो लोग वाइल्ड हो, जंगली लोग हो, अन, मतलब आप इसको अनपढ़ भी बोल सकते हो कि बारबेरिक है, अनसिविलाइज्ड है, वायलेंट है, अनसिविलाइज्ड है, तो सेवेज मतलब जंगली, ठीक है। आप एनिमल्स के लिए भी बोल सकते हो, एनिमल्स के लिए जंगली मतलब होगा। नेक्स्ट है स्केप गोट। स्केप गोट का मतलब होता है बलि का बकरा, मतलब जैसे दो भाई हैं, बड़ा भाई बहुत नॉटी है, वो चीजें करके आता है, घर में पिटता है छोटा भाई, तो छोटे भाई को वो बना देता है बलि का बकरा, बेचारा नेव है, सीधा साधा बंदा, इसलिए तो one who is blamed for the mistakes of others is called scapegoat. Next है स्केप्टिकल, स्केप्टिक। स्केप्टिक का मतलब होता है डाउट में, संदेह, संदेह में, वन हु इज डाउटफुल, जो डाउटफुल। नेक्स्ट है स्क्रीच। स्क्रीच का मतलब होता है चीखना, जो बहुत चिल्लाते, cry out in shrill voice is called screech, चीखना। नेक्स्ट है स्क्रीमेज। स्क्रीमेज का मतलब होता है खींचा तानी करना, जैसे कि कोई खींचा तानी करते हैं ना, खींचते हैं, तो उसे खींचा तानी करना, कंफ्यूज स्ट्रगल और फाइट जो भाई बहनों के बीच में हो जाती है, स्क्रीमेज है, खींचा तानी वगैरह वैसी। M scurry, S U double R Y, scurry. Scurry का मतलब होता है छोटे छोटे कदम चलकर तेजी से आगे बढ़ना, छोटे कदमों से तेजी से चलना, movie move hurriedly with with short steps.
सेडिशन, सेडिशन मतलब होता है क्या करना, सेडिशन मतलब होता है जैसे आप समझ लो हमारी सरकार है मोदी जी की, अब कुछ लोग क्या कर रहे हैं, लोगों को भड़का रहे हैं कि मोदी सरकार बेकार है, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आप लोगों को। तो ऐसे भड़काना अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ क्या करना, इंसाइट करने को हम क्या बोलते हैं, सेडिशन। एक्ट और स्पीच फॉर इंसाइटिंग, लोगों को भड़काना किसके लिए, पब्लिक, पब्लिक को भड़काना अगेंस्ट द गवर्नमेंट, सरकार के खिलाफ आंदोलन के लिए भड़काना, लोगों को भड़काना, that is called sedition. Next है सेनिलिटी, बहुत ही अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लीजिए। सेनिलिटी का मतलब होता है मेरे भाई एक ऐसी व्यवस्था आ जाती है इंसान की एज, जैसे बहुत हम लोग ओल्ड हो जाते हैं कि हम लोग जैसे पहले बचपन में बच्चों जैसे हरकतें कर रहे थे, हम वैसे करने लग जाते हैं ओल्ड होकर। तो extreme old age when a man behaves like a fool, जिसमें हम चाहते हैं कि हमारा कोई ध्यान रखे कि हम इतने ओल्ड हो चुके हैं कि हमारा, हम अपने सेंसेस में नहीं है। तो सेनिलिटीज मतलब हम सेंसेस में नहीं है, ओल्ड एज में है, that a man behaves like a fool. Next है सीस्ता। सीस्ता मतलब होता है कुछ लोग दोपहर में खाना खा के रेस्ट करते हैं, एक दो घंटे सोचते हैं, उसे उन उस उस रेस्ट को हम कहते हैं सीस्ता, दोपहर का आराम, अ पीरियड ऑफ रेस्ट और स्लीप आफ्टर लंच। नेक्स्ट है साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है साथ साथ, एक साथ कुछ करना। साइमल्टेनियस का मतलब है साथ साथ कुछ करना, बिल्कुल साथ साथ कुछ करना, ठीक, occurring at the same time. जैसे यार मैं भी अपना VINAY KAKSHA चैनल भी मैंने चला रहा हूं और मैं साथ साथ ऑफलाइन सेंटर भी पढ़ा मैं पढ़ाता हूं साइमल्टेनियसली, तो ये हो गया। नेक्स्ट है साइनोक्योर। साइनोक्योर का मतलब होता है भाई ऐसी नौकरी जो नौकरी हो बिल्कुल आरामदायक, मगर उसमें पैसा बहुत मिलता हो, तो वो तो लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट जॉब होती है, ठीक है। तो देखो, an office for which high salary is paid for little और नो वर्क और नो रिस्पॉन्सिबिलिटी, बट ऐसा नहीं है, जब आपकी कोई जॉब लगती है तो उसके साथ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है, बट साइनोक्योर मतलब एक रिलैक्स जॉब जिसमें पैसा ज्यादा मिले, रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो। नेक्स्ट है स्मूदर। स्मूदर मतलब होता है दम घोटना किसी का, kill by suffocation specially by covering the face with something. किसी ने आपका मुंह दबा दिया, किसी ने आपका फेस दबा दिया, तो आपका क्या हो गया, स्मूदर हो गया, आपका दम घुट गया, ठीक है। नेक्स्ट है सोजोन। सोजोन का मतलब क्या होता है मेरे भाई? सोजोन का मतलब होता है stay for a short time, थोड़ी देर के लिए आराम करना, रुक जाना, थोड़ी देर के लिए रुकना है सोजन। नेक्स्ट है सोलिलोक्यू। सोलिलोक्यू मतलब होता है, देखो लॉक्यू, एल ओ क्यू, जब भी कहीं पे एल ओ क्यू दिख जाए, जैसे लोकेशियस में था, तो इसका मतलब होता है स्पीच, बोलना, टॉक। तो soli, soli, soli is the root word for alone, अकेला। तो जो सोलिलोक्यू मतलब जो खुद से बोलता हो अकेले में, स्वयं से एकांत में बात करना, speaking aloud while alone is called soliloquy. Somnambulist, somnambulist का मतलब होता है, सोमनम मतलब होता है सोना, ठीक है। अब देखो बुलिस्ट, जो नींद में चलता हो उसे हम बोलते हैं somnambulist, one who walks in sleep, नींद में चलने वाला। अब देखो सोमना मतलब स्लीप और लोकोआ मतलब बोलना, तो जो नींद में बोलता हो, one who talks in sleep, नींद में बोलने वाले को हम बोलते हैं सोमनलोकिस्ट, ठीक है।
नेक्स्ट आइए सोनोरस, ये स्टार मार्क कर लो सारे, ये वाले सारे स्टार मार्क कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। सोनोरस का मतलब होता है सुरीला, मेलोडियस है बिल्कुल, क्या सुली, सुरीली आवाज है, मेलोडियस है, M E L O D I O U S, having a deep and pleasant sound, सुरीली आवाज है। सोरोसाइड, साइड मतलब killing, sorrow for sister, killing of one's own sister, बहन की हत्या, उसे कहते हैं सोरोसाइड। ठीक है, वीडियो अच्छी लग रही हो तो भाई प्लीज, अ, यहाँ पे जाना और VINAY KAKSHA जो चैनल है टेलीग्राम का उसे ज्वाइन कर लेना, थोड़ा अपना प्यार दिखाना, जो जो आप ग्रुप्स में हो वहां पे शेयर कर देना, बहुत हेल्पफुल होगा मेरे लिए भी, मैं और इंस्पायर होकर चीजें बनाऊंगा। जो मैंने पहले Plinth To Paramount की सिनोनिम की सीरीज बनाई थी, आप लोगों ने उसे बहुत प्यार दिया, तो इस वीडियो को भी दिखाना। चलिए, स्पेंड थ्रिफ्ट, स्पेंड थ्रिफ्ट का मतलब होता है वो लोग जो बहुत ज्यादा फिजूल खर्ची करते हो, जो पैसे को वेस्ट करते हो, जिससे आप बोल सकते हो extravagant, E X T R A V A G A N T, extravagant मतलब जो फिज-, बहुत ज्यादा फिजूल खर्ची कर सकता है, करता है, इसे बोलते हैं prodigal, P R O D I G A L, prodigal मतलब one who spends one's money recklessly, बहुत फालतू में पैसा खर्च करता है। नेक्स्ट है स्पिंस्टर। स्पिंस्टर बोलते हैं एक ऐसी, अ, वुमेन को जिसकी शादी नहीं हुई, कुंवारी महिला एंड अनमैरिड वुमेन। स्पिरिचुअलिस्ट जो स्पिरिट में विश्वास रखता हो, आध्यात्मिक हो, भगवान से रिलेटेड पर्सन हो, बिलीव्स इन स्पिरिचुअल थिंग्स, आध्यात्मिक चीजों में विश्वास रखते हैं आप लोग। स्पो-, स्पोरेडिक, स्पोरेडिक का मतलब होता है इरेगुलर, रुक रुक के, इंटरमिटेंट आप काम कर रहे हैं, intermittently, intermittent, I N T E R M I M I, एक बार सही से मैं लिख देता हूं आप लोगों के लिए, I N T E R M I double T E N T, रुक रुक के कर रहा है, रेगुलर नहीं कर रहा, इंटरमिटेंट है। जैसे आपको अपनी स्टडी में स्पोरेडिक नहीं होना कि आप रुक रुक के काम करो, आपको रेगुलर काम करना है, तो अकरिंग इरेगुलरली स्पोरेडिक होता है। स्टोइक, स्टोइक मतलब ये वो पर्सन है जिसको दर्द हो रहा है तो ये कुछ बोलेगा ही नहीं, ये सहन करेगा। One who is indifferent to pleasure and pain, pleasure और पेन दोनों को ये सहेगा, कितना पेन हो जाए, कितनी सफरिंग्स हो जाए, किसी से कोई शिकायत नहीं करेगा, डेट इज स्टोइक। स्ट्रैंगुलेट मतलब होता है किसी का गला घोट कर किसी को मारना, kill by putting pressure on the throat to apply pressure, kill by किसी को मारना गला घोट कर, द-, गला दबाकर किसी को स्ट्रैंगुलेट, दम घोट के गला दबा के किसी को हत्या कर देना। नेक्स्ट है सबड्यू। सबड्यू का मतलब होता है किसी को अपने इन्फ्लुएंस में लेना, किसी पे काबू करना, अपने अंदर उनका क्या ले लेना, कंट्रोल ले लेना, to bring under one's control. ठीक है, दोनों का मतलब सेम है, इन दोनों का मतलब सेम है। सब्जुगेट का मतलब भी होता है अधीन करना, काबू में करना, to bring under one's control. Suicide मतलब आत्महत्या कर लेना, taking of one's own life, ये आपको पता ही है। सुपरसीलियस, सुपरसीलियस का मतलब होता है घमंडी, thinking oneself superior to others. ठीक है।
देखो ये मैं आपको ना एक नंबर दे रहा हूँ, nine two six eight six zero nine zero nine six, ठीक है। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, किसी को कोई गाइडलाइन चाहिए हो, ठीक है। मैं बहुत सुसाइड से मुझे याद आया, कुछ बच्चे जो होते हैं बड़े परेशान हो जाते हैं, तो किसी को कैसे प्रिपरेशन करनी है, कोई दिक्कत हो, तीन चार साल से प्रिपरेशन करो या अभी स्टार्ट करिए, क्या फॉलो करें, तो मुझे बता सकते हो, and then I will guide you, ठीक है। इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है यार, कॉल मत करना, क्योंकि फिर सब कॉल आएगी मैं ही डिस्टर्ब हो जाऊंगा, फिर मैं रिस्पॉन्ड नहीं करूंगा। देखो ऐसी अच्छी बात नहीं है ना। Thinking oneself superior to others, supercilious का मतलब होता है घमंडी, एरोगेंट, बहुत ही ज्यादा घमंडी होना, ईगोइस्ट होना, ईगोइस्ट घमंडी होना, A double R O G A N T घमंडी। साइकोफेंट, साइकोफेंट का मतलब होता है चापलूसी करना, फ्लैटर करना, फ्लैटर, चापलूस, साइकोफेंट इज चापलूस, फ्लैट, जो फ्लैटरिंग करता है, ठीक है। Person who tries to win a favour by flattering other. Next है साइनागॉग। साइनागॉग का मतलब होता है जहां पे लोग क्या करते हैं, वर्शिप करते हैं ज्यूस को, place where Jews worship. Talkative मैंने आपको बता दिया था, लोकेशियस कहते हैं, गैरुलस जो बहुत ज्यादा बात नहीं है, बहुत ज्यादा बातें करता है, person who is fond of talking, जो बहुत ज्यादा बातें करता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम टॉकेटिव लोकेशियस कहते हैं। नेक्स्ट है टेंट्रम। टेंट्रम का मतलब होता है किसी को आवेश देना, फिट ऑफ बैड टेम्पर्ड और एंगर। टेंट्रम आया है किसका मतलब, आवेश आया है, जैसे कि अरे अब तुमने गलती करी, अब तुम्हें घर जाके मम्मी के टेंट्रम का फेस करना पड़ेगा, मम्मी के बैड टेम्पर का, एंगर का, ठीक है, अब वो डांट पड़ेगी, fit of bad temper and anger. Next है टी टॉटलर, बहुत अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लो। जैसे मैं टी टॉटलर हूं, मैं ड्रिंक नहीं करता, कोई सिगरेट स्मोकिंग कुछ नहीं, ना कभी करी ना कभी करनी। तो टी टॉटलर, जैसे मैं आपको बताता हूँ, मेरी छोड़ो यार, ऐसे कई एग्जाम्पल आते हैं, मैं तो बोलता रहता हूँ। जैसे आप मैट्रिमोनियल साइट में जाते हो जीवन साथी में, तो वहां पे लिखा होता है he is teetotaler, teetotaler कहते हैं, टीटो टॉलर नहीं, टी टॉटलर। इसका मतलब होता है one who abstains from alcohol drink, जो कभी शराब वगैरह नहीं पीता, ठीक है। नया वर्ड सीखा देखो आप लोगों ने। थीस्ट मतलब होता है आस्तिक, a person who believes in existence of God. Atheist मतलब होता है नास्तिक, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, लो रिवाइज करा देता हूँ। एथीस्ट, इस, इस थीस्ट के आगे ए लग जाए, ए मतलब अपोजिट, तो अथीस्ट मतलब नास्तिक, ठीक है। नेक्स्ट है थियोक्रेसी। देखो theo is the root word, theo root word होता है रिलीजन का, गॉड का, थियो रूट वर्ड होता है रिलीजन और गॉड का। तो थियोक्रेसी मतलब क्रेसी is government, और गवर्नमेंट बाय रिलीजियस लीडर्स, ठीक है, पादरी तंत्र उसे कहते हैं थियोक्रेसी। नेक्स्ट है आपका थर्मामीटर। थर्मामीटर जिससे आप टेम्परेचर नापते हो, an instrument for measuring temperature. Next है ट्रेटर। ट्रेटर का मतलब होता है गद्दार, जो अपने देश से गद्दारी करे, one who betrays one's country, देशद्रोही। ट्रांसग्रेसर मतलब होता है पापी या अपराधी, one who violates a rule और लॉ, जो कोई रूल या कानून तोड़ दे, that is अपराधी।
ट्रांस, अ, नेक्स्ट है ट्रांसमिग्रेशन। ट्रांसमिग्रेशन होता है जब इस सोल से इस सोल तक, ठीक है, जैसे आप क्या बोलो इस सोल, आ, अब डेथ हो गई तो आत्मा क्या होगा, आत्मा चली जाएगी। तो the passage of soul after death from one body to the other, जब इस यहाँ पर आपकी डेथ हो गई तो आप देखते हो ना सोल चली जाती है, फिर कहते हैं अब इसका जन्म कहीं और होगा, तो वहां से सोल आपकी ट्रांसफर हो रही है, उससे हम कहते हैं आत्मा का शरीर बदलना इज ट्रांसमिग्रेशन, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रांसमोग्रिफिकेशन का मतलब होता है कायाकल्प हो जाना, कंप्लीट चेंज हो जाना किसी चीज में मैजिकल वे में, कंप्लीट चेंज इन अपीयरेंस और कैरेक्टर स्पेशली इन मैजिकल और सरप्राइजिंग वे, कि भाई सब लोग भौचक्का हो गए, एस्टोनिश हो गए, सरप्राइज्ड हो गए। नेक्स्ट है ट्रांसपेरेंट, जहां से लाइट पास करें, जहां से ये, ये आप खड़े हो, ये मैं खड़ा हूं, ये ट्रांसपेरेंट पर्दा, तो हम एक दूसरे को देख सकते हैं, यहां से लाइट पास हो सकती है, ठीक है। ओपेक मतलब जहां पे लाइट पास नहीं हो सकती। नेक्स्ट है ट्रॉन्ट। ट्रॉन्ट का मतलब होता है कामचोर। कामचोर का मतलब होता है, जैसे ट्रॉन्ट का मतलब उसे कहेंगे जैसे कि कामचोर है, ये बिना पर, जैसे स्कूल में लोग बंक कर देते हैं, बिना बताए स्कूल से गायब हो गए, तो उसे हम बोलते हैं truant. One who stays away from school और वर्क विदाउट परमिशन, बिना परमिशन लिए जो गायब हो जाए, ट्यूशन वूशन से बंक वंक मार दे, उसे भी हम ट्रॉन्ट बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रूइज्म। ट्रूइज्म मतलब होता है, देखो ट्रू, ट्रुथ, ट्रुथ पे बेस्ड जो, और truth which is often repeated, ऐसा ट्रुथ जो बार बार रिपीट होता है। नेक्स्ट है आपका टर्न कोट। टर्न कोट का मतलब होता है गद्दार। एक ऐसा कोट, पहले कोई एक पर्सन है, इसने पहले रेड कोट पहना था तो आपसे दूसरी बातें कर रहा था, जैसे कोई आया इसने रेड कोट को बदल के ब्लैक कोट पहन लिया, तो डिसलॉयल है, गद्दार है। यूनैनिमस बहुत अच्छा वर्ड है, इसको हम एक और वर्ड बोल सकते हैं यूनैनिमस को यूनिसन। यूनिसन मतलब एक मत, एक साथ होके कोई डिसीजन लेना, कंसेंट ऑफ ऑल, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका क्या, नेक्स्ट आता है हमारा 479 में हम आ गए हैं। कॉन्ग्रेचुलेशन, हम इतने आगे आ गए हैं, देखो मजाक करते करते ही आगे आ गए। तो 471 है अनअवॉइडेबल। अवॉइड मतलब जिसे इग्नोर कर दे, अनअवॉइडेबल मतलब इसे इग्नोर नहीं कर सकते, that which can not be avoided. Unique मतलब जो स्पेशल है, अनोखा है, the only one of its type, ये बिल्कुल अलग चीज है, ये बिल्कुल यूनिक है, ठीक है। यूनिवर्सल मतलब विश्वव्यापी, universal belonging to all parts of the world, सारे जहां पर जो हो यूनिवर्सल है ये चीज। असर पर, असर पर मतलब होता है संपत्ति, प्रॉपर्टी को हड़पने वाला, संपत्ति को हड़पने वाले को असर पर कहते हैं। One who grab somebody else property और टाइटल, उसे संपत्ति हड़पने वाले को हम असर पर कहते हैं, ठीक है। यूक्सोरी साइड, साइड का मतलब होता है किलिंग, यूक्सोरी मतलब होता है वाइफ, तो पत्नी की हत्या को हम बोलते हैं killing of one's wife. Uxorious और हैंड पैक्ड, यूक्सोरियस का मतलब होता है मेरे भाई जोरू का गुलाम सुना होगा ना आपने, उसी को हम बोलते हैं हैंड पैक्ड हस्बैंड, और उसी को हम बोलते हैं uxorious, foolish और fond of one's wife is called uxorious and hand packed, ठीक है। बहुत अच्छा वर्ड है, स्टार मार्क कर लीजिए। जोरू को गुलाम को, जैसे आप किसी दोस्त को बोल रहे तू तो जोरू का गुलाम है भाई, तो आप ये चीज उसे बोल सकते हो इंग्लिश में।
जाके सीधा बोलना हैंड पैड, हैंड पैड क्या, क्या बोल रहे हो भाई, ठीक है। तो नेक्स्ट है वैक्यूअस। वैक्यूअस का मतलब होता है बुद्धिहीन, जिसमें ज्यादा इनएक्सपीरियंस्ड है, basically inexperienced, I N E X P E R I E N C E D, suggesting absence of thought और इंटेलेक्ट। इसमें ज्यादा दिमाग नहीं है, ये क्या है, इनएक्सपीरियंस्ड है अभी, ठीक है, ज्यादा दुनिया जी नहीं है, थोड़ा इंटेलेक्चुअल नहीं है। वेदांता का मतलब होता है वेदांता, वेदांता मतलब होता है पुश्तैनी झगड़ा, प्रॉपर्टी या रिलेटिव्स के बीच में कोई झगड़ा हो। फ्यूड मतलब झगड़ा, feud in which the relatives of the dead और इंजर्ड टेक रिवेंज, कि अब पुश्तैनी झगड़ा चल रहा, वो वाले घर के लोग उनसे लड़ाई करते हैं, फिर उनके बच्चे होंगे तो वो लड़ाई करेंगे, झगड़ा चलता आ रहा है। वर्बेटिम मतलब होता है शब्द बड़ा, बिल्कुल शब्द जैसे बोला था वैसी, बिल्कुल सेम रिपीट होना, repeating of a writing word for word, word to word कोई चीज बोलना। जैसे मैंने आपको जो चीज बोली अब आप वही चीज रिटर्न में दे दो तो वर्ड टू वर्ड होगा उसका, कोई चीज बड़ी छोटी नहीं। नेक्स्ट है वर्बोस। वर्बोस का मतलब होता है बातों से भरा हुआ, बिल्कुल बहुत ज्यादा शब्दों से भरा हुआ, बातों से भरा हुआ, उसे वर्बोस कहेंगे। यूजिंग और containing more than word than that are necessary. Versatile मतलब होता है multi talented, multi talented, versatile है, बहुमुखी, one who possesses many talents, बहुत ही मल्टी, मल्टी टैलेंटेड पर्सन है ये, उससे आप कहेंगे, ठीक है। वर्जो, वर्जो का मतलब होता है, देखो जैसे बुक है, इस बुक का जो लेफ्ट हैंड, ये राइट हैंड पेजेस है, लेफ्ट हैंड पेज है, लेफ्ट हैंड पेज होता है, इसे वर्जो कहते हैं। Any left hand page of an open book, खुली हुई किताब होती है ना, तो आप पढ़ रहे हो लाइब्रेरी में बैठते हो तो एक राइट हैंड साइड है, एक लेफ्ट हैंड साइड है, तो इस लेफ्ट हैंड साइड को वर्जो कहते हैं। नेक्स्ट है वेस्पर्स। वेस्पर्स मतलब एक तो आपने पढ़ा था मैटिन्स, देखो मैं रिवाइज करा देता हूँ, M A T I N S, matins का था मॉर्निंग प्रेयर, ये है वेस्पर्स। वेस्पर्स का मतलब होता है इवनिंग की प्रेयर, शाम की प्रार्थना, evening prayer in the church. Veteran, veteran का मतलब होता है एक्सपीरियंस्ड, भाई खिलाड़ी आदमी है एकदम, ये तो वेटरन है इंग्लिश का, भाई खिलाड़ी आदमी है, काफी नॉलेज है, अनुभवी इंसान है, इसने पेपर निकाल रखे हैं तो अनुभवी है। One who has grown old in और has long experience of specially military service और ऑक्यूपेशन। नेक्स्ट है विंजिबल। विंजिबल का मतलब होता है जिसे जीता जा सके, ठीक है। विंजिबल मतलब होता है जिसे जीता जा सके, ठीक है, that which can be conquered. Invincible अगर लिखा हो I N V I N C I B L E, तो इसका मतलब होगा अजय, जिसे जीता ना जा सके, क्योंकि इन लग गया, इन आज स्टार्टिंग में आ गया इन I R A, तो ये अपोजिट मीनिंग देते हैं। विंसिबल मतलब होता है जिसे जीता जा सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या, नेक्स्ट आता है आपका विंडिक्टिव। विंडिक्टिव मतलब होता है वेंजफुल, मतलब क्या करना भाई, प्रतिशोध करना, रिवेंज लेना, हैविंग और showing a desire for revenge is called vindictive, vengeful, याद कर लेना। विरुलेंट का मतलब होता है poisonous, toxic, T O C I T O X I C, toxic, highly poisonous effect. Viviparous का मतलब होता है, विविपेरस का जो एनिमल्स सीधा, या फिर कोई विविपेरस इंसानों को ही बोल सकते हो जो सीधा बच्चों को जन्म देते हैं, एग्स को नहीं, bearing living ones and not eggs, ठीक है। वोल्ट फेस का मतलब होता है बिल्कुल सडन चेंज हो गया, पहले कुछ और बातें करता था, अब इसके विचारों में सडन चेंज है, sudden change from one set of beliefs to other, volte face. Next है वॉलंटरी। वॉलंटरी मतलब होता है अपनी इच्छा के अनुसार विलिंगली।
स्वैच्छिक of one's own free will, यार ये वॉलंटरी, मैंने ना वॉलंटरी सर्विस निकाल रहा हूँ जिसे अपनी इच्छा के अनुसार काम करना हो, मुझे कांटेक्ट करे, तो वॉलंटरी होता है। स्कूल में भी निकलते हैं वॉलंटरी सर्विस। वॉयज मतलब होता है समुद्री यात्रा, सी, सीज वाली यात्रा, जर्नी बाय वाटर और सी। वल्नरेबल मतलब नाजुक, that which can be easily hurt और डैमेज। ब्रिटल हो, कमजोर हो, बिल्कुल नाजुक चीज हो, B R I double T L E brittle, ठीक है। बस आपके चार ही बचे हैं, फिर खत्म। विडो मतलब क्या है? विडो का मतलब होता है विधवा, a woman whose husband is dead, उसे विडो कहते हैं। और अगर इसी का उल्टा बोलूं, जिस, जिस, जिस पर्सन के मेल के फीमेल की डेड हो जाए उसे विडोअर कहते हैं, विधुर, विडोअर। ये देखो यहाँ पर आ गया widower, a man whose wife is dead. Next है रेथ। रेथ किसे बोलते हैं? रेथ बोलते हैं भाई एक सर्कल, एक ऐसा जैसा आप देते नहीं, सर पे बिठा, सर पे पहनाते हो कुछ ताज जैसा जिसमें चारों तरफ फ्लावर्स होते हैं, या किसी को पुष्पहार वाली माला होती है, flowers fastened in a circle, पुष्पहार, रेथ। जीलॉट, जीलॉट का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा एंथुजियाज्म है, जील है, एर्डेंट है, ardent A R D E N T, तो बहुत ही ज्यादा उत्साह होना, zealot, enthusiasm, zeal, ardent, A R D N T. Person who shows great and uncompromising, कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। क्या एंथुजियाज्म है, क्या जील है इसके अंदर, for a religion, party, cause etcetera, ठीक है। तो thank you very much guys, ये आपकी अब वीडियो थी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की जो कि कंप्लीट हो गई है, 504 थे पूरे कंप्लीट हो गए हैं। अच्छे से देखना, प्रिपरेशन करना बहुत काम है। ये कोई भी दिक्कत लगे नीचे कमेंट कर देना, नीचे डिस्क्रिप्शन में VINAY KAKSHA चैनल है उसे सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो कमेंट कर, पहले तो ये वीडियो बताना कैसी लगी, और नेक्स्ट वीडियो भी आपके लिए जल्दी आएगी, शायद ईडियम्स एंड फ्रेज की मैराथन बनाऊंगा या फिर शायद एंटोनियम्स की बनाऊं, ठीक है। चलिए guys, thank you, have a nice day.